Hello everyone, welcome back to Step Up Academy. मैं Mayank Paliwal, आपका Accountancy का एडुकेटर। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं Class 11 Accountancy से chapter number 17 rectification of errors. बच्चों, लाइफ में की गई गलतियों को भले ही दोबारा सुधारने का मौका मिले या ना मिले, लेकिन Accountancy में अगर आपसे ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड करते वक्त गलती हो गई है तो उन गलतियों को कैसे सुधारा जाता है बच्चों, यही हमें सीखना होता है rectification of errors के अंदर। और एक चीज बता दूं आपको, बड़ा ही जबरदस्त चैप्टर है। इस चैप्टर को पढ़ने के बाद बच्चों हमारे जो कॉन्सेप्ट्स हैं Accountancy से रिलेटेड वो और भी ज्यादा क्लियर हो जाते हैं। तो ये पूरा का पूरा चैप्टर बच्चों हम लोग कवर करने वाले हैं वन गो में, मतलब पूरे जितने भी इसके अंदर चैप्टर के अंदर कॉन्सेप्ट्स हैं वो सारे के सारे कॉन्सेप्ट बच्चों मैं आप लोगों को पढ़ाना हूं एक ही बार में। तो बच्चों बिल्कुल आप लोग इसको मिस मत करिएगा, अच्छे से ध्यान दीजिएगा, बहुत ही जबरदस्त चैप्टर्स में से एक है। सबसे पहले हम बात करेंगे कि भाई एग्जैक्टली rectification of errors की जरूरत हमें पड़ती क्यों है। तो आप देखेंगे बच्चों यहां पर trial balance is prepared to check the arithmetical accuracy of the books of accounts. ये बात सर आप हमको पहले भी बता चुके हैं, जब आप ट्रायल बैलेंस वाला चैप्टर हमें पढ़ा रहे थे तब भी आपने हमें समझाया था कि जो ट्रायल बैलेंस बनाया जाता है वो इसलिए बनाया जाता है ताकि हम ये चेक कर सकें कि अर्थमेटिकली हमसे ट्रांजेक्शन्स को रिकॉर्ड करते वक्त कोई गलती तो नहीं हुई है। आपने देखा होगा बच्चों कि हर ट्रांजेक्शन के हमारे दो इफेक्ट होते हैं और उन इफेक्ट को हम उनके अकाउंट के अंदर क्या कर देते हैं, पोस्टिंग कर देते हैं, एंड एट द एंड आप उनका बैलेंस निकालते हैं और उन्हीं बैलेंसेस से क्या बनाया जाता है आपका ट्रायल बैलेंस। क्योंकि आपके ट्रांजैक्शन का एक इफेक्ट डेबिट में जाता है और एक इफेक्ट क्रेडिट में, इसलिए आपके ट्रायल बैलेंस का डेबिट और क्रेडिट का टोटल भी बराबर होना चाहिए। तो ट्रायल बैलेंस क्यों बनाया जाता है? To to check the arithmetical accuracy. एक बार फिर से सुन लीजिए, to check the arithmetical accuracy. तो इसका मतलब आप ट्रायल बैलेंस बना के अर्थमेटिकल एक्यूरेसी चेक करते हैं, लेकिन अगर वो अर्थमेटिकल एक्यूरेट है या उसका डेबिट और क्रेडिट बराबर है, लेकिन इस बात की कोई गारंटी नहीं होती कि फिर भी आपने गलती ना की हो। आपके ट्रायल बैलेंस टैली होने के बावजूद भी बच्चों उसके अंदर गलती हो सकती है। आगे आपसे बोला जा रहा है the total of the debit balances of trial balance should be equal to its total of the credit balances. भाई ऑब्वियसली बात है, हर ट्रांजैक्शन के दो इफेक्ट होते हैं, एक इफेक्ट कहां पर जाता है डेबिट साइड में, दूसरा इफेक्ट कहां जाता है क्रेडिट साइड में, दोनों इफेक्ट बराबर होते हैं, तो हमारे डेबिट और क्रेडिट दोनों का टोटल भी क्या होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। This is based on the principle that in double entry system for every debit there is a corresponding credit of equal amount and vice versa. तो यही बात बच्चों यहाँ पे लिखी हुई है कि इसके पीछे एक छोटा सा प्रिंसिपल है हमारा कि यहाँ पर हर ट्रांजेक्शन का एक डेबिट पार्ट होता है और एक क्रेडिट पार्ट होता है, और डेबिट और क्रेडिट का जो अमाउंट होता है वो दोनों ही क्या होते हैं, बराबर होते हैं। However, a matched trial balance is not a conclusive proof of the complete correctness of the books of accounts. तो ये चीज मैं भी आपको थोड़ी देर पहले समझा रहा था कि अगर आपका ट्रायल बैलेंस टैली हो भी जाता है तब भी भाई इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि आपने सारे ट्रांजैक्शन सही रिकॉर्ड करे हो। मतलब आपका मैच्ड ट्रायल बैलेंस के अंदर भी ट्रांजैक्शन जो है वो गलत रिकॉर्ड हो सकते हैं। अब हम बच्चों यहाँ पे बात करने वाले हैं एरर्स को हमने यहाँ पे क्लासीफाई किया है। तो एक चीज़ बता दूं कि थ्योरेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारे लिए कि भाई हमारे जितने भी एरर्स होते हैं, मतलब जितनी भी हमसे गलतियाँ होती हैं ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करते वक्त, उनको हमने यहाँ पे चार कैटेगरी के अंदर डिवाइड करके रखा है। फिर हमको एक एक करके समझना है किस टाइप के एरर्स को एरर्स ऑफ ओमिशन बोला जाता है, किस तरीके के एरर्स को एरर्स ऑफ कमीशन बोला जाता है, किस तरीके के एरर्स को एरर्स ऑफ प्रिंसिपल बोला जाता है, और वो कौन से एरर्स होते हैं जिन्हें कॉम्पनसेटिंग एरर्स बोला जाता है। तो एक एक करके बच्चों विथ एग्जाम्पल जो है वो हम लोग यहाँ पे इनको समझने वाले हैं। तो आपको ये याद रखना है कि ट्रांजैक्शंस अगर हमसे गलत रिकॉर्ड हो गए हैं, उन ट्रांजैक्शंस को किस तरीके से सुधारना होता है, उसको रेक्टिफाई किया जाता है। यही इस चैप्टर का बच्चों आप लोगों का लर्निंग ऑब्जेक्टिव है। तो यहाँ पे हमने देखेंगे कि हमने अपने एरर्स को यहाँ पे डिवाइड कर दिया है चार कैटेगरीज के अंदर। आगे चलते हैं बच्चों, सबसे पहले हमारा जो एरर की कैटेगरी है वो है एरर ऑफ ओमिशन। तो आपको बहुत अच्छे से पता है कि ओमिशन का तो मतलब ही होता है भूलना, ओमिशन का तो मतलब ही होता है भूलना। मतलब अगर आप किसी ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करना ही भूल गए तो इसको क्या बोला जाएगा, एरर ऑफ ओमिशन। अगर आप किसी ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करना ही भूल गए तो उसे क्या बोला जाएगा, एरर ऑफ ओमिशन। और एक चीज मैं आपको बता दूं कि जब आप भूलते हैं ना तो दो तरीके से भूलेंगे, या तो आप उस ट्रांजैक्शन को कंप्लीट भूल जाएंगे या फिर उसका एक हिस्सा रिकॉर्ड कर लेंगे और एक हिस्सा रिकॉर्ड करना भूल जाएंगे। ठीक है, तो अगर आप उस पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन को पूरा ही रिकॉर्ड करने से भूल गए, इसे बोला जाता है बच्चों, इसे बोला जाता है कंप्लीट ओमिशन। इसको क्या बोला जाता है, कंप्लीट ओमिशन। और अगर आपने ट्रांजैक्शन का एक हिस्सा तो रिकॉर्ड कर लिया है लेकिन एक हिस्सा आप लोग रिकॉर्ड करना भूल गए, इसे बोला जाता है पार्शियल ओमिशन। तो यहां पे हम देखेंगे a transaction if completely और partially omitted from being recorded in the books of accounts is categorized as an error of omission. ऐसा कोई सा भी ट्रांजैक्शन जिसे आप अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट्स में या तो कंप्लीटली या फिर पार्शियली रिकॉर्ड करना ही भूल गए, इस एरर को क्या बोला जाएगा, एरर ऑफ कमीशन। इस एरर को क्या बोला जाएगा बच्चों, एरर ऑफ कमीशन। आगे चलते हैं, कुछ एग्जाम्पल के थ्रू हम लोग यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे कि वो कौन से ट्रांजैक्शन है जिनको हम कंप्लीटली ओमिटेड बोलेंगे और वो कौन से ट्रांजैक्शन है जिन्हें हम पार्शियल ओमिटेड बोलेंगे। तो यहाँ देख सकते हैं बच्चों आप, सबसे पहला एग्जाम्पल मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ, goods purchased on credit from Vinod not recorded. देखिए यहाँ पे क्या बोला जा रहा है बच्चों, रिकॉर्डेड बोला जा रहा है, मतलब ये रिकॉर्डेड है ना। अब मैं यहीं से पता लगा लूंगा कि ये कंप्लीट ओमिशन है कि ये पार्शियल ओमिशन है, और मैं आपको भी सिखाऊंगा कि कैसे मुझे पढ़ के यहाँ पे पता चल रहा है कि ये कंप्लीट ओमिशन है कि पार्शियल ओमिशन है। ध्यान देखिएगा, आपने यहाँ पे गुड्स परचेज करें, क्या परचेज कर रहे हैं आप, सर हम यहाँ गुड्स परचेज कर रहे हैं, और वो भी कैसे परचेज कर रहे हैं, सर क्रेडिट पे परचेज कर रहे हैं। तो जब कभी भी आप गुड्स क्रेडिट पे परचेज करते हैं बच्चों, इसके लिए हम क्या बनाते हैं सर, इसके लिए ना हम बनाते हैं परचेज बुक। इसके लिए हम लोग क्या बनाते हैं बच्चों, परचेज बुक। अरे बनाई है कि नहीं, सब्सिडरी बुक में पढ़ा है तो है आप लोगों ने मेरे साथ।
और आपको बहुत अच्छे से पता है कि परचेज बुक जब आपने बनाई होगी तो इस तरीके से बच्चों हम लोग यहाँ पे जो हमारा वेंडर है उसका नाम मेंशन करते हैं, उसके बाद बच्चों हम लोग यहाँ पे डिटेलिंग करते हैं और जो कुछ भी अमाउंट होता है वो आपका अमाउंट जो है यहाँ पे मेंशन कर दिया जाता है। इसी तरीके से होता है। और ये जो है आपका गुड्स का जो क्रेडिट परचेज है वो यहाँ रिकॉर्ड हो चुका होता है। और इसके साथ साथ ना आप लोग जो है आपके सप्लायर का जो अकाउंट है वो भी मेंटेन कर रहे होते हैं। और इसके बाद बच्चों आप उसके अंदर उठा के पोस्टिंग कर देते हैं। आप उसके अंदर उठा के क्या कर देते हैं, पोस्टिंग कर देते हैं। ये लीजिए, इस तरीके से आप उसके अंदर उठा के पोस्टिंग कर देते हैं तो आपका ट्रांजैक्शन जो है कंप्लीटली रिकॉर्ड हो जाता है। तो आपने एक चीज़ देखी होगी कि अगर हमारा जो वेंडर है या फिर हमारा जो सप्लायर है उसका अकाउंट बाद में बनता है, पहले वो ट्रांजैक्शन कहाँ रिकॉर्ड होता है, परचेज बुक में। अब यहाँ देखिएगा, अगर आपने उस ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड ही नहीं किया है कहाँ पर, परचेज बुक में, तो उसकी फिर विनोद अकाउंट के अंदर पोस्टिंग भी नहीं होगी। तो बच्चों ये बन गया आपका कंप्लीट ओमिशन, ये आपका बन गया कंप्लीट ओमिशन, क्योंकि अगर आप उस ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड ही नहीं करेंगे तो फिर उसकी पोस्टिंग भी कैसे होगी। तो इस तरीके की जो एरर्स होते हैं बच्चों, इन्हें बोला जाता है errors ऑफ कंप्लीट ओमिशन। आगे चलते हैं हम लोग, यहाँ देखिए जस्ट ऑपोजिट कॉन्सेप्ट लगा दीजिए अब। Goods sold on credit to Rakesh not recorded in the sales book. अब मुझे बताइए आप लोग, अब आप ही लोग मुझे बताइए किसके अंदर जाएगा? सर ये सेल्स बुक के अंदर जाएगा। अगर सेल्स बुक में वो चीज़ रिकॉर्ड ही नहीं होगी तो आप मुझे बताओ राकेश के अकाउंट के अंदर पोस्टिंग हो सकती है क्या? सर नहीं हो सकती। कौन सा एरर है? सर ये कंप्लीट ओमिशन है। इसके अलावा हम देखेंगे कोई एक ऐसा ट्रांजेक्शन लेते हैं जो कि सब्सिडरी बुक से रिलेटेड नहीं होता है। तो ऐसा कोई सा भी ट्रांजैक्शन जो कि सब्सिडरी बुक से रिलेटेड नहीं है, फिर वो कहाँ चला जाता है सर? जर्नल प्रॉपर में चला जाता है। तो ये अगला ट्रांजैक्शन देख सकते हैं आप, जर्नल प्रॉपर से रिलेटेड लिया गया है कि furniture sold on credit, furniture को आपने बेचा है क्रेडिट में किसको? सुरेश को, recorded in journal proper but not posted. ये भी कंप्लीट ओमिशन हो रहा है। सर कैसे हो रहा है? अब की बार तो ये रिकॉर्ड हुआ ना। अरे हाँ भैया हुआ ना रिकॉर्ड। कहाँ रिकॉर्ड होगा? जर्नल प्रॉपर में। मतलब आपने इसकी जर्नल एंट्री बनाई होगी, आपने इसकी जर्नल एंट्री बनाई होगी। क्या जर्नल एंट्री बनाई होगी? आपने फर्नीचर बेचा है सर सुरेश को, तो आपने यहाँ पे एंट्री बनाई होगी Suresh account debited to furniture account. तो आपका जो काम है वो यहीं खत्म हो जाता है क्या? आपका जो काम है यहीं खत्म हो जाता है कि नहीं? नहीं, यहाँ खत्म नहीं होता भाई। इसके बाद सर हम लोग क्या बनाते हैं, इसके बाद सर हम लोग सुरेश का अकाउंट मेंटेन करते हैं, जिसमें हम लोग डेबिट साइड में क्या लिखना होता है हमको, फर्नीचर। और एक बच्चों आप लोगों ने मेंटेन करके रखा होगा यहाँ पे फर्नीचर अकाउंट, और जिसके आपको बहुत अच्छे से पता है कि क्रेडिट साइड में पोस्टिंग करते वक्त क्या लिख दिया जाएगा, सुरेश। ये सब चीज़ें बच्चों मैं आप लोगों को बहुत डिटेल में पढ़ा चुका हूँ, इसलिए मैं मान के चलता हूँ कि ये सब चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी। अब हुआ क्या है भाई, रिकॉर्ड तो हो गया, रिकॉर्ड तो हो गया, लेकिन आप पोस्टिंग करना भूल गए। और आप देख सकते हैं कि आपने दोनों ही अकाउंट में आप पोस्टिंग करना भूल गए। ये भी बच्चों अपने आप में कंप्लीट ओमिशन का ही केस बनेगा।
तो कॉन्सेप्ट समझा करो भाई, हमेशा मैं आपसे कहता हूँ Accountancy जैसे सब्जेक्ट को ना रटा नहीं जा सकता है। अब हम बात करेंगे कंप्लीट ओमिशन के बाद कुछ पार्शियल ओमिशन की। मतलब ये वो ट्रांजैक्शन है, इनका एक इफेक्ट तो रिकॉर्ड हो जाता है लेकिन एक इफेक्ट रिकॉर्ड नहीं हो पाता है। जैसे मैंने आपको बताया था कि अभी हमने यहाँ गुड्स परचेज करे थे विनोद से, रिकॉर्ड कहाँ पर होता है? परचेज बुक में। पोस्टिंग कहाँ होती है? विनोद के अकाउंट में। अब आपने उसको रिकॉर्ड तो कर लिया है कहाँ? परचेज बुक में, लेकिन विनोद के अकाउंट में पोस्टिंग करना भूल गए। बताइए कंप्लीट ओमिशन है क्या? नहीं सर, एक हिस्सा रिकॉर्ड हो चुका है, एक पोस्ट करना भूल गए, तो इसको बोला जाएगा पार्शियल ओमिशन। तो यहाँ देख सकते हैं हम लोग, यहाँ एक एग्जाम्पल आपको बताया जा रहा है कि credit sale of goods to Raj recorded in the sales book but not posted to the Raj account. मैं जो एग्जाम्पल दे रहा था उसका जस्ट ऑपोजिट एग्जाम्पल बन गया ये कि हमने गुड्स बेचा क्रेडिट पे, तो जब आप गुड्स बेचते हैं क्रेडिट पे उसके लिए आपको सेल्स बुक बनानी पड़ती है। सेल्स बुक में हम जो हमारे कस्टमर्स होते हैं उनके नेम मेंशन करते हैं और उस ट्रांजैक्शन को वहां रिकॉर्ड करने के बाद उन्हीं कंसर्न अकाउंटों के अंदर पोस्टिंग कर देते हैं। तो आप यहां देखेंगे बच्चों कि यहां पर आपने गुड्स बेचे हैं राज को क्रेडिट पे, तो ये ट्रांजैक्शन कहाँ रिकॉर्ड होगा? सर ये रिकॉर्ड होगा हमारा सेल्स बुक में। पहले सेल्स बुक में रिकॉर्ड होगा, वहां से राज के अकाउंट में पोस्टिंग होगी। ये आपसे कह रहे हैं कि सेल्स बुक में तो रिकॉर्ड हो गया लेकिन राज के अकाउंट में पोस्टिंग करना भूल गए, एक हिस्सा रिकॉर्ड हो गया, एक नहीं हुआ, कौन सा बन जाएगा सर? ये बन जाएगा हमारा एरर ऑफ पार्शियल ओमिशन। इसके बाद हम देखते हैं कि omission in carrying forward the total from one page to another, from one page to another. एक पेज का टोटल जब आप दूसरा पेज पे ले जाना ही भूल गए, ये भी हमारे अपने क्या कहलाएगा? ये अपने आप में कहलाएगा sir error of partial omission. इसके अलावा हम देखते हैं कि omission to balance an account, किसी एक अकाउंट, देखो हर ट्रांजेक्शन के दो इफेक्ट होते हैं, हर ट्रांजेक्शन के दो इफेक्ट होते हैं। एक जो आपका अकाउंट है उसकी तो आपने बैलेंसिंग कर दी है, लेकिन दूसरा जो उसका करस्पॉन्डिंग अकाउंट होता है उसकी बैलेंसिंग में आपने गड़बड़ कर दी, ठीक है, या आप रिकॉर्ड करना ही भूल गए। तो जैसे आपने देखा होगा कि अभी हम लोगों ने यहाँ पे एग्जाम्पल बनाया था, कौन सा एग्जाम्पल की बात कर रहा हूँ बच्चों, थोड़े से पीछे चलना पड़ेगा उसके लिए। आपके ट्रांजेक्शन याद है, आपको ये ट्रांजेक्शन याद है, आपने यहाँ पे फर्नीचर बेचा तो सुरेश को, तो आपने एंट्री क्या बनाई थी? आपने एंट्री बनाई थी Suresh account debited to furniture account. अगर आपने ना फर्नीचर में पोस्टिंग करी ना सुरेश में पोस्टिंग करी तो ये कंप्लीट ओमिशन होगा। लेकिन आपने फर्नीचर में कर दिया है, सुरेश में नहीं करी पोस्टिंग, सुरेश में कर दी है, आप फर्नीचर में करना भूल गए, तो फिर बच्चों ये क्या कहलाएगा? ये हमारे लिए कहलाएगा यहाँ पर पार्शियल ओमिशन, क्योंकि इसमें आपका एक पार्ट जो है वो रिकॉर्ड हो जाता है, एक पार्ट रिकॉर्ड होना बाकी है। नेक्स्ट बच्चों हम लोग यहाँ पे निकाल के लाते हैं एरर्स ऑफ कमीशन। अब ये वो वाला कमीशन नहीं है बच्चों जो जिसका हमें कमीशन का लेन देन करना होता है। ये कमीशन वर्ड कमिट से बनाया गया है। ये कमीशन वर्ड जो होता है वो कमिट से बनाया गया है। जैसे मैं आपको बताता हूँ कि आप कुछ एक्ट कर रहे होते हैं और वो एक्ट में आपसे गलती हो जाती है। आप कोई एक्ट कर रहे हैं, आप अकाउंटिंग कर रहे हैं, उसमें आपसे कुछ गलती हो जाती है। देखते हैं कैसे। Errors of commission are those errors which arise due to wrong recording. आपने रिकॉर्ड ही गलत कर दिया, राम के अकाउंट में जाना चाहिए था, आपने राम की जगह किसी और पर्सन के नाम पे रिकॉर्डिंग कर दी, रॉन्ग पोस्टिंग।
आपने गलत अकाउंट के अंदर पोस्टिंग कर दी है, रॉन्ग कैरी फॉरवर्ड जो टोटल होता है बच्चों वो आप लोग गलत फॉरवर्ड कर रहे हैं एक पेज से दूसरे पेज पे, रॉन्ग कास्टिंग, आपकी जो परचेज बुक सेल्स बुक है उसके टोटल में आप लोग गलती कर रहे हैं, इसके अलावा रॉन्ग बैलेंसिंग। तो ये सब आप देखते हैं कि ये सब आपके एक तरीके के एक्ट होते हैं और इन एक्ट से जब भी गलतियां होती हैं इन एरर्स को बोला जाता है बच्चों एरर्स ऑफ कमीशन। तो आप बिल्कुल टेंशन मत लेना, इनको आइडेंटिफाई करने से रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं जहां पे एक एरर आपको गिवन होगा और आपको ये पता लगाना पड़ता है कि एरर ऑफ ओमिशन है, एरर ऑफ कमीशन है, इसके अलावा कॉम्पनसेटिंग एरर है या फिर ये एरर ऑफ प्रिंसिपल है। तो आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा, ये सारा का सारा लेक्चर देखने के बाद आपको एक कहानी समझ में आ जाएगी। अब मैं आप देख सकते हैं यहाँ पे error of commission may be of the following types. तो यहाँ आप देखेंगे एरर ऑफ रिकॉर्डिंग, आपसे रिकॉर्ड करते हुए गलती होगी, कैसे रिकॉर्ड करते हुए गलती होगी अभी समझ लेते हैं अपन लोग। This error arises when transaction incorrectly recorded in the books of original entry, this error does not affect the trial balance. ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है बच्चों, मैं आपको बता दूं ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है। मतलब अगर आपने एरर ऑफ रिकॉर्डिंग करी है ना, आपने गलत रिकॉर्ड कर दिया है, तब भी आपका जो ट्रायल बैलेंस है ना वो मैच हो जाएगा। आपने ट्रांजैक्शंस को गलत रिकॉर्ड किया है तब भी आपका ट्रायल बैलेंस जो है ना वो मैच हो जाएगा। मतलब errors of recording trial balance नहीं पकड़ सकता है। हम ट्रायल बैलेंस क्यों बनाते हैं? To check the arithmetical accuracy. लेकिन फिर भी अगर आपका ट्रायल बैलेंस टैलीड है तो इस बात की कोई गारंटी नहीं कि आपसे गलती नहीं होगी, आपसे गलती हुई होगी। तो जिसमें से एक एग्जांपल हम यहाँ देख पाते हैं कि error of recording, error of recording. जैसे एक चीज मैं आपको और बताता हूं, अगर एरर ऑफ कंप्लीट ओमिशन है ना, ट्रायल बैलेंस उस गलती को नहीं पकड़ पाएगा, लेकिन अगर एरर ऑफ पार्शियल ओमिशन है ना, उसको तुरंत पकड़ लेगा। आ रही बात समझ में? इसी तरीके से जो एरर ऑफ रिकॉर्डिंग है ना, क्योंकि दो इफेक्ट थे, दो इफेक्ट होते हैं, वो दोनों ही इफेक्ट गलत है, बराबर अमाउंट के दोनों ही इफेक्ट गलत हैं, तो आपका ट्रायल बैलेंस की गलती नहीं पकड़ पाएगा। तो ऐसे ट्रांजैक्शन जो कि गलत रिकॉर्ड हो जाते हैं इनको ट्रायल बैलेंस नहीं पकड़ पाता है, इन्हें एरर्स ऑफ रिकॉर्डिंग बोलते हैं। एग्जाम्पल के थ्रू बच्चों हम लोग यहाँ पर समझ सकते हैं कि goods of rupees fifty thousand, five thousand purchase on the credit from Mohan are recorded in the purchase book as fifty thousand. अब आप देखो भाई कि अगर आपके फाइव थाउजेंड के गुड्स की जगह, ये हो गए ना हमारे दो इफेक्ट, अरे भाई हो गए कि नहीं दो इफेक्ट? एक इफेक्ट हमारा क्या होता है सर डेबिट, एक इफेक्ट हमारा क्या होता है सर क्रेडिट होता है ना। अब आप बताओ ये फाइव थाउजेंड रुपीज़ आप पहले कहाँ रिकॉर्ड करोगे? सर हम इसको रिकॉर्ड करेंगे कहाँ पर? परचेज बुक में। और फिर परचेज बुक से आपको भी पता है कि कहाँ पर पोस्टिंग हो जाती है, सर मोहन में पोस्टिंग हो जाती है। ऐसे ही होगा। इसकी जगह आपसे क्या हो गया कि आपने यहाँ पे फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ लिख दिए। कहाँ लिख दिए आपने फिफ्टी थाउजेंड? परचेज बुक के अंदर। आपने यहाँ पे लिख दिए कितना? परचेज बुक के अंदर फिफ्टी थाउजेंड, और आपका फिफ्टी थाउजेंड की ही आपने क्या कर दी? पोस्टिंग कर दी। किसके अकाउंट में? मोहन के अकाउंट में। अब ये गलत तो है, लेकिन इससे ट्रायल बैलेंस टैली हो जाएगा, क्योंकि पहले फाइव थाउजेंड से डेबिट फाइव थाउजेंड से क्रेडिट हो रहा था, अब फिफ्टी थाउजेंड से डेबिट और फिफ्टी थाउजेंड से क्रेडिट हो रहा है। तो आप देख सकते हैं कि इस एरर के कारण आपका जो ट्रायल बैलेंस है वो बराबर हो जाएगा। आगे चलते हैं बच्चों, errors of commission may be of the following types, मतलब हम लोग यहाँ पे टाइप्स डिस्कस कर रहे हैं। एरर ऑफ रिकॉर्डिंग के बाद जो हमारे यहाँ पे अगला होता है वो होता है एरर ऑफ कास्टिंग। और कास्टिंग का मतलब मैं आप लोगों को बता दूं, कास्टिंग का मतलब होता है बच्चों टोटलिंग।
क्या होता है? टोटलिंग होता है कास्टिंग का मतलब टोटलिंग। अगर आपने गलती कर दी टोटल करते वक्त तो इसे एरर ऑफ कास्टिंग बोला जाएगा। अब एक चीज आप लोग मुझे बताएंगे कि क्या error of casting trial balance में पकड़ा जा सकता है? यस। क्या हमारा error of casting trial balance से पकड़ा जा सकता है? यस। तो यहां देखेंगे आप, this error arises when a mistake is committed in the totalling. हमसे टोटलिंग करते वक्त गलती होगी, अभी करके दिखाऊंगा, अभी करके दिखाऊंगा। और आगे आपसे बोला जा रहा है this error affects the trial balance, मतलब अगर आपसे एरर ऑफ कास्टिंग हुआ है ना तो आप ट्रायल बैलेंस बराबर नहीं होगा, आप ट्रायल बैलेंस में उस गलती को पकड़ सकते हैं। तो समझ जाइएगा कि आपका ये जो एरर है इसकी क्या खासियत है, इसकी क्या खासियत है कि टोटल करते वक्त, टोटल कहाँ करेंगे अभी बताऊंगा, टोटल करते वक्त अगर आपसे गलती हो गई है तो उसे एरर ऑफ कास्टिंग बोला जाता है। और बच्चों इसकी एक खासियत होती है कि ये ट्रायल बैलेंस को अफेक्ट करता है, मतलब इस गलती के कारण आपका ट्रायल बैलेंस मैच नहीं होगा। अब मैं आपको बताता हूँ कैसे। आप यहाँ देखेंगे बच्चों कि सपोज आप एक परचेज बुक बना रहे हैं, आप क्या बना रहे हैं, एक परचेज बुक बना रहे हैं। बहुत ध्यान से समझना, सारी चीज़ें मैं हमेशा आपको कॉन्सेप्चुअली समझाता हूँ। तो आप देखेंगे कि सबसे पहले परचेज बुक में मैंने गुड्स किससे खरीदे, सर आपने गुड्स खरीदे एबीसी लिमिटेड से, कितने के सर टेन थाउजेंड रुपीज़ के, आ रही बात समझ में। उसके बाद सर हम लोगों ने गुड्स खरीदे किससे, सर एक्स वाई जेड लिमिटेड से, कितने के गुड्स खरीदे हम लोगों ने, सर ये खरीदे हमने सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के। उसके बाद बच्चों यहाँ पर हम लोगों ने गुड्स परचेज किया है, एबीसी हो गया, एक्स वाई जेड, कोई और ले लो भैया। इसके अलावा सर आपने यहाँ पे जो गुड्स परचेज करके रखा है वो गुड्स आपने परचेज करके रखा है राम एंड कंपनी से, राम एंड कंपनी से आपने गुड्स परचेज करें, कितने के गुड्स परचेज करें सर, हम लोगों ने यहाँ पे गुड्स परचेज करे हैं अब की बार सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड के, कितने के, सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड के, ठीक है। अभी तक सब कुछ सही चल रहा था, अभी तक सब कुछ सही चल रहा था। अब क्या होगा सर, एक ना आप यहाँ पर एबीसी लिमिटेड का जो है ना सर अकाउंट भी बनाएंगे, एबीसी लिमिटेड का एक अकाउंट भी बनाएंगे, उसमें जाएगा सर बाय परचेजेस, उसमें कितना जाएगा सर, उसमें बाय परचेजेस में जाएगा कितना, टेन थाउजेंड। आरी बासन में एक बनाएगा सर यहाँ पे एक्स वाई जेड लिमिटेड नाम का अकाउंट, इसके अंदर भी सर पोस्टिंग होगी और वहाँ पे भी बच्चों बाय परचेजेस में जाएगा जितने के गुड्स आपने इससे खरीदे, जो कि हमारे कितने के सर सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के। और उसके बाद क्या होगा सर, एक राम एंड कंपनी जो है, एक राम एंड कंपनी जो है उसका भी अकाउंट बनेगा और सर उसके अंदर भी पोस्टिंग होगी बाय परचेजेस की, उसके अंदर भी पोस्टिंग होगी बाय परचेजेस की, और कितने की होगी सर सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड की। आरी बस में। तो आप देख सकते हैं ये सब क्रेडिट में गया है और परचेज का टोटल कहाँ जाता है, डेबिट में जाता है। परचेज का टोटल कहाँ पे जाता है, डेबिट में जाता है। अरे ऐसा लिखते हो कि नहीं, यहाँ पर लिखते हो ना परचेज अकाउंट डेबिट, और फिर आपका टोटल आ जाता है इसके अंदर। होता है कि नहीं ऐसा सर? ऐसा बिल्कुल होता है। अब एक काम करो बच्चों, उसका टोटल करो। तो सर ये हो गया आपका टेन थाउजेंड, यहाँ से हमने ले लिया कितना सेवन सेवनटीन हो गया, फाइव को और दे देता हूँ फाइव हंड्रेड में, तो सर ये एटीन हो जाएगा, और सिक्स मिलाएंगे तो एटीन और सिक्स कितना होता है ट्वेंटी फोर। लेकिन बच्चों मैंने यहाँ पे लिख दिया गलती से ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड।
टोटल हो कितना रहा है, टोटल हो रहा है 24,000, लेकिन गलती से हमने यहाँ पे कितना लिख दिया है 26,000। और आप देखेंगे अब क्या होगा, सब कुछ सही चल रहा था, टोटलिंग में मुझसे गलती हो गई। अब आपको भी पता है बच्चों, ट्रायल बैलेंस मैं आप लोगों को पढ़ा चुका हूँ। ट्रायल बैलेंस जब आप बनाओगे बच्चों तो यहाँ पर आपका एक आएगा परचेज का बैलेंस आएगा, परचेज का बैलेंस आएगा। परचेज का बैलेंस वैसे तो कितना आना चाहिए था 24,000, लेकिन मुझसे गलती हो गई तो कितना आएगा डेबिट साइड में सर 26,000। इसके बाद बच्चे हम लोग देखेंगे यहाँ पे जो एबीसी है, इसके अलावा जो है सर हमारे पास एक्स वाई जेड है, इसके अलावा सर हमारे पास यहाँ पर राम एंड कंपनी है। आरी बात में इन सबके बैलेंसेज ऑब्वियसली बात है क्रेडिट है तो क्रेडिट में जाएगा। तो यहाँ देखेंगे आप क्रेडिट में कितना जाएगा सर 10,000, यहाँ देखेंगे हम लोग कितना जाएगा सर 7,500, यहाँ हम देखेंगे सर कितना जाएगा 6,500। अब कहिए देख लो हो रहा है क्या बराबर, नहीं हो रहा। तो आपकी टोटलिंग से गलत होने के कारण अब आप देखेंगे आपका ट्रायल बैलेंस मैच नहीं हो रहा है। इसे बोला जाता है बच्चों error of casting. Error of casting के बाद हम आगे चलेंगे तो अब आ जाएगा बच्चों आपका Errors ऑफ कैरिंग फॉरवर्ड। सीधे एग्जाम्पल से समझाना पसंद करूंगा मैं। इधर देखेंगे आप कि total of purchase book is carried forward as 10,000 instead of 1,000। अरे बात सुन में कि आपका जो परचेज बुक का टोटल था ना, आप उसको नेक्स्ट मंथ में क्या करते हैं, कैरी फॉरवर्ड करते हैं। आप उसको नेक्स्ट मंथ में क्या करते हैं, कैरी फॉरवर्ड करते हैं। आपको जहां पर लिखने चाहिए थे, आपको जहां पे लिखने चाहिए थे 1000, उसकी जगह भैया आप लिख दोगे कितना 10,000। अरे खुद ही बताओ यार, 9000 से फर्क पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा? पड़ेगा ना। इसे बोला जाता है एरर ऑफ कैरी फॉरवर्ड। और खासियत इसकी होती है कि इस तरीके के एरर्स के होने से आपका जो ट्रायल बैलेंस है वो मैच नहीं करता है। इसके अलावा हमारे पास इसके अलावा एरर ऑफ पोस्टिंग, तो बच्चों पोस्टिंग करते वक्त आपसे गलती हो गई। चलिए ये भी मैं जल्दी से फटाफट आपको समझा देता हूँ। सपोज आपने जो है ना, आपने यहाँ पर बच्चों सैलरी पे करी है कैश में, तो आप एंट्री क्या बनाएंगे सर, हम एक काम करते हैं 5000 की सैलरी पे करते हैं पहले। तो सर हम एंट्री बनाएंगे salary account debited to cash account. क्या बनाएंगे हम, salary account debited to cash account, एकदम क्लियर। अब भैया क्या होता है कि सर एक बार तो ये जाता है सैलरी अकाउंट में, एक बार तो ये जाएगा सैलरी अकाउंट में, और वहाँ डेबिट साइड में क्या जाएगा सर, वहाँ डेबिट साइड में आ जाएगा टू कैश, कितना 5000। और एक बार जाएगा या तो ये कैश बुक में जाएगा या फिर कैश अकाउंट में जाएगा, और वहाँ पे क्या हो जाएगा सर, क्रेडिट साइड में चला जाएगा, और वहाँ पे मैं लिखूंगा मैं बाय सैलरी, लेकिन 5000 की जगह मुझसे एक ज़ीरो गलत लग जाता है और वहाँ मैं पोस्टिंग कर देता हूँ 50,000 की। तो ये गलती हो गई मुझसे, पोस्टिंग करते वक्त गलती हो गई मुझसे। अब आप देखेंगे क्या है इसकी खासियत। सर इसकी भी खासियत यही है कि ये भी हमारा ट्रायल बैलेंस पो जो टैली है वो नहीं होने देगा, क्योंकि डेबिट साइड में कितना दिख रहा होगा 5000 और क्रेडिट साइड में कितना दिख रहा होगा सर 50,000। तो यहाँ बच्चों हम लोगों ने अपने Errors का बस क्लासिफिकेशन खत्म कर दूं, इसका सीधे बच्चों हम लोग न्यूमेरिकल्स पे आ रहे हैं और बड़े धांसू तरीके से आपको बताऊंगा कौन-कौन से छोटे-छोटे पॉइंट्स आपको याद रखने पड़ते हैं, तब जाके rectification of errors जैसा चैप्टर सॉल्व होता है। नहीं तो मैं आपको बता दूं बच्चों, 11th स्टैंडर्ड में ना रो देता है बच्चा, रो देता है इस चैप्टर के नाम से, लेकिन मैं आपको प्रॉमिस कर रहा हूं एक बार अगर आपने मेरे साथ कॉन्सेप्ट सीख लिए ना, इससे आसान चैप्टर फिर आपको कुछ भी नहीं लगेगा।
और अगर अच्छी Accountancy सीखनी है तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से भी बच्चों ये चैप्टर हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये काफ़ी कुछ फंडामेंटल्स आपको सिखाता है, काफ़ी कुछ ये बच्चों आप लोगों को वर्किंग सिखाता है। अब नेक्स्ट हमारा एरर ऑफ प्रिंसिपल है, एक बार रीड करेंगे भाई एरर ऑफ प्रिंसिपल क्या होता है, उसके बाद आगे चलेंगे। तो ध्यान रखिएगा एरर ऑफ प्रिंसिपल की क्या खासियत होती है। When a transaction is recorded in contravention of accounting principles it is known as error of principle. तो जब आप अकाउंटिंग के प्रिंसिपल्स को वायलेट करके ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड कर लेते हैं उसको बोला जाता है एरर ऑफ प्रिंसिपल। मैं भी आपको बताऊंगा इनकी एक खासियत होती है कि यहाँ अगर ये गलती हो भी गई है तो भी आपका ट्रायल बैलेंस मैच कर जाता है। एरर ऑफ प्रिंसिपल की खासियत होती है कि अगर आपने यहाँ पर क्या किया है सर, अगर आपने यहाँ पर ट्रांजैक्शंस को क्या कर दिया है, गलत प्रिंसिपल के साथ रिकॉर्ड कर लिया ना, तो भी सर ये आपका जो है ट्रांजैक्शन के इस मतलब इस एरर होने के कारण तो भी आपका जो ट्रायल बैलेंस है ना बच्चों वो है हमारा टैली हो जाता है, वो हमारा टैली हो जाता है। जैसे एग्जाम्पल के फॉर्म में आप देखेंगे यहाँ पे, आपको याद है बच्चों मैं जर्नल में आपको हमेशा सिखाता था कि किसी भी एसेट को खरीदते वक्त उस पर जितने भी एक्सपेंसेस किए जाते हैं वो एक्सपेंस में नहीं जाते हैं, वो एसेट में जाते हैं। बोलता था कि नहीं मैं ऐसा, बोलता था कि नहीं मैं ऐसा। तो आप देख सकते हैं कि भाई repair expenses of money machinery debited to machinery account. अब इसको समझने की कोशिश करो कि भाई एक नॉर्मल रिपेयर है, अब नॉर्मल रिपेयर है तो फिर एंट्री क्या बनती है sir, repair account debited, repair account debited to cash account. अगर नॉर्मल रिपेयर है तो, आ रही बात समझ में, अगर ये नॉर्मल रिपेयर है तो। अब हो क्या रहा है कि नॉर्मल रिपेयर है तो रिपेयर में जाना चाहिए था, लेकिन आपने गलती से एंट्री क्या बना दी, आपने गलती से बच्चों यहाँ पे एंट्री बना दी machinery account debited, machinery account debited to cash account. तो आप देखेंगे कि यहां से ये टैली तो हो जाएगा क्योंकि डेबिट डेबिट बिल्कुल सही जा रहे हैं, क्रेडिट, बट यहां पर जो अकाउंट है वो गलत है। नॉर्मली ये अपने आप में बच्चों एक रेवेन्यू नेचर का ट्रांजेक्शन है और मैंने उसको कैपिटल नेचर का ट्रांजेक्शन बना दिया, या फिर वाइस वर्सा। चलते हैं बच्चों आगे और समझते हैं इसके अंदर क्या है। तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि अभी आपने और एग्जाम्पल समझने होंगे कि भाई क्या होते हैं एरर्स ऑफ प्रिंसिपल। तो यहाँ पे हम देखेंगे बच्चों, जैसा वाइस वर्सा मैंने आपसे कहा था कि treating capital expenses as a revenue expenses. अब उल्टा भी तो हो सकता है कि जो चीज मशीनरी में जानी चाहिए थी वो चीज किसमें चली गई, एक्सपेंस में चली गई। तो ये भी कौन सा एरर कहलाएगा, ये कहलाएगा एरर ऑफ प्रिंसिपल। अब यहां देखेंगे बच्चों, a commission paid, sorry commission paid for purchase of land is debited to commission account instead of land account. अब हमको ये बात बहुत अच्छे से पता है सर, आपने जर्नल में पढ़ाया था, आपने जर्नल में पढ़ाया था कि किसी भी एसेट को परचेज करते वक्त उसके ऊपर जितने भी एक्सपेंसेस होते हैं ना, उन एक्सपेंसेस को एसेट अकाउंट के अंदर रिकॉर्ड किया जाता है, ना कि सेपरेट एक्सपेंस अकाउंट में। एक बार फिर से समझ लो बच्चों, कॉन्सेप्ट याद करो जो मैंने आपको जर्नल में पढ़ाया था। सर आपने हमको जर्नल में पढ़ाया था कि किसी भी एसेट को परचेज करते वक्त उसमें जो भी एक्सपेंसेस किए जाते हैं वो एक्सपेंस अकाउंट के अंदर नहीं जाते हैं, वो एसेट अकाउंट के अंदर जाते हैं। देखो यहां पर क्या हो रहा है, हमने कमीशन पे किया, हमने कमीशन पे किया, किस पे पर हमने कमीशन पे किया सर, लैंड को हमने परचेज किया, एसेट को परचेज किया। तो यहाँ पे बच्चों हमारी एंट्री क्या बननी चाहिए सर, यहाँ पे हमारी एंट्री बनेगी land account debited to cash और बैंक अकाउंट, जो भी आपको ओपन करना हो।
तो कमीशन पे करने की एंट्री भी यहाँ पे क्या बनेगी, land account debited to cash account, ये इसकी सही एंट्री है। लेकिन बच्चों गलती से आपने जो एंट्री बना दी है वो बना दी है यहाँ पर कमीशन अकाउंट डेबिटेड। आपने क्या एंट्री बना दी है, commission account debited to cash account. तो अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारा जो है प्रिंसिपल जो आपने लगाया है वो गलत लगा दिया है, क्योंकि आपने यहाँ पे कैपिटल नेचर के ट्रांजैक्शन को क्या बना दिया, रेवेन्यू नेचर का ट्रांजैक्शन। अब जैसे कि मैंने इसके पिछले एग्जांपल में भी आपको बताया था कि भाई ये टैली तो हो जाएगा, ये टैली तो हो जाएगा, लेकिन भाई कॉन्सेप्चुअली तो ये कहें अपने आप में कहीं ना कहीं गलत है। और एग्जांपल देख सकते हैं अपन लोग, furniture purchased on credit wrongly recorded in the purchases book instead of journal proper. अब आप मुझे बताओ भाई, फर्नीचर खरीद रहे हो, एसेट परचेज कर रहे हो, कहाँ रिकॉर्ड किया जाता है? अगर आप सब्सिडरी बुक्स मेंटेन कर रहे होते हैं तो ये रिकॉर्ड होता है सर जर्नल में, जर्नल प्रॉपर में, लेकिन गलती से आपने इसको कहाँ रिकॉर्ड कर लिया, परचेज बुक में। हो गया ना भैया कॉन्सेप्ट की गलती। अरे भाई परचेज बुक के अंदर तो क्रेडिट परचेज ऑफ गुड्स आता है, परचेज बुक के अंदर तो क्रेडिट परचेज ऑफ गुड्स आता है, लेकिन यहाँ पर तो आप एसेट परचेज कर रहे हैं, तो जब हम एसेट परचेज करते हैं तो वो कहाँ चला जाता है, जर्नल प्रॉपर में, और जब आप गुड्स परचेज करते हैं क्रेडिट पे तो कहाँ चले जाता है, परचेज बुक में। तो आपको लेके कहाँ जाना चाहिए था इसको, जर्नल प्रॉपर में, लेकिन आप लेके गलती से कहाँ चले गए, परचेज बुक के अंदर। एकदम क्लियर। और देख लेते हैं बच्चों यहाँ पे और भी एग्जांपल हमारे पास यहाँ पर गिवन है। तो यहाँ पर अगर हम बात करेंगे, इसी को बेसिकली इन लोगों ने एक्सप्लेन किया है। It means that purchases account has been wrongly debited instead of furniture account. तो भाई गलती पकड़ में आ गई कि डेबिट किसको होना चाहिए था, डेबिट होना चाहिए था यहाँ पर किसको, फर्नीचर अकाउंट को, लेकिन गलती से यहाँ पे क्या डेबिट हो गया है, परचेज अकाउंट। तो ये हो गया आपका एरर ऑफ प्रिंसिपल। अब बच्चों हम आते हैं और हमारे लास्ट कैटेगरी बची है, इसके बाद हम लोग इसके न्यूमेरिकल सॉल्व करने जा रहे हैं। और एक चीज मैं आपको बता दूं बच्चों, बहुत मजा आने वाला है इस चैप्टर को हमको पढ़ने में, क्योंकि बहुत ही डिटेल में और इतनी आसानी से मैं आपको समझा दूंगा कि यहाँ पे rectification किस तरीके से किया जाता है। बस आपको कुछ मेरे साथ एजम्पशंस लेने पड़ेंगे और उसके बाद बच्चों हमारे जो यहाँ पे जर्नल एंट्रीज बनानी पड़ती हैं, rectification वाली एंट्री बनानी पड़ती है, जिन्हें रेक्टिफाइंग एंट्री बोला जाता है, वो हम लोग यहाँ पे बनाना सीख जाएंगे। तो यहाँ देख सकते हैं कॉम्पनसेटिंग एरर क्या है। भैया ये तो नाम से ही साउंड कर रहा है, ये तो नाम से ही साउंड कर रहा है कि ये एक ऐसी गलती होती है जो कि दूसरी गलती को छुपा लेती है। ये एक ऐसी गलती होती है जो दूसरी गलती को छुपा लेती है, उसी को बोला जाता है कॉम्पनसेटिंग एरर। मतलब एक एरर दूसरे एरर को कॉम्पनसेट कर देता है और हमारा ट्रायल बैलेंस टैली हो जाता है। तो यहां देख सकते हैं compensating error are those errors in which effect of one error is nullified by the effect of another error. तो कॉम्पनसेटिंग एरर बच्चों उन एरर्स को बोला जाता है जहां पे एक एरर दूसरे एरर की गलती को क्या कर देता है, नलीफाई कर देता है। एग्जाम्पल देख लेते हैं, Shyam's account was debited with rupees one hundred instead of one thousand while Ram Prasad's account was debited with one thousand instead of, यहां पर देखेंगे हम लोग रुपीज हंड्रेड। तो ये आपसे क्या कह रहे हैं कि भैया ये आपका राम का अकाउंट है, ये आपका राम का अकाउंट है और राम के अकाउंट में, राम के अकाउंट में कितना जाना चाहिए, debited with one hundred instead of one thousand. आपने इसके अकाउंट में कितना डाल दिया, वन हंड्रेड, बल्कि आपको डालना कितना था यहाँ पे वन थाउजेंड। आगे बात सुन में, और इसकी जगह बच्चों आपने ना राम प्रसाद के अकाउंट में भी कुछ गलती करी है, देखिए क्या है राम प्रसाद में। यहाँ जाते हैं अब हम लोग राम प्रसाद, अब आप देखो यहाँ आपने क्या किया सर, यहाँ पे हम लोगों ने कुछ ऐसा किया कि राम प्रसाद के अकाउंट में हमने कितना डाल दिया 1000, बल्कि जाना कितना चाहिए था, जाना कितना चाहिए था 100। तो आप देखेंगे बच्चों कि राम के अकाउंट में 900 रुपीज़ क्या हो गया, डेबिट साइड में शॉर्ट हो गए, लेकिन राम प्रसाद में 900 डेबिट साइड में क्या हो गया, एक्सेस हो गया। तो आप देख सकते हैं एक गलती ने दूसरी गलती को क्या कर लिया, छुपा लिया। और यहाँ पर आपका जो ट्रायल बैलेंस है ना बच्चों, वो ट्रायल बैलेंस टैली हो जाएगा। आपका जो ट्रायल बैलेंस है वो ट्रायल बैलेंस टैली हो जाएगा। अब यहाँ से एक्चुअल में आपका जो है चैप्टर स्टार्ट हो रहा है। अभी तक मैंने आपको जो कुछ भी पढ़ाया था सब थ्योरेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से था, वहां से बच्चों आपके लिए जो है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस जो है वो तैयार होते हैं। अब हम यहाँ पे न्यूमेरिकली किस तरीके से इसको सॉल्व किया जाता है या फिर किस तरीके से रेक्टिफाइंग एंट्रीज बनाई जाती हैं वो हमने यहाँ पे समझना है। अब बहुत ध्यान से देखिएगा और अपना पेन और नोटबुक उठा लीजिए, क्योंकि यहाँ पे मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ बताने वाला हूँ जो हर कोई नहीं बताता है। अब आप देखेंगे कि errors are of following two categories. आपके जो एरर्स होते हैं बच्चों वो दो तरीके के होते हैं। हम देखेंगे यहाँ पर होते हैं errors affecting the trial balance और वन साइडेड एरर्स, और इसके अलावा errors not affecting the trial balance और टू साइडेड एरर्स। तो आधे से ज़्यादा तो बच्चों पूरा साल निकल जाता है, पेपर का हमारे पास दिन आ जाता है, लेकिन हम यही नहीं समझ पाते हैं कि वन साइडेड एरर कौन से होते हैं और टू साइडेड एरर्स कौन से होते हैं। ये हाल होता है इस चैप्टर में, मैं आपको बता दूं, लेकिन मैं आपके साथ ऐसा नहीं होने दूंगा। तो जो आपको यहाँ पे क्या कह रहा हूँ मैं, मैं आपसे कह रहा हूँ कि आपको यहाँ पे ये पता होना चाहिए कि वो जो कुछ भी एरर हमारे सामने गिवन है वो वन साइडेड एरर है कि टू साइडेड। अब सर वन साइडेड एरर और टू साइडेड एरर क्या होते हैं? आपको पता है बच्चों हर जर्नल का, हर जर्नल एंट्री के कितने इफेक्ट होते हैं, दो इफेक्ट होते हैं। अगर आपने किसी एक ही साइड में गलती करी है तो इसे वन साइडेड एरर बोला जाएगा, और अगर आपने दोनों ही साइड में गलती कर दी तो इसे टू साइडेड एरर बोला जाएगा। यहां देखेंगे आप लोग, errors whether affecting the trial balance और not must be detected and corrected. अब भाई अगर हमसे गलती हो गई तो ऐसे नहीं उस गलती को ऐसे ही छोड़ देना है, अगर हमसे एरर्स हो गए तो ऐसा नहीं उसको ऐसे ही छोड़ देना है। उन एरर्स को क्या करना होता है, उन एरर्स को आपको डिटेक्ट करना है, ढूंढना है और उसके बाद आपको उनको करेक्ट करना है। The procedure followed to rectifying the errors committed and to set right accounting record is called rectification of errors. और इन्हीं गलतियों को सुधारने की जो प्रोसीजर होती है उस प्रोसीजर को ही बोला जाता है बच्चों rectification of errors. तो यहाँ पर अब आते हैं हम लोग स्टेज के बारे में बात करने वाले हैं, क्योंकि अगर आपको बच्चों स्टेज नहीं पता है तो स्टेज का मतलब क्या होता है अभी मैं आपको बताने वाला हूँ। अगर आपको स्टेजेस नहीं पता है कि किस स्टेज में वो एरर हो रहा है तो वही आइडेंटिफाई करना हमारे लिए फिर बहुत ज़्यादा, रेक्टिफाइंग करना उसको हमारे लिए बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है। तो देखिए मैं आपको सबसे पहले बच्चों यहाँ पे ना स्टेजेस के बारे में समझा रहा हूँ, क्या होती हैं स्टेजेस अभी आपको पता खुद ही पता चल जाएगा। तो मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ स्टेजेस की। सबसे पहले ना आपको यही आइडेंटिफाई करना है कि किस स्टेज में गलती हो रही है। तो सबसे पहले बच्चों आपकी जो स्टेज होती है वो होती है before preparation of final, before preparation of trial balance, before preparation of trial balance. बच्चों आप चाहें तो ये सब चीज़ें लिख भी सकते हैं। Before preparation of trial balance के बाद हमारी अगली स्टेज जो होती है वो होती है after preparation of trial balance but before before preparation of final accounts. और तीसरी स्टेज जो होती है बच्चों वो होती है after preparation of final accounts, that is profit trading and profit and loss account and balance sheet. और जो हम जो प्रिपरेशन कर रहे हैं वो किसके पॉइंट ऑफ व्यू से कर रहे हैं? हम प्रिपरेशन कर रहे हैं बच्चों Class 11 के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो बच्चों Class 11 में जो है ना आपका स्टेज नंबर 1 एप्लीकेबल है, स्टेज नंबर 2 है, लेकिन भाई स्टेज नंबर 3 हमको नहीं पढ़ना होता है। सर जब नहीं पढ़ना होता है तो फिर बता क्यों रहे हो? अरे भाई होता तो है ना, पढ़ना नहीं है, हमारे स्कोप में नहीं है, वो बात अलग है, लेकिन बच्चों ये वाला स्टेज भी होता है। और जनरली मैं आपको बता दूं बच्चों ये वाला स्टेज आपको हायर Accountancy में सीखने को मिलता है। जब आप सीए फाउंडेशन का एग्जाम क्रैक करने जाएंगे, अटेम्प्ट करने जाएंगे, तब आपको ये वाला स्टेज भी पढ़ना पड़ता है। तो ओवरऑल मेरे पास कितनी स्टेजेस होती हैं सर? 3 होती हैं, लेकिन Class 11 के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखा जाए तो हमें दो ही स्टेज के अंदर जो है ट्रांजेक्शन को रेक्टिफाई करके दिखाना होता है। तो स्टेज नंबर 1 के अच्छे से समझिएगा बिल्कुल। स्टेज नंबर 1 में हमसे बोला जाता है before preparation of trial balance, मतलब ट्रायल बैलेंस बनने के पहले ही वो एरर हो गया है। दूसरा स्टेज हमसे कहता है कि भाई ट्रायल बैलेंस तो आपका बन चुका है, ट्रायल बैलेंस से जब आप फाइनल अकाउंट्स की तरफ जा रहे थे, जब आप trading and profit and loss of balance sheet की तरफ जा रहे थे, उस बीच में आपसे वो पर्टिकुलर एरर हो जाता है। और जो थर्ड स्टेज होती है जो कि बच्चों हम लोग को पढ़नी नहीं है Class 11 में, लेकिन फिर भी क्योंकि ये होती है इसलिए मैं आप लोगों को इंट्रोड्यूस करा रहा हूं। तीसरा होता है कि भाई आपके फाइनल अकाउंट्स बन चुके हैं, <clears throat> मतलब इस साल का आपका trading and profit and loss account और बैलेंस शीट तैयार हो चुका है, उसके बाद वो आपसे गलती हो रही है। तो ओवरऑल बच्चों हमारे पास यहाँ पे कितने स्टेजेस हो जाते हैं सर? ओवरऑल हमारे पास हो जाते हैं 3 स्टेजेस, जिसमें से सर हमको जो अपना लास्ट वाला स्टेज है वो नहीं पढ़ना है, हमें सिर्फ 2 स्टेजेस पढ़ने हैं, before preparation of trial balance and after preparation of trial balance. तो एक बार इमेजिन करके देख लीजिए कि सबसे पहले ट्रांजेक्शन या तो आप जर्नल में रिकॉर्ड करेंगे या फिर सब्सिडरी बुक्स में। उसके बाद क्या होती है सर? उसके बाद होती है पोस्टिंग। पोस्टिंग के बाद हमारे जो लेजर के अंदर, बुक के अंदर जो बैलेंसेस होते हैं अकाउंट के, उनको हम बैलेंस करते हैं और फाइनल बैलेंसेस से to check the arithmetical accuracy बच्चों हम लोग ट्रायल बैलेंस बनाते हैं। वापस से सुनो, बहुत गजब की बात बता रहा हूं। ट्रांजेक्शन या तो जर्नल में रिकॉर्ड होंगे या फिर सब्सिडरी बुक में।
वहाँ से इनके कंसर्न अकाउंटों के अंदर क्या होती है सर? पोस्टिंग। उसके बाद उस अकाउंट की क्या होती है? बैलेंसिंग। उस बैलेंस को उठा के कहाँ लेके जाते हैं सर? ट्रायल बैलेंस में। और बच्चों ट्रायल बैलेंस बनाया जाता है to check the arithmetical accuracy. लेकिन अब ये जो पहला स्टेज है ये हमसे कह रहा है before preparation of trial balance, मतलब ट्रांजैक्शन या तो रिकॉर्ड हो गया, उसकी पोस्टिंग भी हो चुकी है और इसी कहीं में आपसे वो गलती हो गई है, अभी तक फिलहाल आपका ट्रायल बैलेंस तैयार नहीं हुआ है, अभी तक आपका ट्रायल बैलेंस तैयार नहीं हुआ है। तो चूँकि बच्चों अगर ट्रायल बैलेंस तैयार नहीं हुआ है, ध्यान से समझना, बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं, क्योंकि अगर ट्रायल बैलेंस प्रिपेयर नहीं हुआ है इसका मतलब अभी आपने अकाउंट के अंदर बैलेंसिंग वाला जो आपका स्टेप होता है वो कंप्लीट नहीं किया है। क्योंकि आपका ट्रायल बैलेंस प्रिपेयर नहीं हुआ है, इट मींस आपके जो अकाउंट है उसके अंदर आपने बैलेंसिंग नहीं करी है, वो अकाउंट अभी खुले हुए हैं, वो अकाउंट अभी ओपन है। और अगर बच्चों यहाँ पर आपका वन साइडेड एरर हो जाता है, वन साइडेड एरर हो जाता है, वन साइडेड एरर का मतलब होता है कि किसी एक ही अकाउंट के अंदर गलती है। अगर यहाँ पे आपका वन साइडेड एरर हो जाता है तो बच्चों इसका ट्रीटमेंट क्या है? इसका ट्रीटमेंट ये है कि आपको उस अकाउंट के अंदर जाके एक स्टेटमेंट पास करके उसे रेक्टिफाई करना पड़ता है। आपको वन साइडेड एरर है, देखो भैया बड़ा सिंपल सा फंडा है यार, ट्रायल बैलेंस नहीं बना, इसका मतलब अकाउंट अभी ओपन है, जिस अकाउंट में गलती है उस अकाउंट के अंदर जाके एक स्टेटमेंट पास करके उसको मैं क्या कर दूँगा, रेक्टिफाई कर दूँगा। और वहीं अगर ये टू साइडेड एरर है, वहीं अगर ये टू साइडेड एरर है तो फिर बच्चों उसका ट्रीटमेंट क्या होता है? सर उसका ट्रीटमेंट ये होता है कि हमें यहाँ पे एक रेक्टिफाइंग जर्नल एंट्री पास करनी पड़ती है। यहाँ पे हमको क्या पास करनी पड़ती है? रेक्टिफाइंग जर्नल एंट्री। एकदम क्लियर। अब आते हैं बच्चों हम लोग अगली स्टेज पे, after preparation of trial balance but before preparation of final account. मतलब आपका ट्रायल बैलेंस बन चुका है, आपका ट्रायल बैलेंस बन चुका है, और अगर ट्रायल बैलेंस बन चुका है मतलब सारे के सारे अकाउंट जो है भैया वो क्लोज हो चुके हैं। और इससे यहाँ से लेकर यहाँ तक मतलब ट्रायल बैलेंस से trading and profit and loss of balance sheet बनाते वक्त अगर मुझसे कुछ गलती हो जाती है तो वहाँ मुझे इनको देखना है बच्चों किस तरीके से रेक्टिफाई किया जाता है। तो ये आपके वन साइडेड एरर हो गया, ये आपका टू साइडेड एरर हो गया। इसी तरीके से बच्चों यहाँ पर भी हमारे जो वन साइडेड एरर रहेंगे, वन साइडेड एरर, इसका बच्चों आपका जो ट्रीटमेंट है वो यहाँ पे जर्नल एंट्री से ही होगा। वो आपका ट्रीटमेंट जो है जर्नल एंट्री से ही होगा विथ सस्पेंस अकाउंट। ये सब अभी आप लिख लीजिए, ये सब क्या होता है बच्चों मैं आपको बहुत डिटेल में समझाने वाला हूँ, तो उसकी आप टेंशन ही मत लीजिएगा। विथ सस्पेंस अकाउंट। और अगर यहाँ पर आपका टू साइडेड एरर है, अगर यहाँ पे आपका टू साइडेड एरर है तो इसकी भी बच्चों आपको रेक्टिफाइंग जर्नल एंट्री ही बनानी पड़ती है विथ और विदाउट सस्पेंस अकाउंट।
इतना आप लोग आराम से नोट कर लीजिए, कुछ टाइम दे रहा हूँ बच्चों आपको मैं, आराम से आप लोग यहाँ पे इसको प्रिपेयर कर लीजिए। क्या याद रखना है, टोटल सर ने कितनी स्टेजेस बताई हैं? सर तीन स्टेजेस बताई हैं, जिसमें से एक हमें एप्लीकेबल नहीं है। हमें बस पढ़ना होता है बच्चों before preparation of trial balance and after preparation of trial balance. अगर वो before preparation of trial balance है तो वन साइडेड एरर में आपको उस अकाउंट के अंदर घुस के वहाँ पे स्टेटमेंट पास करके उसे रेक्टिफाई करना होता है। और अगर before preparation of trial balance में वो टू साइडेड एरर है तो आपको यहाँ पे एक जर्नल एंट्री पास करनी पड़ती है। और बच्चों यहाँ पे अगर हम लोग बात करें जर्नल एंट्री नहीं, बेसिकली उसको मुझे रेक्टिफाइंग एंट्री बोलना चाहिए। अगर after preparation of trial balance है मतलब ट्रायल बैलेंस बन चुका है लेकिन फाइनल अकाउंट्स नहीं बने, उस बीच में अगर हमसे कोई गलती हो रही है, वहाँ अगर वन साइडेड एरर है तो बच्चों आपको जर्नल एंट्री बनानी पड़ती है सस्पेंस अकाउंट के साथ। क्या होता है बिल्कुल पूरा प्रोसेस समझाने वाला हूँ यार, अभी तो एक समझ ली तरीके से आप लोगों के लिए नोट्स बना रहा हूँ मैं। और यहाँ पर जो हमारा टू साइडेड एरर है उसमें भी आपको बच्चों एक रेक्टिफाइंग जर्नल एंट्री बनानी पड़ेगी विथ और विदाउट सस्पेंस अकाउंट। तो मेरे ख्याल से यहाँ तक बच्चों आपको पूरी की पूरी जो कहानी है वो क्लियर हो गई होगी। और अब हम चलते हैं बच्चों आगे, अब हम चलते हैं आगे। और बच्चों अब मैं आपका जो पहला स्टेज नंबर वन है वो आपको बहुत ही डिटेल में समझाने वाला हूं। तो स्टेज नंबर वन क्या है sir? Before preparation of trial balance, before preparation of trial balance. अब ये चीज़ तो बच्चों मैं आपको समझा चुका हूं कि अगर वो वन साइडेड एरर तो जिस अकाउंट के अंदर गलती है उस अकाउंट के अंदर घुस के आपको उस एरर को क्या करना पड़ता है, रेक्टिफाई करना पड़ता है। लेकिन बच्चों एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि पहले मैं पे आपको समझाना पड़ेगा कि एरर्स को रेक्टिफाई किस तरीके से किया जाता है। आपको पहले यहाँ पे मेरे साथ समझना पड़ेगा कि एरर्स को किस तरीके से रेक्टिफाई किया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूँ, ध्यान से समझिएगा। अगर बच्चों कोई एक ट्रांजैक्शन है, अगर आपका एक ट्रांजैक्शन है और आप उसको भाई उसमें कोई एक अकाउंट है, आप उसको डेबिट करना ही भूल गए, आपका कोई एक पर्टिकुलर अकाउंट है जिसको आप डेबिट करना भूल गए, तो भैया आपको उसको डेबिट करना पड़ेगा, आपको उसको डेबिट करना पड़ेगा। एरर ऑफ ओमिशन बताया था ना मैंने आप लोगों को, पार्शियल ओमिशन, वही है बच्चों। तो अगर मेरा कोई अकाउंट डेबिट होना चाहिए था लेकिन मैं उसको डेबिट करना भूल गया तो मुझे उसको डेबिट करना पड़ेगा। आ रही बात समझ में? अब आते हैं बच्चों हम लोग कि अगर कोई मेरा, अगर कोई मेरा अकाउंट है जिसे मुझे डेबिट करना है लेकिन मैंने उसको ज़्यादा से डेबिट कर दिया है, लेकिन मैंने उसको ज़्यादा से डेबिट कर दिया है, तो बच्चों रेक्टिफाई करने के लिए अब मुझे उसको क्रेडिट करना पड़ेगा। आ रही बात समझ में? अगर हमने किसी अकाउंट को डेबिट करना था, हमने डेबिट किया है लेकिन ज़्यादा से डेबिट कर दिया, जैसे भाई मुझे राम को डेबिट करना चाहिए था वन थाउजेंड से और मैंने उसको डेबिट कर दिया कितने से, फिफ्टीन हंड्रेड से, कितने से ज़्यादा डेबिट कर दिया है सर, फाइव हंड्रेड से ज़्यादा डेबिट कर दिया है, तो रेक्टिफाई करने के लिए उसको फाइव हंड्रेड से क्रेडिट करना पड़ेगा। आ रही बात समझ में? अब हम देखेंगे <clears throat> कि अगर कोई पर्टिकुलर अकाउंट है जिसको मुझे डेबिट ही करना था, लेकिन भाई मैंने उसको कम डेबिट कर दिया है, मैंने उसको क्या कर दिया है, कम डेबिट कर दिया है, तो भाई इसका ट्रीटमेंट ये है कि मुझे उसको और डेबिट करना पड़ेगा, और डेबिट करना पड़ेगा, ठीक। और लास्ट होता है बच्चों कि अगर मुझे किसी को करना तो डेबिट था, करना तो क्या था डेबिट, लेकिन भाई मैंने उसको गलती से क्या कर दिया है, क्रेडिट। मुझे उस अकाउंट को करना तो क्या चाहिए था, डेबिट करना चाहिए था, लेकिन गलती से मैंने उसको क्या कर दिया है, क्रेडिट। अब बच्चों मुझे उसको डबल अमाउंट से, अब मुझे उसे डबल अमाउंट से डेबिट करना पड़ेगा। तो आप बिल्कुल टेंशन मत लो, ये बहुत डिटेल में मैं आपको समझाने वाला हूँ। इसको अपोजिट करके देख लेते हैं हम लोग। अब इसका अपोजिट करके देख लेते हैं। चलो आप लोग अब ट्राई करके देखिए कि अगर मुझे किसी अकाउंट को क्रेडिट करना चाहिए था, अगर मुझे किसी अकाउंट को क्रेडिट करना चाहिए था और मैं उसे क्रेडिट करना भूल गया, तो ऑब्वियस सी बात है मुझे उसको क्रेडिट ही करना पड़ेगा, मुझे उसको क्रेडिट ही करना पड़ेगा। अगर कोई अकाउंट है जिसको मुझे क्रेडिट करना चाहिए था, लेकिन बच्चों मैंने उसको ना एक्सेस में क्रेडिट कर दिया है, मैंने उसको ज़्यादा से क्रेडिट कर दिया है। कोई एक अकाउंट है, सपोज सेल्स अकाउंट है, मुझे उसको क्रेडिट करना चाहिए था फाइव थाउजेंड से, मैंने उसको क्रेडिट कर दिया फिफ्टी थाउजेंड से। कितने से ज़्यादा क्रेडिट कर दिया सर? फोर्टी फाइव थाउजेंड से ज़्यादा क्रेडिट कर दिया है। तो रेक्टिफाई करने के लिए उसको क्या करना पड़ेगा सर? रेक्टिफाई करने के लिए उसको डेबिट करना पड़ेगा। इसके अलावा बच्चों और अगर हम लोग आगे देखें कि भाई मुझे किसी को ना क्रेडिट करना चाहिए था, लेकिन मैंने उसको कम क्रेडिट किया है, लेस किया है, मतलब लेस का मतलब यहाँ पे कम है, लेस का मतलब यहाँ पे कम है कि मैंने उसको कम क्रेडिट किया है, तो मुझे उसको और क्रेडिट करना पड़ेगा, मुझे उसको और क्रेडिट करना पड़ेगा। और बच्चों यहाँ पर अगर हम देखें लास्ट ऑप्शन जो होता है कि भाई मुझे उसको करना चाहिए तो था क्रेडिट, मुझे उसको करना चाहिए था क्रेडिट, गलती से वो मुझसे हो गया डेबिट, गलती से वो मुझसे हो गया डेबिट, तो भैया अब उसको रेक्टिफाई करने के लिए मुझे उसको डबल अमाउंट से क्रेडिट करना पड़ेगा। तो ये चीज़ आप लोग बच्चों नोट कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। एक बार इसको हम लोग वापस से रिवाइज करेंगे, एक बार हम इसको वापस से रिवाइज करेंगे, क्योंकि मैं आपको बता दूं बच्चों मेरा रेक्टिफिकेशन करने का तरीका ही यही है, तरीका ही यही है। अगर कोई अकाउंट डेबिट होना चाहिए था, हम उसको डेबिट करना भूल गए, तो आपको उसको और डेबिट करना पड़ेगा। अगर हमने किसी अकाउंट को ज़्यादा से डेबिट कर दिया है तो जितने ज़्यादा से आपने उसको डेबिट किया उतने से आपको उसको क्रेडिट करना पड़ेगा। अगर आपने कम से डेबिट किया है, अगर आपने कम से डेबिट किया है तो आपको उस अकाउंट को और डेबिट करना पड़ेगा। और अगर आपने डेबिट की जगह उस अकाउंट को क्रेडिट कर दिया है तो आपको उसको डबल अमाउंट से डेबिट करना पड़ेगा। अब यहाँ भी इसी तरीके से होगा कि अगर मुझे किसी अकाउंट को क्रेडिट करना चाहिए लेकिन मैं उसको क्रेडिट करना ही भूल गया तो मैं उसको क्रेडिट करूंगा। अगर किसी अकाउंट को मैंने ज़्यादा से क्रेडिट कर दिया है तो जितने ज़्यादा से हमने उसको क्रेडिट किया है उतने से हम उसको क्या कर देंगे, डेबिट कर देंगे। अगर मैंने किसी अकाउंट को कम क्रेडिट किया है तो मुझे उसको और क्रेडिट करना पड़ेगा। और अगर मैंने गलती से किसी अकाउंट को क्रेडिट की जगह डेबिट कर दिया है तो मुझे उसको डबल अमाउंट से क्रेडिट करना पड़ेगा। Is that clear? बहुत अच्छे से आगे बच्चों आप लोगों को समझ में आ गई बात समझ में। चलें आगे बच्चों, अब हमको यहाँ पर एक और अजम्पशन लेना है।
अब हमको यहाँ पर एक और अजम्पशन लेना है, वो अजम्पशन बच्चों मैं यहीं आपके सामने दिखाता हूँ। अब आपको क्या अजम्पशन लेना है कि हम ये मानकर चलते हैं, हम ये मानकर चलते हैं कि हमारा जो प्रॉपराइटर है, हमारा जो ओनर है, देखो आपके पास कितने मेथड्स होते हैं प्रेजेंटेशन के, दो। या तो आप क्या बनाते हैं, इधर देखो, चलो इधर देखो, या तो आप क्या बनाते हैं सर जर्नल, जर्नल से आप क्या बनाते हैं सर लेजर, उसके बाद लेजर से क्या बनता है सर ट्रायल बैलेंस, और ट्रायल बैलेंस से क्या बनता है सर फाइनल अकाउंट्स। इसका आपको पता है कि एक ऑल्टरनेटिव भी होता है हमारे पास, इसका एक ऑल्टरनेटिव भी होता है कि हम यहाँ पे जो है जर्नल का सब डिवीजन कर देंगे, हम यहाँ पे बनाएंगे सब्सिडरी बुक्स, फिर सब्सिडरी बुक्स से लेजर के अंदर क्या होगी पोस्टिंग, लेजर से फिर हम कहाँ चले जाएंगे ट्रायल बैलेंस में, और ट्रायल बैलेंस से फिर हम कहाँ चले जाएंगे सर फाइनल अकाउंट्स में। बहुत गजब की बात बता रहा हूँ, एक बार अगर समझ लिए तो rectification of errors जैसा चैप्टर आपको चिंटू लगने लग जाएगा, आपको लगेगा कि अरे यार सर ये पढ़ा रहे हैं हमको, इसमें तो बड़ा मजा आ रहा है। क्यों? क्योंकि हमारे लिए बहुत ईजी होते जा रहा है। तो भाई हमारे पास जो है ट्रांजेक्शन्स को रिकॉर्ड करने के और उनको फाइनल अकाउंट्स तक लेके जाने के दो रास्ते होते हैं, या तो मैं जर्नल बनाऊंगा, जर्नल से लेजर बनाऊंगा, लेजर से ट्रायल बैलेंस, फिर फाइनल अकाउंट्स, या फिर बच्चों उसका एक ऑल्टरनेटिव भी होता है कि हम अपने जर्नल का सब डिवीजन कर लेते हैं। आपको याद होगा बच्चों, मैंने आपको जो है सब्सिडरी बुक्स पढ़ाया था, सब डिवीजन ऑफ जर्नल पढ़ाया था, और मैंने आपको बताया था कि भाई देखो ये जर्नल से लेजर वाला ना बहुत कम चलता है, ये जर्नल से लेजर वाला बहुत कम चलता है, ज़्यादातर क्या चलता है सब्सिडरी बुक। उसके पीछे रीज़न होते हैं कि हमारे अगर बिजनेस में न्यूमरस ट्रांजैक्शंस हैं तो उन न्यूमरस ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करने के लिए बार बार जर्नल एंट्री बनाओगे, फिर उसके बाद उसकी पोस्टिंग करोगे, तो ये काफ़ी टाइम टेकिंग और टाइम कंज्यूमिंग हो जाता है। तो इससे बचने के लिए अकाउंटेंट्स ने क्या किया, उन्होंने जर्नल का सब डिवीजन कर दिया और उन्होंने आपसे बोला कि ऐसे ट्रांजेक्शन जो कि अपने आप में रिपीटेटिव इन नेचर के होते हैं, ऐसे ट्रांजेक्शन जो कि अपने आप में रिपीटेटिव इन नेचर के होते हैं, उनकी आप एक स्पेशल बुक बना लो और बाकी सारे अदर ट्रांजेक्शन्स कहाँ लेके चले जाना, जर्नल प्रॉपर में लेके चले जाना। Is that clear? Is that clear? तो बच्चों अगर मैं सब्सिडरी बुक्स की बात करूं तो सबसे पहले मेरे पास कौन सी बुक होती है सर? सब्सिडरी बुक में सबसे पहले आपके पास होती है कैश बुक होती है। सबसे पहले हम कौन सी ले लेते हैं, चलो कैश बुक ले लेते हैं। कहीं और जगह मिल जाती तो मज़ा आ जाता, चलो यहीं बनानी पड़ेगी जगह तो अब। सर सबसे पहले हमारे पास होती है कैश बुक, और कैश बुक की खासियत होती है कि इसके अंदर कैश और बैंक आपके दोनों ही ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड हो जाते हैं। सर इसके बाद हमारे पास होती है परचेज बुक, अब देखना बहुत गजब की चीज़ें बताने वाला हूँ बच्चों। एक हमारे पास होती है परचेज बुक्स, जिसके अंदर आता है क्रेडिट परचेज ऑफ गुड्स। अब मेरा सवाल आपसे यह है कि क्या हम गुड्स सिर्फ क्रेडिट में ही परचेज करते हैं, कैश में नहीं खरीदते क्या? क्या हम गुड्स जो होते हैं वो क्रेडिट में ही खरीदते हैं, कैश में नहीं खरीदते हैं क्या? ध्यान से देखो, अगर आप गुड्स खरीद रहे हो क्रेडिट में तो एक उसका रिकॉर्ड जो परचेज वाला इफेक्ट है वो कहाँ रिकॉर्ड हो जाएगा, परचेज बुक में, और जिस सप्लायर से आपने वो गुड्स खरीदे उसके अंदर पोस्टिंग हो जाएगी। हो गया दोनों रिकॉर्ड बराबर। अगर आप गुड्स खरीद रहे हैं बच्चों यहाँ पर कैश में, तो उसका एक इफेक्ट कहाँ रिकॉर्ड हो जाता है, कैश बुक में, और दूसरा उसके लिए आपने एक परचेज अकाउंट मेंटेन करके रखा होगा, वहाँ पे वो कैश परचेज रिकॉर्ड हो जाएगा। तो इस लेवल का नॉलेज होना चाहिए भाई, पहले ही बता दूँ मैं आप लोगों को। परचेज बुक के बाद हमारे पास आ जाती है भाई सेल्स बुक, और आप लोगों को बहुत अच्छे से पता है क्यों बनाई जाती है sir, credit sale of goods. इसके बाद सर हमारे पास होता है परचेज रिटर्न, और इसके बाद होता है सर हमारे पास सेल्स रिटर्न बुक। अब होते तो दो और हैं, बिल्स रिसीवेबल और बिल्स पेबल भी, लेकिन वो फिलहाल अब आपके syllabus में नहीं है, तो आप मान के चलेंगे इतनी आपकी क्या होती हैं सर, इतनी हमारी होती हैं सब्सिडरी बुक्स, इतनी हमारी होती हैं सब्सिडरी बुक्स। और हमको यहाँ अजम्पशन लेके चलना पड़ता है तो ही बच्चों आपको rectification समझ में आएगा कि हम जर्नल से लेजर, लेजर से ट्रायल बैलेंस पे नहीं जाते हैं। हम कैसे जाते हैं, हम सब्सिडरी बुक्स मेंटेन करते हैं और सब्सिडरी बुक्स से मेंटेन करने के बाद हम उस सारे के सारे ट्रांजेक्शन्स को, उसका जो अगला इफेक्ट होता है वो लेजर में लेके जाते हैं और फिर ट्रायल बैलेंस में। तो ये डिफरेंस बच्चों आपको समझ में आ गया होगा। अब मेरी बहुत बहुत ध्यान समझना, आपको सबसे पहले ये आइडेंटिफाई करना है सर इसके अलावा जर्नल प्रॉपर भी तो होता है। हाँ भाई, ये सारे ट्रांजेक्शन जब यहाँ रिकॉर्ड नहीं होते हैं, मतलब जो ट्रांजेक्शन यहाँ रिकॉर्ड नहीं होते हैं वो कहाँ चले जाते हैं, जर्नल प्रॉपर में चले जाते हैं। अभी एकदम क्लियर है। अब मेरी बात ध्यान से समझना, सबसे पहले आपको आइडेंटिफाई करना है, सबसे पहले आपको आइडेंटिफाई करना है कि वो जो ट्रांजैक्शन आपके सामने गिवन है या फिर जो एरर आपके सामने गिवन है, क्या वो सब्सिडरी बुक से रिलेटेड ट्रांजैक्शन है। आपको यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले आपको आइडेंटिफाई करना है कि जो ट्रांजैक्शन आपके सामने गिवन है वो ट्रांजैक्शन क्या सब्सिडरी बुक से रिलेटेड है। हाँ जी सर, वो सब्सिडरी बुक से रिलेटेड है। और बच्चों अगर सब्सिडरी बुक से रिलेटेड है, अगर सब्सिडरी बुक से रिलेटेड है, रुकिएगा एक मिनट, अगर सब्सिडरी बुक से रिलेटेड है और अगर वहां पर आपसे बोला जा रहा है रिकॉर्डिंग, रिकॉर्डिंग करते वक्त गलती हुई है, ठीक है, एंटर करते वक्त गलती हुई है, रिकॉर्डिंग या एंटर करते वक्त गलती हुई है तो भाई समझ जाना कि ये टू साइडेड एरर है, रीज़न अभी आपको बता रहा हूँ। तो समझ जाना ये टू साइडेड एरर है, रीज़न अभी आपको बता रहा हूँ, क्योंकि अगर आपने सब्सिडरी बुक में रिकॉर्ड ही गलत किया है, अगर आपने सब्सिडरी बुक में रिकॉर्ड ही गलत किया है तो आप उसके कंसर्न अकाउंट के अंदर पोस्टिंग भी गलत ही करेंगे। आ रही है बात आपको समझ में? एक हज़ार का परचेज था क्रेडिट पे राम से, तो परचेज बुक में एक हज़ार जाना चाहिए था, लेकिन आपने हंड्रेड रुपीज़ लिख दिया राम का। तो ऑब्वियस सी बात है कि जब राम के अकाउंट के अंदर पोस्टिंग होगी बाय परचेजेस, तो वहां पे हंड्रेड रुपीज़ जाएगा, जाना चाहिए था वन थाउजेंड। तो अगर हम सब्सिडरी बुक में रिकॉर्ड ही गलत करते हैं तो फिर हम इनके कंसर्न अकाउंट में पोस्टिंग भी गलत करते हैं। इसलिए अगर ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड ही गलत हुआ है तो वो टू साइडेड एरर है, तो वो टू साइडेड एरर है। और अगर आपने रिकॉर्ड तो सही किया है, आपने रिकॉर्ड तो सही किया है, लिखा है पोस्टिंग डेबिटेड या क्रेडिटेड, तो बच्चों समझ जाना कि ये वन साइडेड एरर है। कौन सा है ये सर? ये है वन साइडेड एरर, एकदम क्लियर। तो जो यहां है जो मैंने आप लोगों को पूरे के पूरे बेसिक समझा दिए, लेकिन मैं आपसे क्या कहना चाहता हूं, एक बार प्लीज, एक बार मेरी रिक्वेस्ट पे एक बार इनको आप फिर से समझ लीजिए तो आप लोगों के लिए बहुत बेहतर होगा, क्योंकि इसके बाद मैं सीधे न्यूमेरिकल्स क्वेश्चन स्टार्ट कर दूंगा और फिर मैं बार बार आपको ये बेसिक्स नहीं बता पाऊंगा, बार बार आपको बेसिक्स नहीं बता पाऊंगा, लेकिन हाँ कनेक्शन जरूर बैठा दूंगा। देखो इस रीजन से हम लोगों ने इसको ऐसे किया है। तो मैंने आपको सबसे पहले क्या बताया कि भाई ओवरऑल हमारे पास rectification of errors की कितनी स्टेजेस होती हैं सर? टोटल स्टेजेस होती हैं थ्री। और मैं आपको बता दूं, अगर आप स्टेजेस को आइडेंटिफाई नहीं कर पाएंगे आप रेक्टिफिकेशन नहीं कर पाएंगे। तो स्टेजेस मेरे पास टोटल है थ्री। नंबर वन सबसे पहले मेरे पास आता है before preparation of trial balance. बहुत ध्यान से समझिएगा, बहुत ध्यान से समझिएगा। अभी तक आपने जो कुछ भी सीखा ना Accountancy सब लगा दो यहां पर बच्चों एक ही बार में। Before preparation of trial balance sir या तो बनता है जर्नल, जर्नल से लेजर और लेजर से बनता है ट्रायल बैलेंस, या फिर ऑल्टरनेटिव प्रेजेंटेशन क्या होता है कि हम सब्सिडरी बुक्स बना लेते हैं, वहां से बनाते हैं हम लोग लेजर और लेजर से बनाते हैं ट्रायल बैलेंस। लेकिन अगर ट्रायल बैलेंस नहीं बनाए, इसका मतलब हमारे पास जितने भी अकाउंट हैं वो सारे के सारे अकाउंट <clears throat> एक्सक्यूज मी, वो सारे के सारे अकाउंट ओपन है। मतलब अभी आपने उनकी बैलेंसिंग नहीं करी। अरे बैलेंसिंग करते हैं ना मंथ के एंड में, जो साइड हायर होता है फिर जो साइड छोटा होता है उससे डिफरेंस निकाल के जिस तरफ शॉर्टेज होती है उस तरफ लिख देते हैं। याद आ रहा है बैलेंसिंग करना कहते हैं। इसका मतलब अभी अकाउंट के अंदर बैलेंसिंग नहीं हुई है। अब आपने ये देखना है कि वो वन साइडेड एरर है कि टू साइडेड एरर है। अगर वो वन साइडेड एरर है तो जिस अकाउंट में गलती है उस अकाउंट के अंदर घुस के आपको एक स्टेटमेंट पास करना पड़ता है। कैसे स्टेटमेंट पास करना पड़ता है वो भी बच्चों मैंने आपको यहां सिखाने की कोशिश करी थी, अगर आपको याद होगा तो। मैंने आपको यहां सिखाने की कोशिश करी थी, अगर आपको याद होगा वो, कि अगर ज़्यादा से डेबिट है, ज़्यादा से डेबिट है, सॉरी सबसे पहले तो हमारा हम डेबिट करना ही भूल गए तो डेबिट कर दीजिए, ज़्यादा से डेबिट है तो क्रेडिट कर दीजिए, कम से डेबिट है तो और डेबिट कर दीजिए, डेबिट को क्रेडिट कर दिया, डबल से डेबिट कर दीजिए, आ रहा है। तो इस तरीके का आपको बच्चों यहाँ पे स्टेटमेंट पास करना पड़ता है अगर वो वन साइडेड एरर है तो। और वन साइडेड कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, टू साइडेड कैसे करते हैं वो भी बता चुका हूँ।
अगर वो टू साइडेड एरर है तो भाई जनरल एंट्री पास कर दो। जैसे ही आप जनरल एंट्री पास करेंगे, दो यहाँ पे अकाउंट ओपन होंगे और दोनों अपने अपने रिस्पेक्टिव अकाउंट के अंदर इनकी पोस्टिंग होगी, जिससे वो अकाउंट अपने आप में रेक्टिफाई हो जाएगा। ध्यान से सुनो, वन साइडेड एरर है उस अकाउंट के अंदर घुस के रेक्टिफाई कर दो, और टू साइडेड एरर है एंट्री पास कर दो, फिर पोस्टिंग होगी, पोस्टिंग से फिर वो अकाउंट रेक्टिफाई हो जाएंगे। सेकंड स्टेज होती है हमारी after preparation of trial balance, मतलब आपका ट्रायल बैलेंस तैयार हो चुका है। अब फाइनल अकाउंट जो है ना आपके प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट और बैलेंस शीट, ये बनना बाकी है। अब यहां पर अगर वन साइडेड एरर है तो आपने एक जर्नल एंट्री पास करनी पड़ेगी सस्पेंस अकाउंट के साथ, वो मैं आपको बताऊंगा कैसे करते हैं। और अगर टू साइडेड एरर है तो आपको बच्चों यहाँ पे जर्नल एंट्री बनानी पड़ेगी जिसमें सस्पेंस अकाउंट आ भी सकता है और नहीं भी आ सकता है। तीसरा होता है after preparation of trial balance, तो सर ये तो हमारे syllabus में होता ही नहीं है, तो ये हम लोग नहीं पढ़ने वाले हैं। इसके बाद कैसे डेबिट और क्रेडिट करना है ये भी मैंने आपको बता दिया। सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट बच्चों यही है, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट यही है कि हम यहां पर मान के चलेंगे, हम यहां पर मान के चलेंगे कि भाई हम जर्नल से लेजर और लेजर से ट्रायल बैलेंस नहीं बनाते हैं, हम सब डिवीजन ऑफ जर्नल यूज करते हैं, हम सब्सिडरी बुक्स यूज करते हैं। ये मानकर चलना पड़ेगा बच्चों, तभी सीख पाओगे rectification of error. और एक्चुअल में भी ऐसा ही होता है, एक्चुअल में भी ऐसा ही होता है। मैंने आपको सब्सिडरी बुक्स जब पढ़ाई थी मैंने आपको बताया था न्यूमरस ट्रांजैक्शंस होते हैं भैया, कितनी जर्नल एंट्री बनाएंगे, कितनी बार उनकी पोस्टिंग करेंगे। इससे ज्यादा बेटर कि ऐसे ट्रांजैक्शंस जो कि अपने आप में रिपीटेटिव इन नेचर होते हैं उनकी स्पेशल बुक बना लेते हैं। And if you are maintaining subsidiary books then there is no need to pass journal entry. तो हमारे जर्नल एंट्री वाला काम जो है वो बच जाता है। तो अज्यूम करके चलना है कि भाई यहाँ पे सब डिवीजन ऑफ, यहाँ पर सब डिवीजन ऑफ जर्नल चलता है। ये रही आपकी सब्सिडरी बुक्स। बड़ा सिंपल सा फंडा है, आप ट्रांजेक्शन को रीड करिए, आप ट्रांजैक्शन को रीड करिए। रीड करने के बाद आप ये आइडेंटिफाई करिए क्या वो सब्सिडरी बुक से रिलेटेड ट्रांजैक्शन है। इफ यस, इफ यस तो आपको ये देखना है कि वहां पे लिखा क्या है, रिकॉर्डिंग गलत हुई है या एंटर गलत हुआ है। अगर रिकॉर्ड ही गलत हुआ है सब्सिडरी बुक में तो इनके कंसर्न अकाउंट के अंदर पोस्टिंग भी गलत हो जाएगी, टू साइडेड एरर बन जाएगा, टू साइडेड एरर बन जाएगा। लेकिन रिकॉर्ड तो सही हुआ है, अब वहां से कंसर्न अकाउंट के अंदर पोस्टिंग करते वक्त अगर हमसे गलती हो जाती है, डेबिटेड क्रेडिटेड इस तरीके के टर्म्स यूज करेंगे, समझ जाना वन साइडेड एरर है। एकदम क्लियर है बच्चों। तो चलते हैं अब फटाफट बच्चों, यहां पर हम लोग एक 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 करके सारे के सारे क्वेश्चंस जो है उसमें डील करेंगे। देखो एक चीज मैं आपको बता दूं, मैं आऊं और ऐसा आपको बता दूं कि पंद्रह मिनट के अंदर rectification of errors खत्म हो जाएगा, ऐसा कुछ पॉसिबल नहीं है, ऐसा कुछ पॉसिबल ही नहीं है। हमने कॉन्सेप्ट समझा। अब Accountancy ना प्रैक्टिस का भूखा है, Accountancy जो होता है वो प्रैक्टिस का भूखा होता है। यहाँ देखिए बच्चों, आपको ऐसा कोई सा भी कॉन्सेप्ट नहीं होगा जो मैं आपको यहाँ पे बताने वाला नहीं हूँ। अगर आप इस लेवल पे प्रैक्टिस करेंगे, मैं आपको बता रहा हूँ, आपको कहीं से कुछ और पढ़ने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। और सबसे अच्छी बात, हम बिल्कुल कॉन्सेप्चुअल स्टडी करते हैं, कोई शॉर्टकट नहीं, कोई rectification नहीं। ऐसे लोग जो सोच रहे हैं दस मिनट में rectification of errors हो जाएगा, बिल्कुल मत देखना मेरे वीडियो, बिल्कुल मत देखना। यहाँ देखेंगे बच्चों अपन लोग, <clears throat> यहाँ समझेंगे क्या कह रहे हैं हमसे। पहला क्वेश्चन आप लोगों के लिए लेकर आ गए हो, बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा आपको, ये भी सिखाऊंगा कि हम लोग किस तरीके से एरर्स को रेक्टिफाई करते हैं, क्या सोचते हैं, वो सोच मैं आपके अंदर लेकर आऊंगा।
यहाँ कह रहे हैं <clears throat> how will be the following errors rectified in the books of Gurman if suspense account does not exist. सबसे पहली बात तो इसका मतलब क्या है मैं आपको बता दूं, सस्पेंस अकाउंट कब खुलता है? सर सस्पेंस अकाउंट खुलता है after preparation of trial balance में। सस्पेंस अकाउंट बताया था ना मैंने आपको, सस्पेंस अकाउंट कब ओपन होता है? सर सस्पेंस अकाउंट ओपन होता है after preparation of trial balance में। लेकिन ये आपसे कह रहे हैं कि suspense account does not exist, इसका मतलब स्टेज कौन सी है? सर यहाँ पे जो स्टेज है ना वो स्टेज है sir before preparation of final accounts, sorry before preparation of trial balance. ये जो आपकी स्टेज है ना सर, ये स्टेज कौन सी है? Before preparation of trial balance, before preparation of trial balance. Clear है बच्चों? Before preparation of trial balance, ये आपकी स्टेज है। अब अगर ये वन साइडेड एरर होगा अकाउंट में घुस के रेक्टिफाई करूंगा, और अगर ये टू साइडेड एरर होगा तो मैं जर्नल एंट्री पास करके रेक्टिफाई करूंगा। एकदम क्लियर हो गया। <clears throat> अभी समझते इधर पे क्या हो रहा है। सबसे पहले ट्रांजेक्शन में हम जो हमसे यहाँ पे बोला जा रहा है purchase book is under casted by 5000। एक चीज मैं आपको और बता दूं, एक चीज की यहाँ पे आप लोगों को और जरूरत पड़ेगी, एक चीज की यहाँ पे आप लोगों को और जरूरत पड़ेगी, आपको ना मॉडर्न रूल्स आने चाहिए। जैसे कि मैं आपको बताऊं बच्चों, कुछ नहीं करना है, आपका जो ट्रायल बैलेंस बनाने का नियम होता है ना वो आपने पता होना चाहिए। एसेट का कौन सा बैलेंस होता है डेबिट, कैपिटल का हमेशा कौन सा बैलेंस होता है क्रेडिट, लाइबिलिटीज का कौन सा बैलेंस होता है क्रेडिट, एक्सपेंसेस और लॉसेस का कौन सा डेबिट होता बैलेंस होता है बच्चों से डेबिट, और इनकम और गेन्स का कौन सा बैलेंस होता है सर ये होता है क्रेडिट। इतनी चीज़ याद रखनी है, नहीं तो rectification में तकलीफ जाएगी। और ये बहुत बच्चों वाली चीज़ है, आप लोग बहुत पहले से पढ़ते चले आ रहे हैं, ठीक है ना। यहाँ आओ, यहाँ आओ, देखते हैं क्या कह रहा है सर। ये कह रहा है purchase book is under casted by rupees five thousand. हमारी जो परचेज बुक है ना उसको आपने अंडर कास्ट कर दिया। बिल्कुल कॉन्सेप्चुअली समझाऊंगा। आप सभी ने बच्चों कभी ना कभी परचेज बुक बनाई होगी, कुछ इस तरीके से बच्चों हमारी यहाँ पे परचेज बुक होती है। If I am right, if I am right. अब आप यहाँ पे क्या करते हैं, यहाँ पे आप डिटेलिंग करते हैं, यहाँ पे ना वेंडर्स के नाम लिखते हैं कि हमने एक्स वाई जेड से फला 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 गुड्स खरीदा, हमने ए बी सी लिमिटेड से फला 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 गुड्स खरीदा, हमने यहाँ पर <clears throat> X Y Z A B C से फला फला गुड्स खरीदा। अब हो क्या रहा है बच्चों कि यहाँ इनके बैलेंसेस लिखे होते हैं, यहाँ इनके बैलेंसेस लिखे होते हैं। अब मैं आपको ये भी प्रूफ करके दिखा दूंगा कि अगर यहाँ पर अंडर कास्टिंग में गलती हुई तो सबसे पहली बात तो ये वन साइडेड एरर है। क्यों वन साइडेड एरर है? यहाँ जो कुछ भी वैल्यू आपने लिखी होगी, से आपने यहाँ पे लिखा होगा वन थाउजेंड, तो आपने भैया एक्स वाई जेड के अकाउंट में वन थाउजेंड से ही पोस्टिंग करी होगी। यहाँ पे सपोज बच्चों आपने गुड्स खरीदे होंगे फाइव हंड्रेड के, तो ए बी सी लिमिटेड में भी आपने फाइव हंड्रेड की पोस्टिंग करी होगी। लेकिन जब आप इसका टोटल करते हैं तो यहाँ पे बच्चों फिफ्टीन हंड्रेड की जगह आपने फिफ्टी वन हंड्रेड का टोटल कर दिया।
अब ये जो टोटल होता है ना बच्चों, ये जाता है हमारे परचेज अकाउंट में। ये कहाँ जाता है? हमारे परचेज अकाउंट में, जहाँ पर जहाँ पर आपकी कैश परचेज भी रिकॉर्ड हो रही होती है। तो आप देखेंगे देखेंगे हुआ क्या कि यहाँ पे जब ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड किए गए तो वो सही रिकॉर्ड हुए, तो पोस्टिंग भी सही हुई, लेकिन टोटल करते वक्त हमसे गलती हो गई। तो गलती सिर्फ और सिर्फ किसके अंदर है? परचेज अकाउंट के अंदर है। गलती सिर्फ और सिर्फ किसके अंदर है? परचेज अकाउंट के अंदर है। तो बन गया ना ये वन साइडेड एरर। अब आप मुझे बताइए कि परचेज का कौन सा बैलेंस होता है? सर परचेज का बैलेंस होता है डेबिट। आपने उसको कम से डेबिट किया कि ज़्यादा से? सर हमने अंडरकास्ट किया है, मतलब उससे कम से डेबिट किया तो हमको उसको और डेबिट करना पड़ेगा। क्या है इसका सॉल्यूशन? अगर हमने कम से डेबिट किया है तो हमको इसको और से डेबिट करना पड़ेगा। अब मैं आपको यह बता दूँ कि प्रैक्टिकली ये कैसे होता है, हमको ये कैसे करना होता है। प्रैक्टिकली बच्चों ये ऐसे होता है कि आप ना एक परचेज अकाउंट मेंटेन करके रखे होंगे, इस तरीके से उसका अकाउंट आपने बना के रखा होगा। आपने एक <clears throat> ये लीजिए और ले लो भाई, डिटेल में ले लो बिल्कुल यार, बस एक ही बार बताऊँगा ये चीज। इस तरीके से आपने परचेज अकाउंट मेंटेन करके रखा होगा। अब हुआ क्या कि जो परचेज बुक का टोटल था वो अंडरकास्ट हो गया। अगर अंडरकास्ट हुआ तो वहीं से बैलेंस कम आया, वहाँ से बैलेंस कम आया तो कहाँ जाता वो? सर वो जाता डेबिट साइड में, वो जाता है डेबिट साइड में, ठीक है। इस तरीके से कुछ आप लोग लिखते हैं वहां पे to sundries as per purchase book, as per purchase book. अब अंडरकास्ट कर दिया मतलब आपने यहाँ पे कम रिकॉर्ड किया है, आपने बच्चों यहाँ पे कम रिकॉर्ड किया। अब आप मुझे बताओ कि अगर आपने कम रिकॉर्ड किया तो आप क्या करेंगे? सर और रिकॉर्ड कर देंगे। आगे बात समझ, तो आप जाएँगे इस तरीके की परचेज अकाउंट में और यहाँ पर लिख कर आएँगे to under casting of purchase book, to under casting of purchase book. अब कितने से अंडरकास्ट था? 5000 से, तो आपको यहाँ पे लिखना पड़ता है 5000। इस तरीके से प्रैक्टिकली काम करता है, इस तरीके से एक्चुअल में काम करता है। लेकिन हमको ये सब नहीं करना है, हमको कोई अकाउंट नहीं बनाना है, किसी अकाउंट के अंदर घुस के स्टेटमेंट पास नहीं करना है, हमें सिर्फ डायरेक्ट स्टेटमेंट पास करने होते हैं। हमें सिर्फ क्या करने होते हैं? डायरेक्ट स्टेटमेंट पास करने होते हैं। तो मेरे ख्याल से आपको मेरा बात समझ में आ गया होगा मैं क्या कहना चाह रहा हूँ यहाँ पर। तो इस तरीके से ये प्रैक्टिकली काम करता है, लेकिन हमको ये सब नहीं करना है। हमको क्या करना है, मैं आपको रेक्टिफाई करना सिखाता हूँ। वापस से चलेंगे ट्रांजेक्शन की तरफ। यहाँ हमसे बोला जा रहा है purchase book is under casted by rupees five thousand. Purchase book, purchase हमारे लिए क्या होता है सर? एक्सपेंस। परचेज हमारे लिए क्या होता है? एक्सपेंस। कौन सा बैलेंस होता है? डेबिट। कम से डेबिट किया कि ज़्यादा से? सर कम से डेबिट किया तो और डेबिट करेंगे। डेबिट करने के लिए डेबिट साइड में क्या लगाना पड़ता है? टू। तो यहां पर आ जाएगा, यहां पर आ जाएगा to under casting of purchase book.
rupees five thousand. आपने बस इतना लिखना है, आपने बस इतना लिखना है जिसमें मान के चलेंगे कि परचेज अकाउंट के अंदर ये स्टेटमेंट पहुंच गया होगा। एकदम क्लियर तरीका देखा आपने, आराम से चलेंगे। बहुत कॉम्प्लेक्स चैप्टर माना जाता है, मुझे तो नहीं लगता। अच्छे से सीख जाओगे तो एक चीज़ बता दूं, अकाउंट्स के कॉन्सेप्ट जरूर क्लियर हो जाएंगे। परचेज बुक को अंडर क्लास किया है, परचेज हमारे लिए क्या होता है सर? एक्सपेंस। कौन सा बैलेंस होता है सर? डेबिट। कम से डेबिट किया कि ज़्यादा से? सर कम से, तो और डेबिट कर दो, सिखा चुका हूँ आपको ये वाली बात। तो डेबिट करने के लिए टू लगा दिया, तो इनको टू से मतलब होगा, बाय से मतलब होगा, टू जो डेबिट साइड में लिखते हैं, बाय जो क्रेडिट साइड में लिखते हैं, और अमाउंट, बस इनसे मतलब होता है। स्टेटमेंट में ज़्यादा ध्यान नहीं देता आपका एग्जामिनर। अगला देखेंगे, अगला देखेंगे। अगले में हमसे बोला जा रहा है, अगले में हमसे बोला जा रहा है 2500 written off as depreciation on machinery is not debited, is not debited, is not debited, is not debited, is not debited. तो डेबिटेड लिखा रहता है तो कौन सा एरर है? वन साइडेड एरर है। सर और एक्सप्लेन करो ना सर, मजा आ रहा है कि नहीं? बिल्कुल आएगा मजा भाई इस चैप्टर में। तो यहां मतलब ये निकल कर आ रहा है कि हमने 2500 रुपीस का डेप्रीशिएशन लगाया मशीनरी पे, मशीनरी के अंदर तो पोस्टिंग हो गई लेकिन डेप्रीशिएशन के अंदर पोस्टिंग करना भूल गए। कैसे? यहां देखो 2500 return of as depreciation on machinery is not debited to depreciation account. आ रहा है ना समझ में? ऐसा थोड़ी नहीं बोल रहा है कि मशीनरी को भी हमने यहां पर क्रेडिट नहीं किया। ये आपसे क्या कह रहे हैं, डेप्रीशिएशन को डेबिट होना था, हमने डेप्रीशिएशन को डेबिट नहीं किया। आ रही बात समझ में? तो डेप्रीशिएशन हमारे लिए क्या है? एक्सपेंस। एक्सपेंस का कौन सा बैलेंस होता है? डेबिट। डेबिट किया नहीं किया तो डेबिट कर दो। तो यहां आ जाएगा हमारे पास सिर्फ वन साइडेड एरर है। डेप्रीशिएशन के अकाउंट के अंदर घुस के स्टेटमेंट लिख कर आऊंगा, लेकिन हमको सिर्फ यहां स्टेटमेंट लिखना है, to omission, to omission of posting. हम पोस्टिंग करना ही भूल गए 2500 से। अब देखो बच्चों यहां से कितना इजी होते जाएगा। अगला देखिए, stationery of rupees 750 posted twice to the stationery account. आ रही बात सुन में? पोस्टेड लिखा है, कौन सा एरर है जल्दी बता दो। पोस्टेड लिखा है, कौन सा एरर जल्दी बता दो। सर ये वन साइडेड एरर है क्योंकि सर आपने हमको सिखा दिया है अगर रिकॉर्डिंग और एंटर्ड लिखा रहता है तो वो टू साइडेड एरर है क्योंकि रिकॉर्ड ही गलत होगा तो पोस्टिंग भी गलत होगी। लेकिन सर अगर पोस्टेड लिखा है, डेबिटेड लिखा है, क्रेडिटेड लिखा है तो वो वन साइडेड एरर होते हैं क्योंकि अगर हम पोस्टिंग करते वक्त गलती कर रहे हैं मतलब रिकॉर्ड सही किया था, पोस्टिंग गलत हो रही है। अगर हम क्रेडिटेड डेबिटेड करते वक्त गलती कर रहे हैं मतलब रिकॉर्ड सही किया था, पोस्टिंग करते वक्त गलती हो रही है। तो जैसे ही बच्चों बस ये ध्यान देना है, रिकॉर्डेड एंटर्ड लिखा है, टू साइडेड एरर है। अगर ये यहां पर पोस्टेड डेबिटेड क्रेडिटेड लिखा है, वन साइडेड एरर है, ये वन साइडेड एरर है। अब स्टेशनरी हमारे लिए क्या होता है सर? एक्सपेंस। कौन सा बैलेंस होता है सर? डेबिट। कितने से जाना चाहिए था? 750 से। आपने कितने से डाल दिया सर? दो बार 750 750 लिख दिया, मतलब आपने यहाँ पे उसको ज्यादा से डेबिट कर दिया है। अब मुझे खुद ही बता दो जल्दी से कि अगर ज्यादा से डेबिट कर दिया है तो रेक्टिफाई करने के लिए क्या करना पड़ेगा सर? क्रेडिट करना पड़ेगा। और क्रेडिट करने के लिए हमको क्या लगाना पड़ता है? बाय।
क्रेडिट करने के लिए हमको क्या लगाना पड़ता है? By, by wrong double posting. हमने गलती से डेबिट साइड में ज़्यादा लिख दिया, रेक्टिफाई करने के लिए क्रेडिट कर देंगे। आ रही बात सुन में? मतलब ये कुछ इस तरीके से मैं आपको बताऊं कि ये आपका स्टेशनरी अकाउंट था, तो यहाँ पर आपका टू कैश या उधार में अगर आपने ख़रीदा है तो टू वेंडर आना चाहिए था 750, ये सही है, लेकिन आपने गलती से यहाँ डाल दिया बच्चों 1500, आपने गलती से डाल दिया यहाँ पे 1500। तो कैसे रेक्टिफाई करेंगे? आना कितना चाहिए था 750, आना कितना चाहिए था 750, तो हमने लेकिन लिख कितना दिया है, हमने लिख दिया है सर 1500। अब यहाँ पे 750 आना चाहिए, क्या करोगे सर? यहाँ से 750 उठा के यहाँ लिख देंगे, तो यहाँ पर भी 750 अगर क्रेडिट में चला जाएगा तो सर हमारे पास 750 ही बचेगा और आना भी 750 चाहिए था। इस लेवल का पढ़ाई करो तो बच्चों फिर बात बनती है, अदरवाइज़ 10 मिनट में ये हो जाएगा वो हो जाएगा, कुछ नहीं होने वाला। सक्सेस का कोई शॉर्टकट नहीं होता है, आपको मेहनत करनी ही पड़ेगी। अब आता हूँ मैं यहाँ पे, नेक्स्ट हमारे पास है credit sale of rupees one five one zero. हमने गुड्स बेचे हैं भैया, किसको बेचे हैं? हरी को। Correctly entered in the sales book. देखो यार, दो शब्दों ने पूरा खेल ही बना दिया है। Correctly entered in the sales book, मतलब एंटर तो सही हुआ है, रिकॉर्ड तो सही हुआ है, तो फिर गलती काहे में हुई होगी सर? पोस्टिंग में। और पोस्टिंग में जब भी गलती होती है तो सर वो ना होता है हमारे लिए वन साइडेड एरर। वो हमारे लिए क्या होता है? One sided error. तो credit sales of rupees one five one zero to Hari correctly entered in the sales book is posted as one one five zero. तो इसका तरीका क्या है मैं आपको सिखाता हूं। पहले इसकी एंट्री मन में बना लो, एंट्री मन में बना लो। सर एंट्री क्यों बनवा रहे हो आप? तो कहते हैं भाई हम लोग यहाँ पे सब्सिडरी बुक्स के थ्रू रेक्टिफाई करते हैं, साइड पता लगाने के लिए एंट्री बनवा रहा हूँ। अगर मैं इसकी एंट्री बनाऊंगा तो मन में आएगी, मन में एंट्री बनाएंगे हम इसकी तो बनेगी Hari to sales, Hari to sales. अब इसका एक इफेक्ट कहाँ जाएगा सर? हरी में। एक इफेक्ट कहाँ जाएगा? सेल्स में। तो आप देख सकते हैं correctly entered in the sales book लिखा हुआ है। इसका एक हिस्सा कहाँ जाएगा? हरी में, और एक हिस्सा कहाँ जाएगा? सेल्स में। अरे भाई लो यार भाई, बिल्कुल डिटेल में लो, एक काम करो, अगर मैं इसकी एंट्री बनाऊं तो इसकी एंट्री बनेगी Hari's account debited to sales account. आ रही है बात समझ में? कितना आना चाहिए था सर? इसके अंदर आना चाहिए था हमारा one five one zero, one five one zero. अब हो क्या रहा है कि ये कह रहे हैं सेल्स बुक में तो करेक्टली एंटर्ड है। अब यहाँ से जब ये हरी के अकाउंट में पोस्ट होता तो हरी के अकाउंट में पोस्ट होता तो सर डेबिट में आना चाहिए था टू सेल्स, कितना आना चाहिए था? वन फाइव वन जीरो, इतना आना चाहिए था। लेकिन इनने क्या किया है, इन्होंने टू सेल्स ही किया है, लेकिन कितना कर दिया है सर? इन्होंने कर दिया उसकी जगह one one five zero, one one five zero.
आ रही बात सुन में। तो इतना होना चाहिए था, इतना किया है। अब मैं इसको कैसे बनाऊं, मैं इसको कैसे बनाऊं 1510, इतना आना चाहिए था, इतना किया है। तो एक काम करो, फिलहाल इसको हटा देता हूं क्योंकि ये तो हमने किया नहीं, हमने ये करके रखा है, ठीक है। तो 1510 आना चाहिए था, हमने लिख के रखा है 1150। एक काम करो बच्चों, इसको सॉल्व करो, मतलब डिफरेंस निकाल लो कि कितने से कम डेबिट किया आप लोगों ने। तो सर यहाँ पर हमारा जाएगा six, three hundred and sixty, three hundred and sixty से सर हमने कम ने डेबिट किया है, कम से डेबिट किया है। तो एक काम कर मेरे भाई, और डेबिट कर दे। आप देखोगे यहाँ पर कि 1510 पहुँचना चाहिए था, 1510 पहुँच गया। तो अल्टीमेटली मैं इसको कैसे रेक्टिफाई करूंगा, मैं डेबिट साइड में जाऊंगा और, और डेबिट कर दूंगा। तो मैं लिखूंगा यहाँ पे डेबिट करना है ना, to difference in posting rupees 360। अब कोई भी डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। एक बार में मैं आपको फिर से रिवाइज कराना पसंद करूंगा। यहाँ पर बच्चों, यहाँ पर आपको ये देखना है one sided error, two sided error कैसे आइडेंटिफाई करते हैं। अगर रिकॉर्डेड एंटर्ड लिखा है तो समझ जाना टू साइडेड एरर है, क्योंकि रिकॉर्ड ही गलत होता है तो पोस्टिंग भी गलत होती है। पोस्टेड डेबिटेड क्रेडिटेड लिखा है तो समझ जाना ये वन साइडेड एरर है, क्योंकि रिकॉर्ड तो सही हुआ है लेकिन पोस्टिंग करते वक्त कंसर्न्ड अकाउंट के अंदर गलती हो रही है। पहला ट्रांजेक्शन हमारा ये था कि परचेज बुक को हमने अंडरकास्ट कर दिया, तो ये वन साइडेड एरर है क्योंकि सिर्फ परचेज में गलती है, उनके कंसर्न अकाउंट के अंदर सही पोस्टिंग हुई है, आपने टोटल करते हुए गलती कर दी। तो परचेज का कौन सा बैलेंस होता है सर? डेबिट। कम से डेबिट किया कि ज़्यादा से? कम से, तो सर और डेबिट कर देंगे। डेबिट करने के लिए लगाना पड़ता है टू, तो टू रीजन लिख दो under casting of purchase book. इसके बाद आते हैं डेप्रिसिएशन थी, पोस्टिंग करना भूल गए, मन में एंट्री बना लो, depreciation account debited to machinery account, machinery में पोस्टिंग होगा बाय डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन में पोस्टिंग होगा टू मशीनरी, लेकिन डेप्रिसिएशन में पोस्टिंग करना भूल गए, ठीक, वन साइडेड एरर, क्योंकि डेप्रिसिएशन में पोस्टिंग करना भूल गए, वन साइडेड एरर। तो डेप्रिसिएशन का कौन सा बैलेंस होता है सर? ये एक्सपेंस होता है, तो हमारे लिए क्या हो जाएगा? डेबिट। किया डेबिट? नहीं सर, तो डेबिट करना भूल गए, तो डेबिट कर दो, तो डेबिट करने के लिए क्या लगाना पड़ता है? टू, तो टू ओमिशन ऑफ पोस्टिंग। इसके बाद आते हैं स्टेशनरी। स्टेशनरी में आपने डबल अमाउंट डाल दिया, 750 डालना चाहिए था, आपने उसकी जगह 1500 डाल दिया। तो आप मुझे बताएंगे भाई फटाफट फटाफट आप लोग मुझे बताएंगे स्टेशनरी हमारे लिए क्या होता है sir? Expense, expenses losses are debited, उसको डेबिट होना चाहिए था कितने से सर? 750 से, आपने डेबिट ही किया है लेकिन कितने से सर? 1500 से, ज़्यादा से डेबिट कर दिया है। रेक्टिफाई करने के लिए क्या कर देंगे? क्रेडिट, क्रेडिट करने के लिए लगा दो बाय। रॉन्ग डबल पोस्टिंग, गलती से डबल पोस्टिंग हो गई थी 750। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट, हम लोग लास्ट में हरी को गुड्स बेचे थे, हरी टू सेल्स, साइड पता चल गया, साफ साफ क्वेश्चन बोल रहा है करेक्टली क्रेडिटेड या correctly recorded in the sales book, sales book में सही रिकॉर्डिंग हुई है, लेकिन वहां से जब हरी में पोस्टिंग होनी थी तो पोस्टिंग होनी थी 1510, हमसे पोस्टिंग हो गई 1150, 360 हमने कम पोस्टिंग कर दी, तो काम करो और पोस्टिंग कर दो, एकदम क्लियर। आगे कहानी यहाँ पे सुन में चलते हैं बच्चों आगे और देखते हैं अगले क्वेश्चन में हमारे पास क्या है।
तो क्वेश्चन नंबर टू सॉल्व करते हैं। ये आ गया बच्चों आपका क्वेश्चन नंबर टू। तो बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप मैं आपको लेकर जाऊंगा, क्योंकि बता दूं इसके अंदर अलग अलग स्टेजेस हैं, अलग अलग कॉन्सेप्ट होते हैं, तो भाई टाइम तो आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। तो यहाँ अगर हम लोग अगले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे आप ध्यान से देखिएगा, आप लोग ध्यान से देखिएगा। यहाँ हमसे बोला जा रहा है sale to Pawan rupees fifty thousand posted to his account as rupees five thousand. आप देख सकते हैं, और प्रैक्टिस करो, चलो मेरे साथ और प्रैक्टिस करो। पहले तो क्वेश्चन पढ़ लो भैया क्या कह रहे हैं। क्वेश्चन में हमको सबसे पहले स्टेज ढूंढनी होती है, तो क्वेश्चन हमको स्टेज खुद ही बता रहा है। Rectify the following errors which are detected before preparation of the trial balance. तो before preparation of trial balance लिखा है, before preparation of trial balance लिखा है। अगर रिकॉर्डेड एंटर्ड लिखा होगा तो टू साइडेड बनेगा, और अगर यहाँ पे पोस्टेड डेबिटेड क्रेडिटेड लिखा होगा तो वन साइडेड बनेगा। वन साइडेड को मुझे रेक्टिफाई करना है किससे? सर वन साइडेड को रेक्टिफाई करना है आपको स्टेटमेंट से, स्टेटमेंट से रेक्टिफाई करना है। कैसे करते हैं? डेबिट करना भूल गए, डेबिट कर दो, ज़्यादा से डेबिट कर दिया है क्रेडिट कर दो, कम से डेबिट किया है और डेबिट कर दो, और डेबिट को क्रेडिट कर दिया है तो डबल से डेबिट कर दो, और इसका वाइस वर्सा कर देंगे तो बच्चों वो क्रेडिट साइड में एप्लीकेबल हो जाता है। तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे, यहाँ हमसे बोला जा रहा है sale to Pawan fifty thousand posted. अब जैसे ही लिखा ना पोस्टेड, सीधे दिमाग लगाना है कि भाई गलती जो है ना वो पवन के अकाउंट में, क्योंकि ये ट्रांजैक्शन सब्सिडरी बुक से रिलेटेड है, ये सब्सिडरी बुक में सही रिकॉर्ड हुआ है, लेकिन वहां से पोस्टिंग करते वक्त पवन के अकाउंट में गलती हो गई। तो पवन में जाना कितना चाहिए था सर? फिफ्टी थाउजेंड रुपीज। चला कितना गया सर? फाइव थाउजेंड। तो चलो अब इसको देखते हैं किस तरीके से रेक्टिफाई किया जाएगा। तो पहले मैंने आपको ये समझा दिया भैया, पहले मैंने आपको ये समझा दिया कि किस तरीके का एरर है, ये वन साइडेड एरर है। अब देखते हैं इसको हम लोग सुधारेंगे कैसे। तो इसके लिए तो हमको साइड पता लगानी होती है कि पवन का कौन सा साइड है, मन में एंट्री बनानी पड़ती है। तो मन में एंट्री बनाऊंगा तो एंट्री बनेगी Pawan account debited to sales account, sales वाला हिस्सा चला जाएगा सब्सिडरी बुक में, बाकी पवन के अंदर पोस्टिंग हो जाएगी टू सेल्स अकाउंट। अब पवन के डेबिट साइड में चाहिए थे फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़, आपने डेबिट कर दिया है कितने से? फाइव थाउजेंड से। आपने बच्चों यहाँ पर कम से डेबिट किया है तो आपको और डेबिट करना पड़ेगा, आपको यहाँ पे और डेबिट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा डेबिट करने के लिए to difference in posting, posting करते वक्त मुझसे to difference in posting forty five thousand rupees से कम पोस्टिंग करिए तो फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ से और पोस्टिंग कर दो। अगले वाले पे आइए, sale to Pawan rupees twenty thousand credited to his account as two thousand. देखिए सिर्फ लैंग्वेज चेंज हो रही है बच्चों, कॉन्सेप्ट वही है, पोस्टेड डेबिटेड क्रेडिटेड, तीनों वन साइडेड एरर ही शो करते हैं। यहाँ देखो sale to Pawan twenty thousand credited to his account, मतलब अगेन ये वन साइडेड एरर है, अगेन ये वन साइडेड एरर है। आप देखेंगे, आप देखेंगे यहाँ पर sale to Pawan credited to his account as two thousand. अब जरा ध्यान से समझना, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है भाई। हमने इसकी एंट्री बनाई, हमने इसकी एंट्री बनाई तो सर इसकी एंट्री बनेगी Pawan account debited to sales account, मतलब पवन डेबिट होना चाहिए था कितने से? ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ से। आपने उसको डेबिट तो नहीं किया ट्वेंटी थाउजेंड से, बल्कि आपने उसको क्रेडिट कर दिया टू थाउजेंड से। आपने उसको डेबिट तो नहीं किया, आपने उसको क्रेडिट कर दिया। देखो यहाँ मैं आपको समझाता हूँ इसकी वर्किंग बच्चों, ये सारी चीज़ें अंडरस्टैंड अगर आप करेंगे, मैं डैम श्योर हूँ यार आप लोग को Accountancy समझ में लग जाएगी। कायदे से यहाँ बीस हज़ार जाने चाहिए थे, कायदे से यहाँ बीस हज़ार जाने चाहिए थे, ये गए नहीं गए, ये बीस हज़ार यहाँ नहीं गए और गलती से यहाँ पे दो हज़ार चले गए। अब बताओ कैसे रेक्टिफाई करोगे? सर एक तो बीस हज़ार से डेबिट होना चाहिए था, ट्वेंटी थाउजेंड से ट्वेंटी थाउजेंड से डेबिट करेंगे क्योंकि ये चीज़ तो होनी थी, तो ये हमने कर दी। सर ये गलत है, ये गलत है, तो इसको रेक्टिफाई करने के लिए भी हम लोग क्रेडिट की जगह क्या कर देंगे, फिर डेबिट कर देंगे। तो अल्टीमेटली मुझे यहाँ पर ट्वेंटी टू थाउजेंड से इसको डेबिट करना पड़ेगा। आ रही बात समझ में? तो ये बिल्कुल वैसे ही है कि मुझे आपसे ट्वेंटी थाउजेंड लेने हैं और ट्वेंटी थाउजेंड लेने की जगह मैंने फिर से आपको टू थाउजेंड दे दिए, तो टोटल आपके पास बैलेंस कितना पहुंच गया सर ट्वेंटी टू थाउजेंड। बिल्कुल वैसे ही है। तो ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ डेबिट होना चाहिए था, है ना, और गलती से हमने क्रेडिट साइड में टू थाउजेंड लिख दिया। अब मुझे ट्वेंटी टू थाउजेंड से डेबिट करना पड़ेगा, तो डेबिट करने के लिए लगाऊंगा to, to wrong posting on different side, अरे साइड ही चेंज कर दी, to wrong posting on different side, ठीक है। डेबिट साइड में अब कितना जाएगा सर, ट्वेंटी टू थाउजेंड आ जाएगा। चलिए और कहानी आगे बढ़ाते हैं। अब बच्चों यहाँ से ज़्यादा समय नहीं लगने वाला है। Purchase of rupees eight seven five five from Naman posted to his account as five five seven eight. वापस से, वापस से क्या लिखा है, एंटर्ड लिखा है कि पोस्टेड? अरे रिकॉर्डेड लिखा है कि पोस्टेड? सर पोस्टेड लिखा है। पोस्टेड जब भी होता है तो कौन सा एरर होता है, one sided error. Posted to his, his मतलब सर नमन, हिज मतलब सर नमन। गलती किसमें है सर, नमन में है। तो हमने सर नमन से खरीदे थे एट सेवन फाइव फाइव के और उसके अकाउंट में चला गया फाइव फाइव सेवन एट। मतलब पहले तो इसकी आपको एंट्री बनानी पड़ेगी। एंट्री बनाने से साइड पता चलती है। सर इसकी एंट्री होती है purchases account debited to Naman, मतलब नमन को क्रेडिट होना चाहिए था एट सेवन फाइव फाइव से, नमन को क्रेडिट होना चाहिए था एट सेवन फाइव फाइव से, इसको क्रेडिट होना चाहिए था, लेकिन मैंने उसके अकाउंट में क्रेडिट कितने से किया है, फाइव फाइव सेवन एट से, फाइव फाइव सेवन एट से कम से क्रेडिट किया है ना। डिफरेंस निकालो, फिफ्टीन में से एट चला जाएगा बच्चों, कितना बचेगा सर, ये बचेगा सेवन, यहाँ हो गया फोर, फोर में से सेवन जाएगा तो सर ये हो जाएगा यहाँ पे, सॉरी फोर्टीन में से सेवन जाएगा तो बचेगा सेवन, सर यहाँ हो चुका है सिक्स, सिक्स में से फाइव जाएगा तो बचेगा वन, और सर एट में से फाइव जाएगा तो आ जाएगा थ्री, मतलब थ्री वन सेवन सेवन का डिफरेंस है। अब तरीका क्या है, एंट्री बनाओ, एंट्री बना ली सर, एंट्रियाँ बन रही है परचेजेस टू नमन, परचेज में सब कुछ सही है भैया, क्योंकि पोस्टिंग में गलत हो रही है, पोस्टिंग करते वक्त गलत हो रही है। देखो ना, सब्सिडरी बुक से रिलेटेड ट्रांजैक्शन है यार, कहाँ जाएगा सब परचेज बुक में, वहां सही रिकॉर्ड हुआ है क्योंकि रिकॉर्डेड गलत नहीं है ना, पोस्टेड गलत है, तो रिकॉर्ड सही हुआ है, पोस्टिंग में गलत हो रही है नमन में। तो नमन को होना चाहिए था क्रेडिट एट सेवन फाइव फाइव से, हमने क्रेडिट किया है फाइव फाइव सेवन एट से, ज्यादा से क्रेडिट किया कि कम से, कम से, तो और क्रेडिट कर देंगे, क्या कर देंगे सर, और क्रेडिट कर देंगे थ्री वन सेवन सेवन से। तो क्रेडिट करना है मेरे को, क्या करना है सर, क्रेडिट करना है। क्रेडिट करने के लिए बाय लगा दो, बाय डिफरेंस इन पोस्टिंग This way. Next देखिए भैया, मैं एक चीज़ बता दूं, मैं कॉन्सेप्ट पढ़ाता हूँ, मैं कॉन्सेप्ट सिखाता हूँ। मैं चाहता हूँ बच्चे कि आप ये सीख के खुद से आपकी जो कुछ भी आपके पास बुक हो, आप स्टेट बोर्ड के स्टूडेंट हैं, आप आईएससी के स्टूडेंट हैं, आप क्या कहते हैं सेंट्रल बोर्ड के स्टूडेंट हैं, आप डी के गोयल फॉलो करते हैं, आप टी एस ग्रेवाल फॉलो करते हैं, आप राठी फॉलो करते हैं, इससे कोई मतलब नहीं है भाई। कॉन्सेप्ट सीखो, जो मटेरियल उसको अटेम्प्ट करो। आगे चलते हैं, कैश सेल्स। हाँ कैश सेल्स, जल्दी से दिमाग लगा लो। कैश सेल्स सर ये तो सब्सिडरी बुक से रिलेटेड है, रिकॉर्डेड लिखा होगा तो टू साइडेड, पोस्टेड लिखा होगा तो one sided. Cash sales to Amit of rupees three thirty thousand posted as three thousand. अब अंग्रेजों, मेरे अंग्रेज बच्चों, यहाँ पर अमित का अकाउंट मत खोल देना, पहले एंट्री बना लो, एंट्री बना लो। सर अगर हम इसकी एंट्री बनाएंगे, ध्यान से सुनना, यहीं दो मिनट में पता चल जाएगा आपके कितने कॉन्सेप्ट्स क्लियर हैं और आप कितने पानी में हो। सर यहाँ पर हमारी एंट्री बनेगी cash account debited to sales account. अब मेरे नालायक बच्चों ये मत बोल देना कि सर ये तो दोनों ही सब्सिडरी बुक में जाते हैं। अरे नहीं नहीं नहीं, कैश वाला इफेक्ट कहाँ जाता है? कैश बुक में। सेल्स कहाँ जाएगा सर? सेल्स अकाउंट में है सर। सेल्स तो लेकिन सब्सिडरी बुक में जाता है ना। अरे सब्सिडरी बुक में जाता है क्रेडिट सेल्स, सब्सिडरी बुक में जाता है क्रेडिट सेल्स, कैश सेल्स जाता है कैश सेल्स अकाउंट में। क्रेडिट सेल्स जाता है सब्सिडरी बुक में और कैश सेल्स जाता है सेल्स अकाउंट में। आगे बात सुनिए, तो यहाँ देखेंगे सर, यहाँ पे हमने देखा कि इसकी एंट्री बनेगी cash account debited to sales account. Cash वाला काय में जाएगा? कैश वाला जाएगा सब्सिडरी बुक में, कैश बुक के अंदर, और सेल्स जाएगा सेल्स अकाउंट में। ये भी क्लियर है सर। अब रिकॉर्डेड पोस्टेड में से क्या लिखा है? पोस्टेड मतलब गलती सब्सिडरी बुक में नहीं है, गलती सब्सिडरी बुक में नहीं, क्योंकि सब्सिडरी बुक में गलती तब होती है जब रिकॉर्डेड लिखा रहता है। सर गलती ना यहाँ पे सेल्स अकाउंट में, क्योंकि उसके अंदर पोस्टिंग होना चाहिए था थर्टी थाउजेंड, लेकिन हमने पोस्ट किया सिर्फ थ्री थाउजेंड। आगे बस उनमें तो सेल्स का कौन सा बैलेंस होता है? बार बार देखो यार वीडियो, बार बार देखो, जब तक आपको ये चीज समझ में नहीं आ जाए। मैं कह रहा हूं बार बार देखो यार, तीन चार बार देख लूंगा ना, खुद ब खुद समझ में आने लग जाएगा कि सर क्या कह रहे हैं। तो cash account debited to sales account, चलो यार अभी भी समझ में नहीं आ रहा ना, और लो। अब इसमें क्या हुआ होगा, इधर पे तुम बना रहे होंगे कैश बुक, ये हो गई आपकी कैश बुक, इस टाइप की कैश बुक हो जाएगी। यहाँ पे आप लिखोगे टू सेल्स और इसमें आना चाहिए थर्टी थाउजेंड, तो इधर पे तो थर्टी थाउजेंड आया है। अब इधर एक बनेगा हमारा क्या, सेल्स अकाउंट, और सेल्स अकाउंट के अंदर जब पोस्टिंग होगी ना बाय कैश की, तो यहाँ पे जाने चाहिए थे थर्टी थाउजेंड, लेकिन गए हैं थ्री थाउजेंड। अब आई कहानी क्लियर समझ में, रिकॉर्डिंग सही है, पोस्टिंग गलत है, इसमें गलत है, घुस के रिकॉर्ड, घुस के रेक्टिफाई करो। कितने से क्रेडिट होना चाहिए था थ्री थर्टी थाउजेंड से, कितने से किया थ्री थाउजेंड से क्रेडिट करना था, कम से क्रेडिट किया और क्रेडिट कर देंगे, सत्ताईस हज़ार रुपये और क्रेडिट साइड में डाल देंगे। तो क्रेडिट साइड में डालने के लिए हमको लगाना पड़ता है सर बाय Difference in posting rupees twenty seven thousand. मेरे ख्याल से कहानी बिल्कुल क्लियर हो गई होगी। लास्ट हमारा credit purchase of furniture thirty thousand from Raunak was posted as three thousand. अब आप यहाँ देखो भाई, क्रेडिट परचेज किया था हमने फर्नीचर का। अब जरा थोड़ा सा अपने दिमाग का प्रयोग करें, बल डालें उसके ऊपर, किस तरीके का कि भाई क्रेडिट परचेज ऑफ फर्नीचर, तो फर्नीचर कोई गुड्स नहीं होता है, तो ये सब्सिडी बुक से रिलेटेड ट्रांजैक्शन नहीं है, ये सब्सिडी बुक से ट्रांजैक्शन रिलेटेड नहीं है, क्योंकि ना तो ये कैश बुक में जाएगा, ना तो ये परचेज बुक में जाएगा, ना ही सेल्स बुक में, ना ही परचेज रिटर्न में, ना ही सेल्स रिटर्न में, ये जाएगा जर्नल प्रॉपर में, ये जाएगा जर्नल प्रॉपर में। उधर बनाई जाती हैं एंट्रीज, उधर बनाई जाती हैं एंट्रीज। इसकी सही एंट्री बनाओ, इसकी एंट्री बनेगी फर्नीचर टू रौनक, इसकी एंट्री बनेगी furniture to Raunak was posted as three thousand. मतलब इधर बता दूं भाई, इधर दोनों साइड में गलती है। सर आप ही तो बोलते हो पोस्टेड, लेकिन भाई मैं कहता हूं कि सब्सिडरी बुक में वाला फंडा लगाना है, जर्नल प्रॉपर में तो भाई मैं एक चीज बता दूं, थर्टी थाउजेंड जाना था, दोनों में ही थ्री थाउजेंड थ्री थाउजेंड गया। इधर पे भैया टू साइडेड एरर है, एंट्री बनानी पड़ेगी। तो क्रेडिट परचेज फ्रॉम फर्नीचर की एंट्री बना लेना sir, furniture to Raunak. Furniture में भी कितना डेबिट होना चाहिए था थर्टी थाउजेंड, और रौनक में कितना क्रेडिट होना चाहिए था थर्टी थाउजेंड। लेकिन अब देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, इधर देखोगे, इधर देखोगे सर, इसकी जो एंट्री बनेगी वो बनेगी फर्नीचर अकाउंट डेबिटेड थर्टी थाउजेंड से, ये करेक्ट एंट्री बता रहा हूँ मैं आपको, ठीक है। और टू रौनक, टू रौनक अकाउंट, इसमें भी कितना जाएगा थर्टी थाउजेंड। लेकिन हमसे गलती में यहाँ पे थर्टी थाउजेंड की जगह थ्री थ्री थाउजेंड की पोस्टिंग हो गई। अरे बात सुन में जाना कितना चाहिए था थर्टी थाउजेंड, किया कितने से डेबिट है थ्री थाउजेंड से, कम से किया है कि ज़्यादा से? सर यहाँ पे कम से डेबिट किया है तो बच्चों और डेबिट कर दो। सर एंट्री क्यों बना रहे हो? क्योंकि बेटा ये टू साइडेड एरर है। सर कैसे पता चला? क्योंकि ये सब्सिडरी बुक से रिलेटेड ट्रांजैक्शन नहीं है, ये जर्नल प्रॉपर से रिलेटेड ट्रांजैक्शन है। वहाँ अगर एंट्री गलत बनी है तो फिर दोनों अकाउंट में ही गलती हुई होगी। तो फर्नीचर को कम से डेबिट किया और डेबिट कर देंगे। इसके बाद कौन है भैया अगली पार्टी में? सर रौनक है हमारे पास। अब रौनक को क्रेडिट करना चाहिए था थ्री थर्टी थाउजेंड से, लेकिन थ्री से किया, ठीक है। अब वापस से थर्टी थाउजेंड से होना चाहिए, थ्री से किया, कम से की ज़्यादा से, सर कम से डेबिट करके रखा है और करो तो उसको कर दो ट्वेंटी सेवन थाउजेंड से। और यहाँ देखेंगे सर क्रेडिट साइड में आने चाहिए थे थर्टी थाउजेंड, इधर पे भी थ्री लिख के रखा है सर आपने, मैंने नहीं मतलब इन लोगों ने, तो यहाँ पर भी हम लोग उसको कर देंगे ट्वेंटी सेवन थाउजेंड। क्लियर है बच्चों? बढ़ा दूँ गड्डी आगे।
कोई भी डाउट है तो आप लोग मुझे बच्चों यहाँ पे <clears throat> चैट बॉक्स में जाके आप टेक्स्ट कर सकते हैं, मैं पर्सनली आपको आपका डाउट क्लियर करके दे दूंगा। यहाँ देखिए भाई, अब यहाँ तो खैर इनने हेडिंग बना दी है rectification of errors of recording, लेकिन <clears throat> ये मुझे अपनी एडिट टीम से बोलना पड़ेगा कि भाई इलस्ट्रेशन लिखना बंद कर दीजिए, इलस्ट्रेशंस नहीं है। तो rectification of errors of recording पे आते हैं बच्चों। Pass necessary journal entries to rectify the following error. सबसे पहली बात तो खुद ही बोल रहा है errors ऑफ रिकॉर्डिंग, और errors ऑफ रिकॉर्डिंग वाले हमेशा टू साइडेड errors ही होते हैं। अब हमने देखना है इसको किस तरीके से सुधारा जाता है। क्वेश्चन नंबर थ्री पे पहुंच गए अपन। चलो, A credit sale of rupees 2700 to Gurman was recorded as 7200. Recorded, two-sided error है। तो इसके लिए बेटा एक तरीका बनाया जाता है। इसके लिए एक तरीका होता है कि पहले आप पास करो करेक्ट एंट्री, पहले आप पास करो करेक्ट एंट्री, फिर आप पास करेंगे रॉन्ग एंट्री, और फिर जाके बनती है इसकी रेक्टिफाइंग एंट्री। <clears throat> अब हमको तो इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती, लेकिन अभी आप लोगों को सीखने के लिए ये करना पड़ेगा। क्या हो रहा है भाई? तो सबसे पहले बच्चों अपने को यहाँ पर करेक्ट एंट्री पास करनी होगी, फिर हमें क्या बनानी होगी, रॉन्ग एंट्री, और फिर उसके कॉम्बिनेशन से बच्चों हमें बनानी होती है रेक्टिफाइंग एंट्री। कैसे किया जाता है ये काम मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले आप देख लें बच्चों यहाँ पे कि ये जो errors हैं ये सारे के सारे रिकॉर्डिंग वाले errors हैं। रिकॉर्डिंग मतलब अगर सब्सिडरी बुक में रिकॉर्ड ही गलत हुआ है तो ऑब्वियसली अदर पोस्टिंग भी गलत होती है। तो यहाँ पर बच्चों ये टू साइडेड एरर बन जाता है, और ये सारी चीजें मैं आपको बहुत डिटेल में बता चुका हूँ। यहाँ देखेंगे a credit sale of 2700 to Gurman was recorded as 7200। एक चीज मैं आपको बताऊं बच्चों, आपने ना यहाँ पे एंट्री तो सही बनाई है, आपने यहाँ पे एंट्री तो सही बनाई है, लेकिन आपने यहाँ पे अमाउंट में गलती करी है। तो आप देखेंगे credit sale of rupees 2700 to Gurman was recorded as 7200। एक काम करो, पहले इसकी करेक्ट एंट्री बनाइए। सर इसकी करेक्ट एंट्री बनाएंगे हम, तो इसकी करेक्ट एंट्री बनेगी Gurman's account debited, Gurman's account debited to sales account, Gurman's account debited to sales account कितने से सर 2700 से बननी चाहिए थी, लेकिन बच्चों ये रिकॉर्ड कितना हो गया सर, एंट्री तो सही बनी है, एंट्री में तो दूर दूर तक कोई गलती नहीं है, बट ये रिकॉर्ड हो गया Gurman's account debited to sales account 7200। तो आप देख सकते हैं बच्चों आपकी एंट्री यहाँ पर बिल्कुल सही है। अब इसको रेक्टिफाई करने का एक तरीका मैं आपको जल्दी से बता देता हूँ यहाँ पर कि इसको आपको किस तरीके से रेक्टिफाई करना होता है।
तो पहले तो मैं एक बार डिफरेंस निकाल लूँ, यहाँ पे दोनों में डिफरेंस कितना है, 7200 रिकॉर्ड हो गया, होना चाहिए 2700। आप देखेंगे 4500 रुपीज़ का यहाँ पे डिफरेंस है। अब आपको यहाँ पे इसको आपस में कंपेयर करना होता है, आपको कंपेयर करना पड़ेगा करेक्ट एंट्री को रॉन्ग एंट्री से। आप इसको कंपेयर करिए, करेक्ट एंट्री में देखिए डेबिट किसको होना चाहिए था, गुरमन को। रॉन्ग एंट्री में देखिए डेबिट भी कौन हुआ है, गुरमन। लेकिन गुरमन को डेबिट होना चाहिए था 2700 से और गुरमन डेबिट हो गया 7200 से, ज़्यादा से डेबिट हो गया है। जब भी कोई चीज़ ज़्यादा से डेबिट हो जाती है तो उसको रेक्टिफाई करने के लिए बच्चों हमको क्रेडिट करना पड़ता है। तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा टू गुरमन्स अकाउंट। कितने ज़्यादा से डेबिट हो गया है सर, उसको 2700 से डेबिट होना चाहिए था, 7200 से हो गया, मतलब 4500 से ज़्यादा डेबिट हो गया है। तो रेक्टिफाई करने के लिए मैं उसको क्या कर दूंगा, क्रेडिट कर दूंगा। एकदम क्लियर है बच्चों। आगे चलते हैं। अब देखिए आप सेल्स को, सेल्स को करेक्ट एंट्री में देखिए, सेल्स को करेक्ट एंट्री में सर क्रेडिट होना चाहिए था कितने से, 2700 से, लेकिन वो क्रेडिट हुआ है, लेकिन कितने से क्रेडिट हो गया है, 7200 से, ज़्यादा से क्रेडिट हो गया है, ज़्यादा से क्रेडिट हो गया तो बच्चों रेक्टिफाई करने के लिए मुझे उसको डेबिट करना पड़ेगा। तो ये हो जाएगा आपका सेल्स अकाउंट डेबिटेड कितने से, 4500 से। और बच्चों ये बनके तैयार हो चुकी है आप लोगों की यहाँ पर रेक्टिफाइंग एंट्री। तो बच्चों यहाँ मैंने आपको बता दिया है किस तरीके से करना है। आप पहले करेक्ट एंट्री पास करिए, फिर रॉन्ग एंट्री पास करिए, दोनों को आपस में कंपेयर करिए और यहाँ पर फिर आप उससे रेक्टिफाइंग एंट्री बना लीजिए। एक बार आपको और बता देता हूँ, क्योंकि उसके बाद फिर बस हम प्रैक्टिस में प्रैक्टिस करते चले जाएंगे। सही एंट्री देखिए, गुरमन को डेबिट होना चाहिए था 2700 से, गुरमन डेबिट हुआ 7200 से, ज्यादा से डेबिट हो गया तो रेक्टिफाई करने के लिए मैंने उसे क्रेडिट कर दिया। सेल्स को देखो, क्रेडिट करना चाहिए था 2700 से, सेल्स क्रेडिट ही हुई है, लेकिन कितने से हो गई, 7200, ज्यादा से क्रेडिट हो गई। रॉन्ग एंट्री में देखो ज्यादा से क्रेडिट हो गई, तो रेक्टिफाई करने के लिए मैंने उसको क्या कर दिया है सर, रेक्टिफाई करने के लिए आपने उसको डेबिट कर दिया है। एकदम क्लियर बच्चों। अब चलते हैं हम लोग यहाँ पर आगे और अपने अगले ट्रांजैक्शन में देखते हैं। अगले ट्रांजैक्शन में हमारे पास क्या है, a credit sale of rupees 1700 to Mohan was recorded as a sale to Krishna. अब आप देखिए गुड्स आप बेच रहे हैं मोहन को, रिकॉर्ड आप कर रहे हैं कृष्ण को, हो गई ना भाई गलती। चलिए देखते हैं इसको किस तरीके से बच्चों यहाँ पर रेक्टिफाई किया जाएगा। <clears throat> तो काम करते हैं, इसी को यूज कर लेते हैं भाई। तो मैं मान के चलता हूं कि ये एंट्री आप लोगों ने अपने नोटबुक में रिकॉर्ड कर ली होगी मेरे साथ। तो यहाँ जाइए वापस से, आप देखिए credit sale of rupees 1700 to Mohan, इसकी करेक्ट एंट्री बनाइए। सर इसकी करेक्ट एंट्री जो बनेगी, इसकी करेक्ट एंट्री बनेगी, मोहन को अगर हम गुड्स बेच रहे हैं तो सर ये हो जाएगा Mohan's account debited to sales account. ये सर इसकी करेक्ट एंट्री है। अमाउंट और एक बार देख लेते हैं बच्चों। सर अमाउंट यहाँ पर जो निकल कर आ रहा है वो आ रहा है 1700, तो यहाँ पे बच्चों आप लिख दो 1700 1700, करेक्ट एंट्री हो गई। लेकिन आपने गलती से जो मोहन को सेल्स किया है वो रिकॉर्ड कहाँ कर दिया है, सेल्स टू कृष्ण। मतलब आपसे क्या रिकॉर्ड हो गया है सर, हमसे गलती से रिकॉर्ड हो गया है Krishna account debited to sales account.
अब आप देखेंगे कि यहाँ अमाउंट की गलती नहीं है, यहाँ बच्चों अकाउंट की गलती है। यहाँ अमाउंट की गलती नहीं है, यहाँ अकाउंट की गलती है। अब एक बार देखेंगे आप लोग करेक्ट एंट्री देखिए, डेबिट किसको होना चाहिए था? मोहन को। मोहन को डेबिट किया नहीं किया, तो एक काम करो भाई, मोहन को डेबिट करो, मोहन अकाउंट डेबिटेड 1700 से। आगे देखिए, आगे देखिए, किसको क्रेडिट होना चाहिए? सर सेल्स को। क्रेडिट भी क्या हुआ है? सर सेल्स हुआ, मतलब सेल्स में किसी भी तरीके की कोई भी गलती नहीं है। तो जो जो होते जा रहे हैं उनको टिक करते चलो। अब आप देखेंगे कृष्ण को, कृष्ण देखो गलती से डेबिट हो गया है, कृष्ण क्या हो गया? गलती से डेबिट हो गया है, तो रेक्टिफाई करने के लिए उसको क्रेडिट कर दो। तो बच्चों यहाँ आपकी एंट्री हो जाएगी Mohan account debited to Krishna account. एकदम क्लियर है बच्चों, एकदम क्लियर, मक्खन की तरह बिल्कुल बच्चों आपको ये सारी चीज़ें समझ में आनी चाहिए। चलते हैं बच्चों आगे, और यहाँ पर अब हम लोग और ट्रांजैक्शंस देखते हैं। अगला ट्रांजैक्शन है बच्चों ट्रांजैक्शन नंबर थ्री, इसमें आपसे बोला जा रहा है, देखो अब यहाँ देखो, मैं इसलिए आपसे कहता हूँ ना कि भाई accountancy is all about practice, nothing else. Practice मांगता है। यहाँ इनने क्या किया, यहाँ इन लोगों ने हमसे अमाउंट गलत करवाए, एंट्री सही रखी। यहाँ इनने हमसे क्या करवाया, यहाँ इनने हमसे अमाउंट सही रखा, एंट्री गलत करवाई। अब यहाँ देखिए, यहाँ आपसे ये अमाउंट भी गलत करवा रहे हैं और आपसे एंट्री भी गलत करवा रहे हैं। इसलिए मैं आपसे कहता हूँ भाई कि दस मिनट पंद्रह मिनट में अगर आप सोचो कि पूरा का पूरा चैप्टर देख लें, कोई जादू हो जाए, तो ऐसा पॉसिबल है ही नहीं। तो एक काम करो बच्चों, सबसे पहले करेक्ट एंट्री बना लो। तो ये जो राइट है ना आपके लिए, मेरे बारे में, अब हमारे लिए क्या है, ये अभी करेक्ट एंट्री है। तो आप देखेंगे यहाँ पर अब credit sale of rupees seventeen hundred to Asha, मतलब यही हमारा ट्रांजैक्शन करेक्ट ट्रांजैक्शन है। तो credit sales of rupees seventeen hundred to Asha, तो एक काम करो, इसकी करेक्ट एंट्री क्या बनेगी सर? इसकी करेक्ट एंट्री बनेगी Asha's account debited to sales account seventeen hundred से। Asha's account debited to sales account seventeen hundred से। अब बच्चों उसकी रॉन्ग एंट्री देखो, क्या कर दिया आपने? सर हमने कुछ नहीं किया, इनने किया है। और यहाँ पे लिखा हुआ है सेल्स टू अंशुल बना दी हमने, वो भी सेवेंटी वन हंड्रेड से। इसी सेल्स को जो हमने आशा को गुड्स बेचे सेवनटीन हंड्रेड के, उसी को हमने सेल्स बना दी अंशुल को। तो मतलब आपसे जो एंट्री बन गई है या आपसे जो रिकॉर्ड हो गया है वो हो गया Anshul's account debited to sales account seventy one hundred से। अब ये गलती कितने से हुई आपसे? सेवेंटी वन हंड्रेड से। तो बच्चों अब आप इसकी बना लीजिए रेक्टिफाइंग एंट्री क्या बनेगी। तो इसकी रेक्टिफाइंग एंट्री तरीका मैंने आपको सिखा दिया है, एक एक अकाउंट को आपको कंपेयर करना पड़ता है। सबसे पहले आशा को देखिए, आशा को डेबिट होना चाहिए था, हाँ जी सर होना चाहिए था, लेकिन क्या आशा रॉन्ग एंट्री में देखो, क्या आशा डेबिट हुई है? सर नहीं हुई है, तो आशा को डेबिट करना पड़ेगा।
तो ये हो जाएगा आपका आशाज अकाउंट डेबिटेड कितने से सर, 1700 से। अब आ जाइए बच्चों सेल्स पे। यहाँ देखिए करेक्ट एंट्री में देखो सेल्स को क्या होना चाहिए था, क्रेडिट। रॉन्ग एंट्री में देखो सेल्स को क्रेडिट ही किया है, लेकिन भाई अब की बार अमाउंट गलत कर दिया है। सेल्स को क्रेडिट ही किया है लेकिन अब की बार अमाउंट गलत कर दिया है। तो देखते हैं इसका क्या ट्रीटमेंट बन सकता है। 7100 से आपने रिकॉर्ड कर लिया है, रिकॉर्ड होना चाहिए था 1700 से, तो सर 5400 का डिफरेंस है। वापस से देखेंगे सेल्स को क्रेडिट होना चाहिए था 1700 से, सेल्स को क्रेडिट ही किया है लेकिन 7100 से कर दिया है, मतलब ज़्यादा से क्रेडिट कर दिया है, ज़्यादा से क्रेडिट कर दिया है तो भैया रेक्टिफाई करने के लिए डेबिट करना पड़ता है। तो सेल्स अकाउंट को डेबिट कर दो कितने से, 5400 से। <clears throat> और आगे चलते हैं। तो सर आपने क्या क्या कर लिया है, आशा को सही कर दिया है, सेल्स को सही कर दिया है। अब पकड़ो अंशुल को। अंशुल जो है वो डेबिट हो गया, गलत से डेबिट हो गया, गलत वाली एंट्री में डेबिट हुआ ही, तो गलत से डेबिट हुआ है, तो रेक्टिफाई करने के लिए बच्चों मैं इसको क्रेडिट कर दूंगा। ये लीजिए, हो गई आपकी रेक्टिफाइंग एंट्री तैयार है ना, एकदम सिंपल चैप्टर। तो मैंने आपसे पहले ही कहा था कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए, accountancy is all about concept और प्रैक्टिस, नथिंग एल्स। यहाँ पे cash sales of 1700 to Gaurav was recorded as 7100। अब देखो आप चाहें तो भैया इसको डायरेक्ट डायरेक्ट भी कर सकते हैं। अगर मैं देखूं यहाँ पे मैं इसको डायरेक्ट सॉल्व करने की कोशिश करूंगा, ठीक है, सीधे मैं इसकी रेक्टिफाइंग एंट्री बनाऊंगा। अच्छा एक चीज़ और है बच्चों, जब आप लोग इस पर्टिकुलर चैप्टर को अटेम्प्ट करते हैं तो काफ़ी लोग मुझसे पूछते हैं सर ये राइट एंट्री, रॉन्ग एंट्री और रेक्टिफाइंग एंट्री तीनों बना के दिखानी होती है क्या? नहीं भैया, आपका जो आंसर होता है या फिर आपका जो बच्चों सोल्यूशन होता है ना, वो आपका सिर्फ और सिर्फ रेक्टिफाइंग एंट्री ही होता है। ये आप याद रखिएगा, या फिर रफ में करिए, वर्किंग नोट्स बनाइए और सिर्फ आपको ये वाली एंट्री बना के दिखानी होती है। अब मैं बच्चों यहाँ पे केस नंबर 4 में आ रहा हूँ आप लोगों के लिए। A cash sales of rupees 1700 to Gaurav was recorded as 7100। Direct solve करने की कोशिश करेंगे। देखिए भाई <clears throat> इसकी अगर मैं एंट्री बनाऊं, पहली बात तो ये कैश सेल्स है, पहली बात तो ये क्या है सर, ये कैश सेल्स है, तो इसकी करेक्ट एंट्री क्या बनेगी, cash account debited to sales account, cash account debited to sales account, ये इसकी एंट्री बनेगी। कितने से बननी चाहिए थी, 1700 से, कितने से बन गई है, 7100 से। आ रही बात समझ में आपको? चलो इसको रिकॉर्ड करने की कोशिश करते हैं आपकी बार, इसको रेक्टिफाई करने की कोशिश करते हैं आपकी बार, लेकिन आपकी बार डायरेक्ट करने की कोशिश करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि कैश टू सेल्स जो है इसकी एंट्री बनेगी 1700 से, है ना। तो मतलब कुछ इस तरीके से है ये कि कैश जो है वो डेबिट होना चाहिए था 1700 से, लेकिन बच्चों वो डेबिट हो गया है 7100 से। एंट्री आपने सही बनाई है, कैश टू सेल्स 1700 रिकॉर्डेड है 7100, मतलब आपने एंट्री सही बनाई है, आपने अमाउंट गलत कर दी। कैश को डेबिट होना चाहिए था 1700 से, आपने गलती से डेबिट कर दिया 7100 से, ज़्यादा से डेबिट कर दिया है, ज़्यादा से डेबिट कर दिया है बच्चों, तो उसको रेक्टिफाई करने के लिए आपको ज़्यादा से डेबिट कर दिया है बच्चों, तो आपको उसको रेक्टिफाई करने के लिए क्रेडिट करना पड़ता है। तो मैंने कैश को डेबिट करना था 1700 से, हमने डेबिट कर दिया 7100 से, ज़्यादा से डेबिट कर दिया है, तो अब रेक्टिफाई करने के लिए मैं उसको क्रेडिट कर दूंगा।
डिफरेंस अमाउंट से। तो कितना जाएगा यहाँ पे 5400। अब भैया देखो सेल्स को पकड़ते हैं अपन लोग, तो हमारी जो सेल्स है ना ये क्रेडिट होनी चाहिए थी, क्रेडिट ही हुई है, लेकिन क्रेडिट कितने से होनी चाहिए थी 1700 से, लेकिन बच्चों ये क्रेडिट हो गई है 7100 से, ज़्यादा से आपकी सेल्स क्रेडिट हो गई है। तो एक काम करो, उसको रेक्टिफाई करने के लिए डेबिट कर दो। ये लीजिए, एकदम बात आपको समझ में आ गई होगी। चलो एक यहाँ पे एंट्री और गिवन है, उसको भी बच्चों में एक ट्रांजेक्शन और गिवन है, मतलब एक एरर और गिवन है। कैश परचेज है आपका 8100 का, राज से आपने खरीदा था, रिकॉर्डेड एज 1800। तो आप देख सकते हैं बच्चों ये बिल्कुल एज इट इज, बिल्कुल इसी का ट्रांजैक्शन है, मतलब ऑपोजिट कर दिया बस इन लोगों ने। एक बार जरा मैं यहाँ पे डिफरेंस निकाल लूँ, फिर हम इसको डायरेक्ट ही सॉल्व कर लेंगे बच्चों। कितना है सर, 8100 को 1800 बना दिया है, 8100 को 1800 बना दिया है। अच्छा जी, 6300 का डिफरेंस है, और अभी इसको अपन अब रेक्टिफाई कर देंगे 20 सेकेंड्स के अंदर। तो cash purchases of 8100 from Raj was recorded as 1800। भाई सही एंट्री बना लो इसकी पहले सर, इसकी एंट्री बनेगी purchases account debited to cash. Raj मत लिखा देना भाई, इधर देखो कैश लिखा है, साफ साफ कैश लिखा है, नहीं तो तुम राज से एंट्री बना दो। Purchases account debited to cash, purchase debit होना चाहिए था 8100 से, डेबिट हो गया बेचारा 1800 से, कम से डेबिट हुआ है, है ना। परचेज को डेबिट होना चाहिए था 8100 से, डेबिट हो गया है 1800 से, कम से डेबिट हुआ है। तो एक काम करो भाई और डेबिट कर दो, एक काम करो उसको और डेबिट कर दो। तो यहाँ जाएगा परचेजेस अकाउंट डेबिटेड 6300, कम से डेबिट किया था ना, और टू कैश आओ। अब कैश को कितने से क्रेडिट होना चाहिए था सर, 8100 से ही क्रेडिट होना चाहिए था, लेकिन रिकॉर्ड कितना हो गया सर 1800, कम से क्रेडिट हुआ है। तो एक काम करो और क्रेडिट कर दो। लो भाई यहाँ पे आपके मैंने जो एरर्स हैं वो आपको रेक्टिफाई करना सिखा दिया है। और आगे चलते हैं बच्चों, अभी तो बहुत प्रैक्टिस करनी है हम लोगों को। अब यहाँ आइए आप, अब यहाँ देखेंगे ना, अब यहाँ एक थोड़ा सा हो सकता है आपने कन्फ्यूजन हो जाए। क्या कन्फ्यूजन हो जाए कि यहाँ पर सर आप देखेंगे पोस्टेड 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 लिखा हुआ है, और आप तो कहते हो पोस्टिंग वाले वन साइडेड एरर होते हैं, लेकिन भाई यहाँ पे पोस्ट किसी और अकाउंट में होना था, पोस्ट किसी और अकाउंट में कर दिया है, तो फिर ये टू साइडेड एरर ही कहलाएगा। आ रही बात समझ में? वहां हमने देखा था कि सब्सिडरी बुक से पोस्टिंग हो रही थी कंसर्न्ड अकाउंट में, तो सब्सिडरी बुक में तो सही रिकॉर्ड हुआ था, पोस्टिंग गलत हो रही थी कंसर्न्ड अकाउंट। इधर क्या हो रहा है, जाना था किसी और अकाउंट में, पोस्ट कर दिया किसी और अकाउंट, तो भाई हो गए ना टू साइडेड एरर्स। अब देखो बच्चों इनको किस तरीके से रेक्टिफाई किया जाता है ये अपन लोग यहाँ पर देख लेते हैं। तो हम लोग लगभग लगभग क्वेश्चन नंबर 4 तक, बच्चा मतलब आप ये समझ लीजिए क्वेश्चन 4 तक हम पहुंच गए। आपको मैं जितने भी टाइप के एरर्स होते हैं ना सभी की प्रैक्टिस कराने वाला हूँ, सभी की प्रैक्टिस कराने वाला हूँ। यहाँ देखेंगे हम लोग भाई, <clears throat> यहाँ हमसे बोला जा रहा है, अच्छा एक चीज़ और याद रखना, अभी भी स्टेज वही चल रही है, स्टेज अभी भी before preparation of trial balance ही है, बस ये कि वन साइडेड की जगह हम टू साइडेड एरर पे आ गए। इनको फटाफट उठा लेते हैं। A credit sale of rupees 1700 to Krishna was posted to Kishan account. आ रही बात समझ में? एंट्री बनाओ मन में, एंट्री बनाओ मन में। A credit sale of rupees 1700 to Krishna, sir Krishna to sales इसकी एंट्री बननी चाहिए थी, लेकिन सर इसकी एंट्री तो हो गई किशन टू सेल्स।
इसकी करेक्ट एंट्री क्या बननी चाहिए थी? कृष्ण टू सेल्स। चलो यहाँ देखो, यहाँ देखो बच्चों, पहला केस सॉल्व करके दिखा रहा हूँ आपको। ये रही आपकी करेक्ट एंट्री, ठीक है। किसको बेचे गुड्स हमने? सर कृष्ण को। तो एक काम करो, इसकी करेक्ट एंट्री बनाओ। सर करेक्ट एंट्री बनेगी Krishna account debited to sales account 1700 और 1700 से। अब एक काम करो, इसकी रॉन्ग एंट्री बनाओ। सर हमसे ना कृष्ण की जगह किशन डेबिट हो गया है, तो इधर लिख दो अब Kishan account debited to sales account 1700 से। अब बना लो भैया, एक काम करो, इसकी रेक्टिफाइंग एंट्री। देखो कितना आसान है। डेबिट किसको होना चाहिए था? सर कृष्ण को, तो कृष्ण को डेबिट करेंगे 1700 से। क्रेडिट किसको करना था? सेल्स को। क्रेडिट भी किसको किया है? सेल्स को। होना भी कितने चीज थी? 1700 से। हुई भी कितनी है? 1700 से। कृष्ण सेल्स रेक्टिफाई हो चुके हैं। अब पकड़ो किशन को। किशन भैया गलती से डेबिट हो गए हैं, तो रेक्टिफाई करने के लिए क्रेडिट कर दो। आ गई होगी आप लोगों को यहाँ पर बात समझ में, और नहीं आई तो और प्रैक्टिस कर लेते हैं। A cash sales of rupees 1700 to Meena was posted to the credit of Meena. समझाता हूँ इसका मतलब क्या है, ये हो सकता है आपके लिए थोड़ा सा दिक्कत करे, लेकिन प्रैक्टिस करने से भाई सारी चीज़ें आसान हो जाती हैं। कैश सेल्स की एंट्री बनाना, कैश सेल्स की एंट्री होती है cash account debited to sales account, और मतलब क्रेडिट होना चाहिए था सेल्स को, क्रेडिट होना चाहिए था सेल्स को, आपने क्रेडिट किसको कर दिया? मीना को। आगे बात समझ में, ऐसे नहीं समझ में आ रही तो ऐसे भी समझा सकता हूँ कि इसकी जो करेक्ट एंट्री है, इसकी जो करेक्ट एंट्री है वो है कैश टू सेल्स, और आपने बना दी है कैश टू मीना। तो कैश में तो कोई गलती नहीं है, गलती किसमें है? सेल्स में और मीना में। आ रही बात समझ में? यहाँ देखो करेक्ट एंट्री है cash account debited to sales account, ये इसकी करेक्ट एंट्री है। कितने से? एक बार अमाउंट और चेक कर लेते हैं, क्रॉस चेक। सर 1700 से। तो बच्चे काम करो, इसकी करेक्ट एंट्री बना दो 1700 से। अब आपने इसको क्रेडिट कर दिया मीना को, तो मतलब इसकी एंट्री आपसे बन गई है cash account debited to Meena 1700 से। अब आप खुद ही ऑब्जर्व कर लो, डेबिट किसको होना चाहिए था? कैश को। डेबिट भी किसको? डेबिट भी कैश को ही किया है। कितने से डेबिट करना चाहिए था? 1700 से। डेबिट भी 1700 से किया, मतलब यह कैश में तो कोई गलती है ही नहीं। अब देखो <clears throat> क्रेडिट किसको होना चाहिए था करेक्ट एंट्री में? सर करेक्ट एंट्री में क्रेडिट होना चाहिए था सेल्स को। तो एक काम कर भैया, सेल्स को क्रेडिट कर दो उठा के, और आप देखो गलती से किसको क्रेडिट कर दिया है? सर मीना को। तो एक काम करो भाई, इसको रेक्टिफाई करने के लिए उठा के डेबिट कर दो, कितने से? 1700 से।
तो ये हो गया आपका ट्रांजैक्शन नंबर टू। देख रहे हैं आप लोग कितने स्मूथली हम लोग इसको सॉल्व कर पा रहे हैं बच्चों, बिल्कुल मक्खन की तरह जा रहा है। अब यहाँ देखेंगे next, a credit sale of old furniture to Prem 1700 was credited to sales account. वाह भाई वाह, पुराना फर्नीचर बेच रहे हो प्रेम को और लिख रहे हो सेल्स। भाई एसेट बेचने पे सेल्स अकाउंट नहीं खुलता, एसेट बेचने पे एसेट अकाउंट खुलता है। अब यहाँ देखो एक्चुअल में यहाँ क्या हुआ, यहाँ आपसे भाई गलत एंट्री और सही एंट्री की अगर हम बात करें तो इसकी करेक्ट एंट्री है प्रेम टू फर्नीचर। इसकी करेक्ट एंट्री क्या है, प्रेम टू फर्नीचर। आपसे गलती से हो गया भैया प्रेम टू सेल्स। अब देखो डायरेक्ट बनाएंगे क्या, अब की बार इसको डायरेक्ट रेक्टिफाई करेंगे क्या? हाँ जी सर डायरेक्ट रेक्टिफाई करेंगे, मन में एंट्री बना के। A credit sale of old furniture to Prem, मन में एंट्री बनाऊंगा, Prem account debited to furniture account, सही एंट्री हो गई। गलत एंट्री क्या हो गई सब, प्रेम टू सेल्स, मतलब भैया प्रेम में कोई गलती नहीं है, प्रेम से प्रेम करो। आ रही बात समझ में? तो Prem account debited to furniture इसकी एंट्री बननी चाहिए थी, Prem account debited to sales इसकी एंट्री बन गई है, प्रेम में कोई भी गलती नहीं है। अब किसको क्रेडिट होना चाहिए था, प्रेम टू फर्नीचर, सब फर्नीचर को क्रेडिट होना चाहिए था। तो भाई एक काम करो, फर्नीचर को क्रेडिट कर दो। सर गलती से किसको क्रेडिट कर दिया है, सेल्स को क्रेडिट कर दिया है सर, प्रेम टू सेल्स आपकी गलत एंट्री है, तो गलती से अगर सेल्स को हमने क्रेडिट किया है तो रेक्टिफाई करने के लिए डेबिट कर दो। लो बन गई रेक्टिफाइंग एंट्री। यहाँ देखिए a credit sale of old furniture to Rohan. अच्छा यहाँ थोड़ा सा मजा आने वाला है भाई। A credit sale of old furniture to Rohan for 1700 was posted as 7100। अब भाई इधर पे तो हमने क्या कर दी है, अकाउंट में भी गलती कर दी है क्या सर? अकाउंट में गलती नहीं करी है आपने, अमाउंट में गलती करी है। अरे बसन में a credit sale of furniture to Rohan 1700 का मैंने बच्चों यहाँ पे फर्नीचर बेचा है, किसको, रोहन को, और पोस्ट कर दिया मैंने उसको एज 7100। अब यहाँ देखना, थोड़ा दिमाग लगाना। पहली बात तो ये सब्सिडरी बुक से रिलेटेड ट्रांजैक्शन नहीं है, ये सब्सिडरी बुक से रिलेटेड ट्रांजैक्शन नहीं है, इसलिए यहां पर बच्चों ये जर्नल प्रॉपर से रिलेटेड ट्रांजैक्शन है। मतलब आपने जो एंट्री गलत ब-, बनाई होगी जर्नल प्रॉपर में, वो बननी चाहिए थी 1700 से, आपने एंट्री बना दी है बच्चों वहां पे 7100 से। ठीक है, मैं अभी इसको करके दिखा देता हूं मैं क्या कहना चाह रहा हूं। देखो यहां पे इसकी जो एंट्री है ना बच्चों, इसकी एंट्री है यहां पर रोहन टू, क्या बेच रहे हैं अपन उसको, फर्नीचर। इसकी एंट्री क्या है, रोहन टू फर्नीचर। अब रोहन टू फर्नीचर में रोहन को डेबिट होना चाहिए था 1700 से, वो डेबिट हो गया है 7100 से, ज़्यादा से डेबिट हो गया है, तो रेक्टिफाई करने के लिए क्रेडिट कर दो।
5400 से ज़्यादा से डेबिट हो गया, रेक्टिफाई करने के लिए क्रेडिट कर दो। अब आ जाओ फर्नीचर पे, टू फर्नीचर, फर्नीचर भी कितने से क्रेडिट होना चाहिए था, 1700 से, आपने उठा के कितने से कर दिया है, 7100 से कर दिया है, ज़्यादा से क्रेडिट कर दिया है। तो एक काम करो बच्चों, रेक्टिफाई करने के लिए उसे डेबिट कर दो। लीजिए देखिए कितना सिंपल है। बाकी कोई भी डाउट है तो मैं आपसे कहता ही हूँ, कमेंट सेक्शन में जाइए, उठा के कमेंट कर दीजिए। लास्ट वाला और देख लेते हैं, 10,000 paid for the electricity bill of the proprietor's resident, businessman के घर का भैया जो इलेक्ट्रिसिटी बिल है वो हमने भरना है, मतलब एक तरीके से ड्राइंग से, ये तो एक तरीके से ड्राइंग से आपने उठा के डेबिट कर दिया इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस। अरे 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 कितनी गड़बड़ हो रही है। तो किसको डेबिट होना चाहिए था, ड्राइंग्स को। यहाँ देखो ना भाई, फिर से देख लो यार, चलो एक बार यहाँ देखो किसको डेबिट होना चाहिए भाई, पर्सनल एक्सपेंस है ना, इलेक्ट्रिसिटी बिल किसका है, प्रोपराइटर का। किसको डेबिट होना चाहिए था, ड्राइंग्स को। आपने उठा के ड्राइंग्स की जगह इलेक्ट्रिसिटी को डेबिट कर दिया है 10,000 से। तो भाई क्या कह रहा हूँ मैं, किसको डेबिट होना चाहिए सर, ड्राइंग्स को। तो ड्राइंग्स अकाउंट को डेबिट करेंगे। गलती से किसको डेबिट कर दिया है सर, इलेक्ट्रिसिटी बिल को। तो इलेक्ट्रिसिटी बिल को रेक्टिफाई करने के लिए क्रेडिट कर देंगे, कितने से बच्चों, 10,000 और 10,000 से। अब नरेशन तो बनाना ही पड़ेगा आप लोगों को। ये सारे के सारे बच्चों मैंने आपको यहाँ पे कुछ करके दिखा दिए। अब यहाँ कुछ एरर्स ऑफ प्रिंसिपल हैं, इनसे ज़्यादा इजी तो बच्चों कुछ हो ही नहीं सकता है। तो ये तो बच्चों मैं कोशिश करूँगा कि आप लोगों के लिए यहीं आपको सॉल्व करके दिखा दूँ। <clears throat> ये तो यहीं सॉल्व हो जाएंगे। बहुत बहुत सबसे सिंपल जो होते हैं ना वो एरर्स ऑफ प्रिंसिपल ही होते हैं। Wages paid for the construction of office debited to wages account. अब मैं आपको जो बचपन से पढ़ाते चले आ रहा हूँ कि किसी भी एसेट के क्रिएशन में, किसी भी एसेट के क्रिएशन में अगर आप लोग कुछ भी एक्सपेंस करते हैं तो वो जो आपका एक्सपेंस है वो एक्सपेंस में नहीं जाता है, वो एसेट में जाता है। मतलब अगर मैं इसकी करेक्ट एंट्री बनाऊं तो बच्चे इसकी करेक्ट एंट्री बनेगी, इसकी करेक्ट एंट्री बनेगी building account debited, building account debited to cash account, इसकी करेक्ट एंट्री बनेगी। लेकिन बच्चों आपने बना दी है wages account debited to cash account. कर लो रेक्टिफाई। सर ये रही हमारी रेक्टिफाइंग एंट्री। डेबिट किसको होना चाहिए था, <clears throat> बिल्डिंग को, तो बिल्डिंग को डेबिट करेंगे। कैश में कोई गलती है कि नहीं सर, कैश तो क्रेडिट होना चाहिए था, क्रेडिट ही हुआ है। गलती किसमें सर, वेजेस गलती से डेबिट हो गया है तो वेजेस को क्रेडिट कर देंगे। अमाउंट देख लेते हैं कितना है सर, ट्वेंटी थाउजेंड, ट्वेंटी थाउजेंड।
सिर्फ देखोगे तो समझ में नहीं आएगा, खुद से लिखते भी चलो इनको, आ गई बात समझ में। Cartage paid for the newly purchase furniture 500 posted to cartage account, फिर वही गलती कर दी। फर्नीचर एसेट खरीदते वक्त कार्टेज दे रहे हो, एसेट खरीदते वक्त कोई भी एक्सपेंस करोगे एसेट में ही जाएगा, आपने उसको एक्सपेंस बना के डेबिट कर दिया। तो कायदे से यह है कि फर्नीचर को डेबिट होना चाहिए था, आपने कार्टेज को डेबिट कर दिया है। लो भाई बन गई इसकी एंट्री। सर इसकी रेक्टिफाइंग एंट्री बनेगी, फर्नीचर को डेबिट होना चाहिए था तो फर्नीचर को डेबिट कर दो। सर गलती से कार्टेज डेबिट हो गया तो रेक्टिफाई करने के लिए क्रेडिट कर दो। अमाउंट कितना है सर? 500 ओनली। लो भाई और आगे चलो, machinery purchase 50,000 pass through the purchase book. अरे क्या खरीदे हो भाई, मशीनरी, तो मशीनरी रिकॉर्ड करो ना, गुड्स क्यों बना रहे हो उसको। लो इसकी भी एंट्री बन गई। अब आप खुद ही बता दो, मशीनरी खरीदा, मशीनरी को डेबिट होना चाहिए था, गलती से परचेज डेबिट हो गया। अरे दो मिनट में बनेगा भाई इसका आंसर, दो मिनट में बनेगा यार, दो मिनट भी बहुत ज्यादा बोल दिया, बीस सेकंड में बनेगा। मशीनरी को डेबिट होना चाहिए था, मशीनरी को डेबिट कर दो, गलती से परचेज को डेबिट कर दिया, उसको उठा के क्रेडिट कर दो। So what will be the rectifying entry? Machinery account debited to purchases account fifty thousand, fifty thousand. लो भाई ओल्ड फर्नीचर था फिफ्टी फाइव थाउजेंड का, आपने सेल्स बुक के थ्रू भेज दिया, मतलब कायदे से इसकी एंट्री बननी चाहिए थी cash account debited to furniture, आपने बना दिया cash account debited to sales, तो कैश में कोई गलती नहीं है। क्रेडिट किसको होना चाहिए था? फर्नीचर को, आपने किसने क्रेडिट कर दिया? आपने उठा के सेल्स को क्रेडिट कर दिया। तो किसको क्रेडिट होना चाहिए था? फर्नीचर को, तो फर्नीचर को क्रेडिट करेंगे। गलती से किसको क्रेडिट कर दिया है? सेल्स को, तो उसको उठा के डेबिट कर देंगे। तो एंट्री इसकी रेक्टिफाइंग एंट्री क्या बन जाएगी? Sales account debited to furniture account. आ रही बात सुन में। इसके बाद आते हैं बच्चों हम लोग अगले टॉपिक पे, rectification of errors of omission. ये भी बहुत ही सिंपल होता है क्योंकि इसकी जो एक्चुअल में जनरल एंट्री होती है ना, वही जनरल एंट्री बनानी। भाई कोई ट्रांजैक्शन को अगर आप रिकॉर्ड करना भूल गए तो भाई रिकॉर्ड कर दो। अगर आप किसी ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करना भूल गए तो आप उसको रिकॉर्ड कर दो। चलिए तो क्वेश्चन रीड कर लेते हैं बच्चों। क्वेश्चन में हमसे बोला जा रहा है pass necessary journal entries to rectify the following errors. और जैसे कि बच्चों हमको पहले ही पता है कि सारे के सारे एरर्स एरर्स ऑफ ओमिशन है, और मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही एक्सप्लेन किया है कि एरर ऑफ ओमिशन की सबसे अच्छा तरीका यही है कि बस आप उसका जो एक्चुअल जर्नल एंट्री होता है वो जर्नल एंट्री पास कर दीजिए। तो यहाँ पे बच्चों देख लेते हैं इसको किस तरीके से सॉल्व किया जाएगा। तो यहाँ हम लोग पहुंच चुके हैं लगभग लगभग क्वेश्चन नंबर सिक्स के आसपास, और यहाँ एक एक करके बच्चों हम इसको देखेंगे। सबसे पहले आपसे बोला जा रहा है कि a credit sale of rupees ten thousand to Ram omitted to be recorded in the books. देखिए कितना सिंपल है, यहां पर आपने गुड्स बेचे हैं किसको? राम को। कितने के गुड्स बेचे हैं सर? टेन थाउजेंड के, और आप उसको रिकॉर्ड करना ही भूल गए। भाई रिकॉर्ड करना भूल गए तो एक काम करिए, रिकॉर्ड कर लीजिए। क्या एंट्री बनेगी अगर आपने राम को गुड्स बेचे हैं तो? Sir Ram's account debited to sales account, that's it. और कुछ दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं है। टेन थाउजेंड, टेन थाउजेंड, नरेशन कैसे लिखेंगे? नरेशन इसका बनेगा goods sold to Ram omitted to be recorded comma now recorded, कि हमने गुड्स बेचे थे राम को, हम उसे रिकॉर्ड करना भूल गए, लेकिन अब हमने उसे रिकॉर्ड कर लिया है। यहां देखेंगे number 2, goods costing rupees 2000, sales price जिसकी 2400 है, taken by the proprietor were not recorded anywhere. भाई ड्राइंग्स हुई है यहां पर और आप ड्राइंग्स को रिकॉर्ड करना भूल गए, तो एक काम करिए, ड्राइंग्स को रिकॉर्ड कर लीजिए। तो क्या एंट्री बनेगी? ड्राइंग्स अकाउंट डेबिटेड। क्या विड्रॉ किया इसने? सर इसने ना गुड्स विड्रॉ किए। और सर आपने हमको जर्नल में सिखा चुके हैं कि सेल्स के अलावा बिजनेस में जब कभी भी गुड्स कम होते हैं हमेशा परचेज अकाउंट को क्रेडिट किया जाता है, तो यहां जाएगा टू परचेजेस अकाउंट। अब आपको भी पता है कि सेल्स प्राइस ली जाएगी, कॉस्ट प्राइस सर यहां पे ली जाएगी cost price, because we are not selling goods here. Next देखिए, अब इतना लंबा चौड़ा ट्रांजैक्शन है और देखना इसके अंदर कुछ भी नहीं निकलेगा। Goods sold for rupees 4200 to Hari on credit were omitted from the accounts, although cash received subsequently from his stand posted to his account. क्या इसका मतलब? भाई इसका मतलब कुछ भी नहीं है। इसका मतलब ये है कि हमने गुड्स बेचे थे हरी को क्रेडिट पे, वो चीज़ हम रिकॉर्ड करना भूल गए, ऑल्दो हमने उससे कैश रिसीव कर लिया। तो ये कैश बाद में रिसीव होगा, पहले गुड्स बेचने की एंट्री बनाई जाएगी, लेकिन आपने गुड्स बेचने की एंट्री बनाई नहीं है और कैश जो रिसीव किया उसकी एंट्री बना ली। तो गलती समझ में आ गई कि आपने जो गुड्स बेचे थे हरी को, आपने उसको रिकॉर्ड करना भूल गए। तो जो आपने गुड्स बेचे थे हरी को बच्चों, उसको रिकॉर्ड करने की एंट्री बना लो। तो ये हो जाएगा Hari's account debited to sales account. कितने गुड्स बेचे थे सर? 4200, तो यहां लिख दो बच्चों 4200, दैट्स इट। और last, a credit sale of old furniture to Mahesh for rupees 500 omitted to be posted. तो एक चीज देख लो बच्चों, सबसे पहली बात तो कि ये जो है ट्रांजेक्शन, ये जर्नल प्रॉपर से रिलेटेड ट्रांजेक्शन है, ये जर्नल प्रॉपर से रिलेटेड ट्रांजेक्शन है, तो ये अपने आप में बच्चों टू साइडेड एरर की कैटेगरी में ही आएगा। इन शॉर्ट आपने महेश को फर्नीचर बेचा था और आप उसको रिकॉर्ड करना भूल गए, तो एंट्री क्या बन जाएगी इसकी? Mahesh account debited to furniture account. कितने का फर्नीचर है सर? ये फर्नीचर है यहाँ पर 500 का, तो हम लिख देंगे 500। नरेशन का बच्चों मैंने आपको आइडिया दे दिया किस तरीके से बनाना है। Furniture sold to Mahesh omitted to be recorded now recorded, इस तरीके से बच्चों यहाँ पर आपको इसका बनाना है। तो ओमिशन मैंने जैसा कि आपको सिखाया, और एक चीज मैं आपको बता दूं बच्चों, ये जो ओमिशन था ना, ये आपका आपने देखा होगा कि दो तरीके के ओमिशन मैंने आप लोगों को बताए थे। एक होता है कंप्लीट ओमिशन और एक होता है पार्शियल ओमिशन। तो ये कौन सा ओमिशन था? ये सारे के सारे कंप्लीट ओमिशन थे, इसमें हम ट्रांजैक्शन के दोनों ही एस्पेक्ट्स को रिकॉर्ड करना भूल गए थे। और बच्चों अब मैं आ रहा हूं यहां पर जो सबसे इंपॉर्टेंट है आपके लिए, और जनरली ऑब्जर्व किया गया है कि एग्जाम में जो टीचर्स होते हैं इस वाले पार्ट से ज़्यादा पूछते हैं आप लोगों से, लेकिन कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए हमने ये सारी चीज़ें पढ़ रहे थे।
अब हम आते हैं स्टेजेस के बारे में, मैंने आपको बताया था, अगर आपको याद होगा तो। स्टेजेस के बारे में सर आपने क्या बताया था कि सर इसमें तीन स्टेजेस होती हैं। Before preparation of trial balance वो मैंने कंप्लीट कर दिया है, उसमें वन साइडेड एरर और टू साइडेड एरर कैसे रेक्टिफाई करते हैं दोनों आपको समझा दिया। एक बार फिर से आपको याद कराऊंगा यहाँ पर कि जो वन साइडेड एरर होते हैं उसके लिए आपको अकाउंट के अंदर जाके स्टेटमेंट पास करना पड़ता है, और अगर वो टू साइडेड एरर होते हैं तो आपको उसकी एंट्री बनानी होती है। अब आ चुके हैं हम लोग सेकंड स्टेज पे, और थर्ड स्टेज तो हमारे syllabus में होती ही नहीं है। तो सेकंड स्टेज में हमसे बोला जा रहा है rectification of errors after preparation of trial balance but before preparation of final accounts. अब यहां पर क्या होने वाला है अच्छे से समझना, यहां पर क्या होने वाला है अच्छे से समझना। अगर वो वन साइडेड एरर है तो यहां पे मुझे सस्पेंस अकाउंट की मदद लेनी पड़ेगी। क्या होता है सस्पेंस अकाउंट बहुत डिटेल में बताने वाला हूं। और अगर वो टू साइडेड एरर है तो विथ और विदाउट सस्पेंस आपको वहां पे उसकी एंट्री बनानी पड़ेगी। मतलब वन साइडेड एरर है तो सस्पेंस तो आएगा ही आएगा, और टू साइडेड एरर है तो उसमें सस्पेंस अकाउंट खुल भी सकता है और नहीं भी खुल सकता है। और फिलहाल मुझे आप लोगों को अब यह समझाना है कि भाई सस्पेंस अकाउंट का बर्थ होता कहां से, एग्जैक्टली सस्पेंस अकाउंट अपने आप में है क्या। तो जैसे कि हम लोग देख रहे हैं बच्चों, स्टेज कौन सी मेरी, सर स्टेज नंबर टू पे पहुंच चुके हैं अपन लोग। ध्यान से समझना बच्चों, यहाँ पे स्टेज हमारी कौन सी है सर, स्टेज हम लोग टू पे पहुंच चुके हैं। और स्टेज टू हमसे क्या कहता है, after preparation of trial balance. और स्टेज हमसे क्या कहता है, after preparation of trial balance. मतलब इस तरीके से हमारा जो ट्रायल बैलेंस है बच्चों वो प्रिपेयर हो चुका है। अब आपने देखा कि यहाँ पे आपके डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्या होंगे, एसेट्स और लाइबिलिटीज होंगे। यहाँ पर आपके डिफरेंट डिफरेंट टाइप के एसेट्स और लाइबिलिटीज होंगे। जैसे एग्जांपल के फॉर्म में ले लेता हूँ कि भाई यहाँ पर हमारे पास कैपिटल है कितने का, सर टेन थाउजेंड रुपीज़ का। इसके अलावा बच्चों हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं कि हमने लोन लेके रखा है यहाँ पे कितने का, सर फाइव थाउजेंड का। कुछ भी एग्जाम्पल बना लो भाई, कुछ भी एग्जाम्पल बना लो। सर हमारे पास यहाँ पर जो है फर्नीचर है, फर्नीचर है हमारे पास कितने का, सर सेवन थाउजेंड का। इसके अलावा और ले लो, चलो स्टॉक है सर हमारे पास, हमने स्टॉक लेके रखा है यहाँ पर कितने का, सर वन थाउजेंड रुपीज़ का। और बढ़ते हैं यहाँ पर कितना हो रहा है अभी तक, तो सर ये हो गया एट थाउजेंड और इधर हो रहा है फिफ्टीन। और हमें कुछ एसेट चाहिए होंगे, एक काम करो चलो मशीनरी ले लेते हैं, परचेज ले लेते हैं। अब यहाँ ध्यान से देखिएगा, तो यहाँ कितना हो रहा है सर फिफ्टीन थाउजेंड और यहाँ कितना हो रहा है एट थाउजेंड, मतलब मुझे सेवन थाउजेंड की और ज़रूरत है। तो मशीनरी को बना देता हूँ मैं कितने का, सिक्स थाउजेंड का, और परचेज को बना देता हूँ फाइव हंड्रेड का। ये एक इमेजिनरी ले रहा हूँ भाई, जरूरी नहीं है बिल्कुल एग्जैक्ट ऐसा ही हुआ होगा, इमेजिनरी यहाँ पे एक सिचुएशन क्रिएट करने की कोशिश कर रहा हूँ। और यहाँ पे बच्चों एक चीज़ मुझे बताओ कि दोनों साइड बराबर आ रहे हैं क्या? दोनों साइड बराबर नहीं आ रहे हैं ना। आप देखेंगे यहाँ पर कितना आ रहा है फिफ्टीन थाउजेंड और यहाँ पर कितना आ रहा है सर फोर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, मतलब हमसे कुछ ना कुछ गलती हो गई होगी, हमसे कुछ ना कुछ गलती हो गई होगी। और अब गलती पकड़ में नहीं आ रही तो क्या मैं चुपचाप खाली बैठा रहूं? अगर गलती पकड़ में नहीं आ रही है तो क्या मैं चुपचाप खाली बैठा रहूं? नहीं नहीं भाई, हमको तो टाइम पर अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बना के देने ही पड़ते हैं, हमको तो टाइम पर अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाकर देने ही पड़ते हैं। तो टेम्पररी बेसिस पे, टेम्पररी बेसिस पे अपने ट्रायल बैलेंस को बराबर करने के लिए जिस तरफ शॉर्टेज होती है ना उस तरफ सस्पेंस अकाउंट खोल दिया जाता है। टेम्पररी बेसिस पे अपने ट्रायल बैलेंस को टैली करने के लिए जिस तरफ शॉर्टेज होती है बच्चों उस तरफ यहां पर सस्पेंस अकाउंट खोल दिया जाता है। और अब, अब इस सस्पेंस अकाउंट के साथ क्या होगा, इस सस्पेंस अकाउंट के साथ जैसे जैसे गलतियां पकड़ में आती जाएंगी, जैसे जैसे गलतियां पकड़ में आती जाएंगी, आपका जो सस्पेंस अकाउंट है वो धीरे धीरे उसका बैलेंस खत्म होता चला जाएगा। और अगर आपने सारे एरर्स को रेक्टिफाई कर लिया है तो आपके सस्पेंस अकाउंट का जो बैलेंस है वो हो जाएगा निल, वो हो जाएगा जीरो। तो कॉन्सेप्ट बच्चों मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा कि अब हम स्टेज टू पे आ चुके हैं और अगर हमसे कुछ गलतियां हुई हैं तो हमारा ट्रायल बैलेंस टैली नहीं हो रहा होगा। ट्रायल बैलेंस को टेम्परेरी बेसिस पे टैली करवाने के लिए हमने यहाँ पे एक अकाउंट खोल दिया होगा जिसको बोला जाता है सस्पेंस अकाउंट। अब धीरे धीरे करके मैं एरर्स को क्या करूंगा, रेक्टिफाई करूंगा, और जैसे जैसे एरर्स रेक्टिफाई होते चले जाएंगे एक टाइम आएगा कि आपका जो सस्पेंस अकाउंट है उसका बैलेंस हो जाएगा निल, जीरो। यहां देखते हैं बच्चों किस तरीके से किया जाएगा। अब इसको पहले थोड़ी सी थ्योरी समझ लेते हैं। चलिए सेकंड स्टेज पे आ चुके हैं अपन लोग, सेकंड स्टेज पे आ चुके हैं। When errors are detected after the trial balance has been prepared, they are rectified in the following manner. हमको उसको किस तरीके से रेक्टिफाई करना है उसका स्टेप्स यहाँ पे आपको बताया जा रहा है। और जैसे कि मैंने आपसे कहा है कि भाई वन साइडेड एरर है कि टू साइडेड एरर है उसके ऊपर डिपेंड करेगा। अगर वन साइडेड एरर है तो वो सस्पेंस के साथ ही रेक्टिफाई होगा, और अगर वो टू साइडेड एरर है तो उसमें सस्पेंस आ भी सकता है और नहीं भी आ सकता है। अभी मैं आपको बताता हूँ कैसे। तो यहाँ हम देखेंगे बच्चों, यहाँ हम देखेंगे in case errors affecting the trial balance और वन साइडेड एरर, अगर वो वन साइडेड एरर है तो क्या करना है। The difference in the trial balance is placed in the trial balance under the head suspense account. थोड़ी देर पहले आपको मैं यही समझा रहा था कि अगर हमसे कुछ गलतियां हुई हैं और अगर वो वन साइडेड एरर्स हैं तो डेफिनेटली उसके कारण हमारा ट्रायल बैलेंस टैली नहीं होगा, और अगर ट्रायल बैलेंस टैली नहीं हो रहा है तो टेम्पररी बेसिस पे एक अकाउंट ओपन कर दिया जाता है जिसे क्या बोला जाता है, suspense account. Thereafter one sided errors will be rectifying by pass, passing a journal entry either debiting और क्रेडिटिंग द सस्पेंस अकाउंट। अब उस गलती को रेक्टिफाई करने के लिए सस्पेंस अकाउंट की मदद से हम एक जर्नल एंट्री पास करते हैं और उन एरर्स को क्या कर लेते हैं बच्चों, रेक्टिफाई कर लेते हैं। कैसे करते हैं अभी हम लोग यहाँ पर समझने वाले हैं। अब ये रहा बच्चों आपका सस्पेंस अकाउंट जो कि हम लोगों ने थोड़ी देर पहले डिस्कस किया था। थ्योरेटिकली देख लेते हैं इसको क्या कह रहे हैं लोग हमसे। Suspense account is the account to which the amount being the difference in trial balance is temporarily placed. Is temporarily placed. वापस से समझने की कोशिश करेंगे। सस्पेंस अकाउंट एक ऐसा अकाउंट है जिसे इसलिए ओपन किया जाता है कि अगर हमारे ट्रायल बैलेंस टैली नहीं हो रहा है तो टेम्पररी बेसिस पे उसको टैली करवाने के लिए हम कौन सा अकाउंट खोल देते हैं, suspense account. If the total of debit side is short, अगर डेबिट साइड में शॉर्ट है तो आपको डेबिट साइड में सस्पेंस अकाउंट खोलना है, और अगर आपका क्रेडिट साइड में शॉर्ट है, अगर आपका क्रेडिट साइड में शॉर्ट है तो वो सस्पेंस का बैलेंस कहां खोला जाएगा, क्रेडिट साइड में खोला जाएगा।
आगे बात समझ में, आगे देखिए, the difference is placed in the suspense account so that final accounts are prepared without delay. तो ये तो मैं आपसे कह रहा था कि अगर मेरा ट्रायल बैलेंस गलत है या अगर मेरा ट्रायल बैलेंस टैली नहीं हो रहा है, इसका मतलब मुझसे कुछ ना कुछ गलतियां हुई। तो क्या मैं गलतियां जब तक सुधर नहीं जाती तब तक बैठा रहूंगा क्या? नहीं भाई, हमको तो टाइम पर अपना फाइनल अकाउंट्स मतलब trading and profit and loss account और बैलेंस शीट बना के दिखाना होता है। तो अगर आपको ये चीज़ बनाकर दिखानी है और ट्रायल बैलेंस गलत है तो क्या करें, बैठे रहे? नहीं नहीं नहीं, आप टेम्पररी बेसिस पे एक काम करिए, सस्पेंस अकाउंट में बैलेंस डाल दीजिए, फिर जैसे जैसे आपकी गलतियां सुधरते चली जाएंगी सस्पेंस अकाउंट खुद ब खुद खत्म होता चला जाएगा। यहां देख सकते हैं बच्चों आप लोग, ये जानबूझ के मैंने यहां पर लिया है, ये मैंने जानबूझ के लिया है कि अगर ये before preparation of trial balance होगा तो इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया जाएगा, और अगर ये after preparation of trial balance होगा तो इसे कैसे सॉल्व किया जाएगा। आ रही बात समझ में? तो यहाँ पर बच्चों इसका एक कंपैरिजन मैं आप लोगों को देने वाला हूँ सो डेट आपको कॉन्सेप्चुअली ये चीज़ क्लियर हो जाए। तो यहाँ हम देखेंगे इसको बिफोर और आफ्टर में, है ना, क्योंकि यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं विदाउट सस्पेंस अकाउंट और विद सस्पेंस अकाउंट। तो जो विदाउट सस्पेंस अकाउंट होता है ना, ये होता है before preparation of trial balance, और जो विथ सस्पेंस अकाउंट होता है ना बच्चों, ये होता है after preparation of trial balance. तो अगर मैं बात करूं यहां पर विदाउट प्रिपरेशन, मतलब मैं बात कर रहा हूं यहां पर, मैं यहां पर बात कर रहा हूं किस चीज की, मैं स्टेज नंबर वन की बात कर रहा हूं। तो एक ही क्वेश्चन लिया है बच्चों मैंने, जिसके अंदर आपको कंपेरिजन करके मैं दोनों स्टेजेस समझाने वाला हूं। Before preparation of trial balance, और यही गलती अगर ट्रायल बैलेंस बनने के बाद होती है तो कैसे रेक्टिफाई किया जाएगा। तो एक ही दोनों stage, stage one trial balance बनने के पहले, स्टेज टू ट्रायल बैलेंस बनने के बाद। पूरा कॉन्सेप्ट वापस से समझेंगे हम लोग। ट्रायल बैलेंस बनने के पहले मतलब अभी मेरे लेजर अकाउंट ओपन है, उनके अंदर बैलेंसिंग नहीं हुई है। अगर वन साइडेड एरर है तो उस अकाउंट के अंदर घुस के स्टेटमेंट पास करके मैं उसको क्या करूंगा, रेक्टिफाई करूंगा। और टू साइडेड एरर है तो एंट्री बना दूंगा। After preparation of trial balance में अगर वो वन साइडेड एरर है तो with the help of suspense account हम उसे रेक्टिफाई करेंगे, और अगर टू साइडेड एरर है तो हो सकता है सस्पेंस अकाउंट की जरूरत पड़े या फिर ना भी पड़े। तो यहां देख लेते हैं बच्चों फटाफट, अब ज़्यादा नहीं बचा है क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं थोड़े कॉन्सेप्ट्स मेरे पास और हैं, और फिर लगभग लगभग हमारे जो चैप्टर है ये पूरा का पूरा कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ देखिए, sales book has been total eight thousand short, sales book has been total eight thousand short. तो यहाँ देखेंगे कि अगर ये before preparation of trial balance है तो इसको कैसे रेक्टिफाई किया जाएगा। तो पहली बात तो भाई ये वन साइडेड एरर है कि सेल्स बुक को आपने एट थाउजेंड रुपीज कम टोटल किया है, ठीक है, फाइन। अब यहाँ देखो, मुझे बताओ सेल्स का कौन सा बैलेंस होता है? सर क्रेडिट। कम से क्रेडिट किया है कि ज़्यादा से? सर कम से, कम से क्रेडिट किया है तो और क्रेडिट कर देंगे। तो यहाँ लिख देंगे क्रेडिट करने के लिए बच्चों क्या लगाना पड़ता है? सर बाय। क्रेडिट करने के लिए क्या लगाना पड़ता है? By, by under casting of sales book.
रुपीज एट थाउजेंड। कुछ याद आ रहा है? कुछ याद आ रहा है? इसी तरीके से रेक्टिफाई किया था। अब इधर आ जाओ। अब पहले मैं आपको कॉन्सेप्चुअली सिखाऊंगा, फिर जल्दी से इसकी ट्रिक दे दूंगा। कॉन्सेप्चुअली समझने की कोशिश करेंगे बच्चों। ये रहा आपका ट्रायल बैलेंस। कॉन्सेप्चुअली समझने की कोशिश करेंगे। ये रहा हमारा ट्रायल बैलेंस। अब यहाँ पे क्या हुआ कि सेल्स अकाउंट जो है वो आपका एट थाउजेंड रुपीज़ से आपने कम टोटल किया है, तो ये हमारा डेबिट साइड होता है, ये हमारा क्रेडिट साइड होता है। सेल्स का कौन सा बैलेंस होता है सर? क्रेडिट। क्रेडिट साइड में आपने एट थाउजेंड रुपीज़ कम लिखे, तो आपने एट थाउजेंड रुपीज़ अगर कम लिखे तो उसको बैलेंस करने के लिए, उसको बैलेंस करने के लिए आपने यहाँ पे सस्पेंस अकाउंट खोल दिया होगा। ऐसा हुआ होगा ट्रायल बैलेंस बनने के बाद। मतलब आपने ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड करते वक्त सेल्स अकाउंट को आठ हज़ार से कम टोटल किया है। अब इससे क्या बनेगा सर? ट्रायल बैलेंस बनेगा। तो सेल्स में एट थाउजेंड रुपीज़ कम जा रहे हैं तो क्रेडिट साइड क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। हमको ये गलती नहीं पता थी, तो टेम्पररी बेसिस पे इसको बराबर करने के लिए मैंने यहाँ पे सस्पेंस अकाउंट खोल दिया होगा। Is that clear? अब इस गलती को सुधारना है मुझे, अब इस गलती को सुधारना है मुझे। देखो बच्चों कैसे सुधारा जाएगा, ठीक, ध्यान से समझना। सेल्स को क्या होना चाहिए था? क्रेडिट। कितने से क्रेडिट होना चाहिए था सर? उसको एट थाउजेंड रुपीज़ से और क्रेडिट होना चाहिए था। तो एक काम करो, उसको एट थाउजेंड रुपीज़ से और क्रेडिट कर दो, उसको एट थाउजेंड रुपीज़ से और क्रेडिट कर दो। तो जो चीज़ होनी थी वो चीज़ हो गई। अब मैंने उसके पहले यहाँ पे सस्पेंस अकाउंट लिख के रखा है, कहाँ पे? क्रेडिट साइड में। अब ये गलती तो सुधार दी ना भाई। देखो ऐसा है ना कि यहाँ आना क्या चाहिए था, यहाँ आना चाहिए था सेल्स। कितने से? एट थाउजेंड से। क्रेडिट में डाल दिया मैंने एट थाउजेंड, और उसकी जगह मैंने क्या खोल के रखा है? सस्पेंस। अब इसकी कोई जरूरत नहीं है, तो इसको उठा के क्या कर दूंगा मैं? डेबिट कर दूंगा। इसको उठा के मैं क्या कर दूंगा? डेबिट कर दूंगा। तो मेरी एंट्री बन जाएगी बच्चों यहाँ पे suspense account debited to sales account. तो ये मैंने आपको कॉन्सेप्ट वाइज समझा दिया कि यहाँ पर अगर हमने सेल्स का एट थाउजेंड का कम टोटल किया होगा तो टेम्पररी बेसिस पे उसको बैलेंस करने के लिए आपने सस्पेंस अकाउंट खोल दिया होगा। अब आप एक काम करो, सेल्स में आठ हज़ार कम गए, सेल्स में आठ हज़ार डाल दो, हो गया, एरर रेक्टिफाई हो गया। अब सस्पेंस की जरूरत नहीं है, तो इसको पहले क्या किया था? डेबिट। तो रेक्टिफाई करने के लिए क्या कर दूंगा बच्चों, इसको पहले क्या किया था? क्रेडिट। तो रेक्टिफाई करने के लिए क्या कर दूंगा? डेबिट। तो एंट्री बन जाएगी suspense account debited to sales account. तो ये तो हो गया बच्चों हमारा फंडामेंटल। अब मैं इसको ट्रिक से आपको सॉल्व करना सिखाता हूं। यहां जाइए, goods of rupees fifteen hundred return by Shiv and company have not been recorded. Identify करो भाई, आइडेंटिफाई करो। रिकॉर्डेड बोला है मतलब ये टू साइडेड एरर है, ये टू साइडेड एरर है। तो गुड्स हमारे रिटर्न करें किसने? शिव एंड कंपनी ने। पर तो सबसे पहले ये पता लगाओ भाई, ये परचेज रिटर्न है कि सेल्स रिटर्न है? सर ये सेल्स रिटर्न का केस है। किस चीज़ का केस है? सेल्स रिटर्न का केस है। शिव एंड कंपनी ने हमको गुड्स रिटर्न करें कितने के? फिफ्टीन हंड्रेड के। तो यह एक अच्छी चीज़ मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि ये टू साइडेड एरर हो गया है। तो यहाँ एंट्री बनेगी sales return account debited to Shiv and company. कितने से सर? 1500 से। यहां पर भी बच्चों यही एंट्री बनेगी। सर सस्पेंस आएगा क्या? मैंने आपसे क्या कहा था, टू साइडेड एरर में सस्पेंस आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता है। सस्पेंस तब आता है जब किसी तरफ शॉर्टेज होती है। तो यहां इसकी एंट्री बनेगी, सेम एंट्री यहां पर भी बनेगी, sales return account debited to Shiv and company 1500 से। नेक्स्ट देखिए, goods purchased of rupees 2500 was posted to the debit of the supplier Ravi. अब यहाँ पे ध्यान से देखना, सबसे पहली बात तो परचेज बुक से रिलेटेड ट्रांजैक्शन है, सब्सिडरी बुक से रिलेटेड ट्रांजैक्शन है, रिकॉर्डेड होता तो टू साइडेड एरर होता, पोस्टेड लिखा है तो वन साइडेड एरर है। Is that clear? अब गुड्स परचेज करने की एंट्री बनाओ, purchases account debited to Ravi, purchases account debited to Ravi. और मैंने आपको क्या बताया कि जब पोस्टेड लिखा रहता है तो सब्सिडरी बुक में गलती नहीं होती है, कंसर्न अकाउंट के अंदर गलती होती है। तो यहाँ गलती किसमें निकल कर आएगी? रवि में। एंट्री बनाओ मन में, सर एंट्री बनाएंगे मन में तो इसकी एंट्री बनकर आएगी purchase account debited to Ravi. तो रवि को क्रेडिट होना चाहिए था कितने से? 2500 से। हमने रवि को क्या कर दिया है सर? डेबिट कर दिया है कितने से? 2500 से। कुछ याद आ रहा है? ऐसा पढ़ा चुका हूं ना मैं आपको कि डेबिट करना था और अगर क्रेडिट कर दिया डबल अमाउंट से रेक्टिफाई करना पड़ता है, क्रेडिट करना था डेबिट कर दिया डबल अमाउंट से रेक्टिफाई करना पड़ता है। तो यहां इसको क्रेडिट करना चाहिए था हमको 2500 से, हमने उसको क्रेडिट कर दिया है बच्चों, यहां पर क्रेडिट की जगह डेबिट कर दिया। अब मुझे उसको रेक्टिफाई करने के लिए 5000 रुपीज से क्रेडिट करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा सर? क्रेडिट। यहां देखेंगे तो इस गलती को रेक्टिफाई करने के लिए क्या करूंगा मैं, वापस से समझा देता हूं। सर रवि को क्रेडिट होना चाहिए था 2500 से, क्रेडिट तो किया नहीं, डेबिट कर दिया 2500 से, अब डबल अमाउंट से मुझे इसको क्रेडिट करना पड़ेगा। तो मैं लिखूंगा by posting on wrong side, गलत साइड पोस्टिंग कर दी थी इसलिए अब मैं उसको उठा के क्रेडिट कर दूंगा। अब यहां देखो बच्चों, यहां देखो, मुझे उसको क्या करना चाहिए था? क्रेडिट, मैंने उसको क्या कर दिया? डेबिट। आ रही बात सुनने? तो अगर क्रेडिट का आपने उसको डेबिट कर दिया ना, तो मैं बताऊं आपको, क्रेडिट साइड खाली हो गई होगी, कितने से खाली हो गई होगी? 5000 से। क्रेडिट साइड खाली हो गई होगी कितने से? 5000 से खाली हो गई होगी। तो आपने क्रेडिट साइड में टेम्पररी बेसिस पे क्या खोल दिया होगा? सस्पेंस अकाउंट। आ रही बात समझ में? अब क्या करूंगा मैं, तो क्रेडिट साइड पे मैंने क्या खोल दिया होगा? सस्पेंस अकाउंट। अब रेक्टिफाई करने के लिए मैं उसको क्या कर दूंगा? डेबिट कर दूंगा। तो यहाँ जाएगा suspense account debited to Ravi's account. हालांकि मैं इसका एक शॉर्टकट बच्चों आप लोगों को देता हूँ, बड़ा ही सिंपल सा फंडा है। रवि को क्या होना चाहिए था? क्रेडिट, कितने से? 2500 से। हमने क्या कर दिया उसको? डेबिट।
तो अब हम उसको क्रेडिट करेंगे कितने से? फाइव थाउजेंड से। तो फिर डेबिट में क्या जाएगा? एंट्री बनाने के लिए भाई हमारे पास कुछ ना कुछ तो दो साइड होनी चाहिए, तो फिर डेबिट में क्या खोल देना? सस्पेंस। तो इन शॉर्ट आप मैं आपको बताता हूं, जो चीज डेबिट करना है डेबिट कर दो, जो चीज क्रेडिट करना है क्रेडिट कर दो, मतलब जो चीज होनी है वो कर दो, और जिस तरफ शॉर्टेज आ रही ना उस तरफ सस्पेंस अकाउंट खोल दो। इसको क्रेडिट होना चाहिए था ट्वेंटी फाइव हंड्रेड से, नहीं किया, डेबिट कर दिया ट्वेंटी फाइव हंड्रेड से। रेक्टिफाई करने के लिए फाइव थाउजेंड से क्रेडिट कर दो, शॉर्टेज किस तरफ आ रही है? डेबिट साइड में, क्या खोल दो? सस्पेंस अकाउंट। एकदम क्लियर। चलते हैं बच्चों अगले ट्रांजैक्शन की तरफ। यहां देखते हैं ट्रांजैक्शन नंबर फोर में हमसे क्या बोला जा रहा है? Furniture purchase from Gulab and company of rupees ten thousand has been entered in the purchase book. अरे भाई एसेट खरीद रहे हैं आप, क्या खरीद रहे हैं? एसेट खरीद रहे हैं, तो वो एसेट अकाउंट के अंदर जाना चाहिए था, लेकिन गलती से किसमें चला गया? परचेज अकाउंट के अंदर चला गया। ये इसका मतलब हुआ। एंटर्ड में आपको हमेशा बताता हूं कि भैया एंटर्ड और रिकॉर्डेड हमेशा टू साइडेड एरर होते हैं, मतलब कायदे से देखा जाए तो इसकी करेक्ट एंट्री बनेगी furniture account debited to Gulab and company, लेकिन आपने क्या बना दी? Purchase account debited to Gulab and company. तो भाई गुलाब एंड कंपनी तो पहले भी क्रेडिट होना था, बाद में भी क्रेडिट हो रहा है, तो गुलाब एंड कंपनी में कोई भी गलती नहीं है। गलती किसमें कि साहब डेबिट किसको होना चाहिए था? फर्नीचर को, तो फर्नीचर को डेबिट करेंगे। डेबिट किसको होना चाहिए था? फर्नीचर को, तो फर्नीचर को डेबिट करेंगे। गलती से किसको डेबिट कर दिया है? परचेज को, तो रेक्टिफाई करने के लिए क्रेडिट कर देंगे। दैट्स इट. और बच्चों यहां पर भी आप देखेंगे किसी तरीके की कोई शॉर्टेज नहीं है, तो यहां पर भी यही एंट्री बनने वाली है, furniture account debited to purchases account. Sir ये आप बार बार कह रहे हैं कि जिस भी साइड आपका शॉर्ट आएगा उस तरफ आप सस्पेंस खोल दीजिएगा, तो उस टाइप के क्वेश्चंस अभी आने वाले हैं, मैं आपको वो भी सॉल्व करके दिखा दूंगा। अब आते हैं लास्ट वाले पे। देखिए यहां पे शायद आपको कुछ अच्छा मजा आने वाला है। Cash received from Ankit thirty five hundred has not been posted to his account, one sided error है, वन साइडेड एरर है तो सर बिफोर वाले में ना वन साइडेड एरर है तो सर बिफोर वाले में तो स्टेटमेंट बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो पहले मन में एंट्री बनाओ, cash receipt from Ankit, cash account debited to Ankit account. मतलब अंकित को क्या होना चाहिए था? क्रेडिट, क्रेडिट करना भूल गए तो क्रेडिट कर देंगे by omission of posting, by omission of posting. कितने का ओमिशन है भैया यहां देखना पड़ेगा सर, थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड का, तो by omission of posting rupees three thousand five hundred. अब यही चीज यहां कैसे होगी? अब बेटा बेटा बहुत ध्यान से समझना, अब बहुत ध्यान से समझना कि हमको अंकित को क्रेडिट करना चाहिए था थर्टी फाइव हंड्रेड से, ठीक है। ऐसे करते हैं, ट्रायल बैलेंस बना के समझते हैं कुछ इस तरीके से कि हमको अंकित को क्या करना चाहिए था, अंकित को क्रेडिट करना चाहिए था, अंकित को क्रेडिट करना चाहिए था कितने से? थर्टी फाइव हंड्रेड से, लेकिन आपने उसको क्रेडिट नहीं किया। अगर आपने उसको क्रेडिट नहीं किया तो ये साइड शॉर्ट हो गया होगा और ये साइड आपका क्या हो गया होगा, शॉर्ट हो गया होगा। और आपने इसको टेम्परेरी बेसिस पे बैलेंस करने के लिए कौन सा अकाउंट खोल दिया होगा, यहाँ पे अंकित की जगह आपने खोल दिया होगा सस्पेंस अकाउंट। अब बच्चों ये गलती पकड़ में आ गई, इसको रेक्टिफाई करो। तो क्रेडिट में क्या खोल दिया है, सस्पेंस। अब उसकी जरूरत नहीं है तो सस्पेंस को कर दूंगा मैं डेबिट।
और किसको क्रेडिट करना चाहिए था? अंकित को। तो अंकित को क्रेडिट कर देंगे। कितने से? 3500 से। सर वो शॉर्ट वाला फंडा बताओ ना, शॉर्ट वाला फंडा बताता हूँ। किसको क्रेडिट होना चाहिए था? अंकित को। तो अंकित को क्रेडिट कर देंगे, कर दिया क्रेडिट। अब डेबिट में तो कुछ है नहीं, डेबिट साइड शॉर्ट हो गई, तो क्या खोल दीजिए? सस्पेंस अकाउंट। तो डेबिट में शॉर्ट पड़ रहा है, डेबिट में सस्पेंस खोल दो, क्रेडिट में शॉर्ट पड़ रहा है, क्रेडिट में सस्पेंस खोल दो। अब यहाँ आते हैं बच्चों और प्रैक्टिस कर लेते हैं। और ये अब हमारे पास एक तगड़ा क्वेश्चन लेकर आया हूँ जहाँ पे आपके सारे के सारे फंडे जो है वो एक ही बार में क्लियर हो जाएंगे। Give the journal entries to rectify the following errors using suspense account, मतलब after preparation of trial balance वाली स्टेज बोल रहा है हमसे। पहला, goods of the value of rupees 2000 returned by Mr. Gupta were entered in the sales book and posted there from to the credit office account. बड़ा ही जबरदस्त ट्रांजैक्शन है, एक एक करके समझने की कोशिश करते हैं। गुड्स ऑफ द वैल्यू, एक काम करो भैया, यहां तो मुझे बोर्ड की जरूरत पड़ने वाली है। कौन से क्वेश्चन तक पहुंच गए अपन लोग? 9 तक पहुंच गए, यस। अब 9 का पहला, अब मुझे बेटा इसको बहुत डिटेल में समझाना पड़ेगा। और एक चीज़ याद रखिएगा कि हो सकता है यहाँ पे मुझे करेक्ट एंट्री की जरूरत पड़ जाए, रॉन्ग एंट्री की जरूरत पड़ जाए, लेकिन जो हमारी रेक्टिफाइंग एंट्री होती है आंसर वही होता है, आंसर वही होता है। आपकी correct entry wrong entry basically आपकी वर्किंग का पार्ट है। आपको एक्चुअल में अपनी आंसर शीट में क्या लिखना होता है? Rectifying entry. Goods of the value of rupees 2000 return by mister Gupta, इसकी करेक्ट एंट्री बनाएंगे क्या? <clears throat> किसने किया? गुप्ता ने रिटर्न किया। करेक्ट एंट्री बनाओ, करेक्ट एंट्री बनाओ। किसने गुड्स रिटर्न किए? Sir goods of the value of 2000 return by mister Gupta, मतलब सेल्स रिटर्न का केस है सर, ये सेल्स रिटर्न का केस है। तो एंट्री बनेगी sales return account debited to mister Gupta, ये इसकी करेक्ट एंट्री है। कितने से? सर 2000 से। ठीक, अब यहां देखना, goods of the value of 2000 return by mister Gupta were entered in the sales book. अब गलती क्या हो गई कि सर ये जो सेल्स रिटर्न में जाना चाहिए था ना, ये गलती से सेल्स बुक में चला गया। बहुत देखना भाई, टिपिकल है थोड़ा सा ये रॉन्ग एंट्री, मतलब ये गलती से काय में चला गया, ये इसको हमने सेल्स रिटर्न को बेसिकली हमने सेल्स बना दिया। तो सेल्स की एंट्री क्या बनती है sir? Messrs Gupta account debited to sales account. ये हो गया हमसे, होना चाहिए था sales return to messrs Gupta, हो गया मैसर्स गुप्ता टू सेल्स। अब देखो बच्चों इसकी रेक्टिफाइंग एंट्री कैसे बनेगी। आपका आंसर एक्चुअल में ये है, ठीक।
यहां देखेंगे, यहां देखेंगे एक लाइन इसके अंदर और बहुत इंपॉर्टेंट है, सेल्स बुक में डाल दिया and posted therefrom to the credit of his account. ये लाइन यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है, वापस समझा देता हूं यहाँ पे कि भाई ये सेल्स रिटर्न का है, एंट्री बननी चाहिए थी sales return to mister Gupta, हमसे बन गई मिस्टर गुप्ता टू सेल्स, लेकिन आपसे कह रहा है कि उसके बाद वापस से हमने जो मिस्टर गुप्ता उसके अकाउंट को कहां लिख दिया, क्रेडिट साइड में लिख दिया, यह ना, posted therefrom to the credit of his account. अब यहां देखो करेक्ट एंट्री देखो, किसको डेबिट होना चाहिए था, सेल्स रिटर्न को, तो बच्चों सेल्स रिटर्न को डेबिट करेंगे, सेल्स रिटर्न अकाउंट डेबिटेड कितने से, सर 2000 से, तो ये हो गया सही। अब आ जाओ मैसर्स गुप्ता, मैसर्स गुप्ता को क्या होना चाहिए था, क्रेडिट होना चाहिए था, मैसर्स गुप्ता को क्रेडिट होना चाहिए था, गलत एंट्री में क्या हो गया, डेबिट हो गया, लेकिन क्वेश्चन कह रहा है कि and posted therefrom to the credit of his account, मतलब उसके बाद हमने उसको वापस से कहां लिख दिया, क्रेडिट साइड में। यहां देखो होना क्या चाहिए था, क्रेडिट, गलती से क्या हो गया, गलती से क्या हो गया सर, ये गलती से हो गया डेबिट, गलती से क्या हो गया, डेबिट, लेकिन क्वेश्चन कह रहा है कि आपने उसको क्रेडिट ही किया है, आपने उसको क्रेडिट किया है, तो क्रेडिट होना चाहिए था, गलती से डेबिट हो गया, लेकिन बाद में जाके फिर से क्रेडिट हो गया, मतलब इसमें भी कोई गलती नहीं है, उसको क्रेडिट होना चाहिए था, वो क्रेडिट हुआ है। अब क्या बचा सर, सेल्स, सेल्स गलती से क्या हो गया है सर, क्रेडिट हो गया है, तो इसको रेक्टिफाई करने के लिए क्या कर दूंगा सर, डेबिट कर दूंगा, तो यहां खोल दूंगा मैं सेल्स अकाउंट। अब मुझे बताओ, अब मुझे बताओ कि क्रेडिट साइड में क्या जाएगा सर, क्रेडिट साइड में शॉर्टेज है, आप खोल दीजिए वहां पे सस्पेंस अकाउंट। इस टाइप के क्वेश्चंस आने के एग्जाम में सबसे ज्यादा चांसेस होते हैं। आगे बात समझ में, चलिए तो ये हमारा पहला जो है ट्रीटमेंट मैंने आपको करके दिखा दिया है। अगले वाले पे आ जाइए, goods worth rupees 1500 bought by the proprietor for his personal use, drawings without any payment being made as yet was wrongly entered in the purchase book. आपने गुड्स खरीदे थे, आपने गुड्स खरीदे थे पर्सनल यूज के लिए, goods worth rupees 1500 bought by the proprietor for his personal use without any payment being made, जिसका पेमेंट अभी तक नहीं हुआ है, was wrongly entered in the purchase book, और गलती से आप उसको काय में लेके चले गए, परचेज बुक में लेके चले गए। कितने का सर, ये 1500 का है। इधर देखो, इसको भी ऐसे ही सॉल्व करते हैं बच्चों अपन लोग। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं बनाऊंगा आप लोगों के लिए, ये हमारा ट्रांजेक्शन नंबर 2 है, करेक्ट एंट्री, गुड्स खरीदें पर्सनल यूज के लिए जिसका पेमेंट अभी हुआ नहीं है, तो सर इसकी करेक्ट एंट्री है ड्राइंग्स अकाउंट डेबिटेड, क्रेडिट में खरीद रहे हैं तो टू सप्लायर्स अकाउंट, 1500। हमने सर इसको गलती से रिकॉर्ड कर लिया, परचेज समझ लिया हमने इसको, तो हमसे एंट्री बन गई सर इसकी purchases account debited to suppliers account. एकदम क्लियर। चलो इसको रेक्टिफाई कर दे। ड्राइंग्स में जाना चाहिए था, परचेज में चला गया। किस में जाना चाहिए था? ड्राइंग्स में। तो ड्राइंग्स को डेबिट करेंगे, ये मतलब बच्चों आपकी रेक्टिफाइंग एंट्री है, ये आपका आंसर बनेगा। ड्राइंग्स को डेबिट होना चाहिए था, ड्राइंग्स को डेबिट करेंगे। किसको क्रेडिट होना चाहिए था? सप्लायर को। क्रेडिट भी किसको किया है? सप्लायर को। सप्लायर में कोई भी गलती नहीं है। अब यहाँ पे आ जाओ, मतलब ये रेक्टिफाई हो गया, इसको क्रेडिट होना था, क्रेडिट ही हुआ है। अब मेरे पास बचा परचेज। परचेज गलती से क्या हो गया सर? डेबिट हो गया है। रेक्टिफाई करने के लिए क्या कर दूंगा? क्रेडिट कर दूंगा। ये लीजिए, ये बन गई इसकी रेक्टिफाइंग एंट्री, ये आपका आंसर बन जाएगा। आगे देखिए, A check of rupees 500 received from Ashok was dishonored and has been posted to the debit side of the sales return account. आ रही बात समझ में? अब मैं देखो इसको डायरेक्ट सॉल्व करना सिखाता हूं आपको, डायरेक्ट सॉल्व करना सिखाता हूं। A check for rupees 500 received from Ashok. जब आपको चेक मिला होगा अशोक से तो आपने एंट्री बनाई होगी bank account debited to Ashok account. जब आपको चेक मिला होगा अशोक से तब आपने एंट्री बनाई होगी bank account debited to Ashok account. अब ये डिसऑनर हो गया है तो इसकी जस्ट ऑपोजिट एंट्री बन जाएगी Ashok account debited to bank account. आगे बात समझे, तो डिसऑनर की एंट्री क्या बननी चाहिए थी? Ashok account debited to bank account. Debit किसको होना चाहिए था? अशोक को डेबिट होना चाहिए था। डेबिट किसको कर दिया? सेल्स रिटर्न को। डेबिट किसको करना चाहिए था? अशोक को। डेबिट किसको कर दिया? सेल्स रिटर्न को। वापस से पहले चेक मिला bank account debited to Ashok account, अब वो डिसऑनर हो गया, Ashok account debited to bank account. Debit किसको होना चाहिए था? अशोक को। डेबिट किसको कर दिया? सेल्स रिटर्न को। लो भाई दो मिनट में आपका रेक्टिफाई हो जाएगा। डेबिट किसको होना चाहिए था? अशोक को। तो अशोक को डेबिट करेंगे, गलती से कौन डेबिट हो गया है? सेल्स रिटर्न, तो उसको उठा के क्रेडिट कर देंगे। देखिए कितना सिंपल होता है rectification. Amount sir 500। Next, the total of one page of the sales book was carried forward to the next page 680 instead of 860. जाना कितना चाहिए था? 860, चला कितना गया? 680। आ रही है बात समझ में? अब देखो सेल्स, सेल्स का कौन सा बैलेंस होता है सर? क्रेडिट। सेल्स को क्रेडिट होना चाहिए था 860 से, क्रेडिट हो गया 680 से। यहां देखेंगे डिफरेंस निकालते हैं, 860 से क्रेडिट होना चाहिए था, 680 से क्रेडिट हो गया। डिफरेंस निकालो सर, कितना निकल कर आ जाएगा? सर यहाँ पे डिफरेंस निकल कर आ रहा है 180 का। आगे बात सुनिए, अब वापस से आपका सेल्स बुक का जो टोटल आपको नेक्स्ट पेज पे लेके जाना था वो लेके जाना था 860, आप लेकर गए हैं 680।
कम से कि ज़्यादा से? सर कम से क्रेडिट किया है। सेल्स का कौन सा बैलेंस होता है? क्रेडिट। सर कम से क्रेडिट किया है तो और क्रेडिट करेंगे। तो यहाँ पर बच्चों मैं और क्रेडिट करने के लिए सेल्स अकाउंट को क्रेडिट कर दूंगा। कितने से? 180 से। अब डेबिट में तो कुछ करने को है ही नहीं, तो भाई कुछ करने को नहीं है, तो एक काम करो भाई सस्पेंस अकाउंट खोल दो। और कहानी आपको पता है कि सेल्स में क्रेडिट में जाना चाहिए था 860 गया कितना 680, कम से क्रेडिट गया, तो उस टाइम पे मैंने उसको टेम्पररी बेसिस पे बैलेंस करने के लिए सस्पेंस अकाउंट खोल दिया होगा। अब उसकी जरूरत नहीं है, सस्पेंस को क्या किया होगा उस टाइम पे क्रेडिट, अब उसकी जरूरत नहीं है तो अब क्या कर दूंगा डेबिट, और जिसको क्रेडिट होना चाहिए था उसको क्रेडिट कर दूंगा। An item of 500 relating to prepaid insurance account was omitted to be brought forward from the previous year's book. आपके पास पिछले साल एक प्रीपेड इंश्योरेंस हुआ करता था, आप उसको इस साल रिकॉर्ड करना भूल गए। सिर्फ प्रीपेड इंश्योरेंस की बात की जा रही है, वन साइडेड एरर है। प्रीपेड इंश्योरेंस हमारे लिए क्या होता है सर? एसेट। कहाँ जाना चाहिए था? डेबिट साइड में, लेकिन मैं उसको डेबिट साइड में रिकॉर्ड करना भूल गया, तो प्रीपेड इंश्योरेंस अकाउंट डेबिटेड 500 से। अब क्रेडिट में तो कुछ लिखने को है ही नहीं, तो क्या लिख देंगे सर? सस्पेंस अकाउंट। बोलो भाई, आ रहा है कि नहीं समझ में? आ रहा है कि नहीं समझ में? और बच्चों ये है अब आपका आखिरी ट्रांजैक्शन। इसके अंदर मैं आपको दिखाऊंगा कि सस्पेंस अकाउंट का ऑलरेडी अगर बैलेंस गिवन होता है तो उसको किस तरीके से सॉल्व किया जाता है। ये बच्चों हमारा यहाँ पर लास्ट है और आप देखेंगे मैंने सारे के सारे कॉन्सेप्ट आपके इस वीडियो में कवर कर लिए। हमारी वीडियो बच्चों लंबी जरूर होती है, लेकिन उसकी एक एडवांटेज होती है कि यहाँ पर आपको कुछ भी छूटेगा नहीं, हंड्रेड परसेंट कवरेज होता है, सारी की सारी चीज़ों की प्रैक्टिस करवाई जाती है। Accountancy is all about practice, accountancy is all about practice. ऐसे नहीं कि मैंने आया कि ऐसा कर लो वैसा कर लो, उससे काम नहीं बनता, करके दिखाना पड़ता है। तो आप लोग इन सबको प्रैक्टिस करते चलिएगा। हाँ जी, लास्ट क्वेश्चन है बच्चों, इलस्ट्रेशन नंबर, बेसिकली इसको इलस्ट्रेशन नहीं बोलना चाहिए। यहाँ आ जाओ, बहुत ध्यान से चलना। इस टाइप का जो क्वेश्चन है, इस पैटर्न का क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। Rectify the errors identified in the books of Dutt. The trial balance did not match, और जो ट्रायल बैलेंस है मैच नहीं हो रहा है 14,930 से, बीइंग एक्सेस क्रेडिट, मतलब क्रेडिट साइड ज्यादा है, तो हमने ट्रायल बैलेंस को टेम्पररी बेसिस पे बैलेंस करने के लिए डेबिट साइड में क्या खोल दिया होगा? सस्पेंस अकाउंट। उसका टेंशन अभी नहीं लेने का, पहले एंट्री बनाएंगे फिर देखेंगे। Difference was placed in the suspense account. हाँ जी भैया, ऑब्वियसली बात है, ट्रायल बैलेंस अगर टैली नहीं करता है तो टेम्पररी बेसिस पे उसको बैलेंस करने के लिए सस्पेंस अकाउंट में बैलेंस डाल दिया जाता है। मतलब इतने का आपका एरर चल रहा है, इतने का आपका एरर चल रहा है, ये सारे एरर्स हैं, रेक्टिफाई कर लो, सस्पेंस अकाउंट ऑटोमेटिकली गायब हो जाएगा। यहाँ देखेंगे, इसको समझना ये बहुत जबरदस्त एंट्री है। एन अमाउंट, बहुत जबरदस्त ट्रांजैक्शन है। An amount of 100 was received from Das on 31st March 2023 but was entered in the cash book on 4th April 2023. देखो उसको कैसे रेक्टिफाई करेंगे। पहली बात तो बच्चों हमको ये मान के चलना है कि ये जो मैं अकाउंटिंग कर रहा हूँ ना, ये 31 मार्च 2023 तक की कर रहा हूँ। ये जो मैं अकाउंटिंग कर रहा हूँ ये 2023 31 मार्च तक की कर रहा हूँ। आ रही बात समझ में?
यहाँ देखो, कैश मिला मुझे किससे? मिस्टर दास से। कैश मिला मुझे किससे? मिस्टर दास से। रिकॉर्ड कब हो जाना चाहिए था? 31 मार्च 2023। रिकॉर्ड कब हो रहा है? फोर्थ ऑफ अप्रैल। तो रिकॉर्ड कब होना चाहिए था? 31 मार्च 2023। तो मैं इसको 31 मार्च 2023 में ही रिकॉर्ड करूंगा। Cash account debited to Das account, to Das account कितना? हंड्रेड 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 हंड्रेड। और सर वो जो फोर्थ अप्रैल को रिकॉर्ड हो चुका है, अब वो अगले साल रेक्टिफाई होगा। वो जो आपने एक्सेस रिकॉर्ड कर दी उसकी रिवर्सल एंट्री बनेगी और वो अगले साल रेक्टिफाई होगा। हम मान के चल रहे हैं कि भाई हमको कहाँ तक के का rectification करके दिखाना है, थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 का। तो ये जो आपने कैश रिसीव किया है इसी डेट पे रिसीव किया है, तो मैंने इस डेट पे उसकी एंट्री बना दी। लेकिन जो फोर्थ अप्रैल को बनाई है ना, अब वो अगले साल रेक्टिफाई होगा। आ गई बात समझ में? यहाँ जाइए, return inward book for March was short casted by 1000। सबसे पहली बात तो भाई रिटर्न इनवर्ड होता क्या है? रिटर्न इनवर्ड कौन सा होता है? एक होता है आपका सर रिटर्न आउटवर्ड, एक होता है रिटर्न इनवर्ड। रिटर्न इनवर्ड होता है sir sales return. Sales return का कौन सा बैलेंस होता है सर? डेबिट बैलेंस होता है। कम से डेबिट किया है कि ज्यादा से सर शॉर्ट कास्ट, कम से डेबिट किया है तो और डेबिट कर देंगे। सर डेबिट तो कर दिया, क्रेडिट क्या करेंगे? Suspense 1000। Next, purchase of an office table for rupees 3000 was pass through the purchase book. वाह भाई वाह, क्या खरीदा था सर? आपने खरीदा था ऑफिस टेबल, मतलब बेसिकली फर्नीचर। किस में जाना चाहिए था? फर्नीचर में। किस में चला गया? परचेज में। अब भी रेक्टिफाई कर देते हैं। किस में जाना चाहिए था सर? फर्नीचर में। ये मतलब किसको डेबिट होना चाहिए था? फर्नीचर को। तो फर्नीचर को डेबिट करेंगे, गलती से किस में चला गया है? परचेज में। मतलब गलती से किस में डेबिट हो गया है? परचेज में। तो रेक्टिफाई करने के लिए क्रेडिट कर देंगे। कितना? 3000, 3000। Next, 3750 paid for wages to workman for making showcase, again furniture, was charged to wages account. भाई गलती हो गई, कौन सी गलती हो गई? याद है मैंने आपको थ्योरेटिकली पढ़ाया था सर, ये एरर ऑफ प्रिंसिपल है, ये एरर ऑफ प्रिंसिपल है। किसी भी एसेट को बनाते वक्त उस पर जो भी खर्चे होते हैं वो एसेट में जाता है। एसेट में जाना चाहिए था, वेजेस में चला गया। वेरी सिंपल। फर्नीचर में जाना चाहिए था, तो फर्नीचर में जाएगा, गलती से वेजेस में चला गया तो रेक्टिफाई करने के लिए क्रेडिट कर देंगे। मतलब इसका ये है कि फर्नीचर को डेबिट होना चाहिए था तो फर्नीचर को डेबिट कर देंगे, गलती से वेजेस को डेबिट कर दिया तो रेक्टिफाई करने के लिए क्रेडिट कर देंगे। और आगे चलते हैं बच्चों, नेक्स्ट देखिए यहाँ पे है परचेज जो है आपका 670 posted to creditors account as 600 posted, purchase, purchase book, subsidiary book, entered recorded, no sir, posted, मतलब वन साइडेड एरर। तो गलती किसमें? क्रेडिटर में। आपका क्रेडिटर जो है 670 से क्रेडिट होना चाहिए था, आपने बेचारे को 600 से क्रेडिट कर दिया है। कम से क्रेडिट किया है कि ज़्यादा से? कम से क्रेडिट किया है, और क्रेडिट कर देंगे, तो और क्रेडिट कर दीजिए। 70 से कम से क्रेडिट किया था और क्रेडिट कर देंगे। सर डेबिट में कुछ नहीं, अरे कुछ नहीं है तो सस्पेंस अकाउंट खोलो ना। चलिए अगले ट्रांजैक्शन पे आते हैं बच्चों। अगले ट्रांजैक्शन में हमसे क्या बोला जा रहा है, a cheque for rupees 200 received from Pradeep was dishonoured and was debited to the printing and stationery account. इस टाइप का ट्रांजैक्शन हम लोग कर चुके हैं। डिसऑनर की एंट्री बनाइए, डायरेक्ट डिसऑनर की एंट्री बनाइए। तो डिसऑनर में हम लोग देख पाएंगे बच्चों की डिसऑनर की एंट्री बनती है sir Pradeep account debited to bank account, मतलब यहां पे डेबिट किसको होना चाहिए था? सर डेबिट होना चाहिए था प्रदीप को, लेकिन गलती से डेबिट किसको कर दिया है? प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी को। तो डेबिट किसको होना चाहिए था? सर डेबिट होना चाहिए था प्रदीप को, तो प्रदीप को डेबिट करेंगे, प्रदीप को डेबिट करेंगे, लेकिन सर गलती से किसको डेबिट कर दिया है? सर प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी को, तो उसको रेक्टिफाई करने के लिए क्रेडिट कर देंगे। तो हमारी एंट्री बन जाएगी Pradeep account debited to printing and stationery account. कितने से? तो सर यहां पर आपका आ जाएगा अमाउंट 200, तो यहां लिख देंगे अपन बच्चों 200 200। अगले ट्रांजैक्शन की तरफ बढ़ते हैं। सर अगले ट्रांजैक्शन में हमसे यहां पर बोला जा रहा है this one 10,000 paid for purchase of a motorcycle was debited to miscellaneous expense account. अच्छा भैया मोटरसाइकिल खरीदी थी तो मोटरसाइकिल डेबिट होना चाहिए, तो मोटरसाइकिल को डेबिट कर देंगे। गलती से डेबिट कर दिया है मिसलेनियस एक्सपेंसेस को, तो उसको रेक्टिफाई करने के लिए क्रेडिट कर देंगे। तो जिसको डेबिट होना चाहिए था उसको डेबिट करेंगे, जिसको गलती से डेबिट कर दिया रेक्टिफाई करने के लिए उसको क्रेडिट कर देंगे। आगे चलते हैं बच्चों, यहां देखते हैं, यहां हमसे बोला जा रहा है an amount of rupees ten thousand owed by Deepak was omitted from sundry debtors. मतलब मुझे दीपक से 10,000 लेने थे, ये बन गया मेरा डेटर, मैंने उसको सन्ड्री डेटर्स की लिस्ट में से ही गायब कर दिया। इन शॉर्ट दीपक को डेबिट होना चाहिए था और दीपक को डेबिट करना भूल गए, दीपक को डेबिट होना चाहिए था और दीपक को डेबिट करना भूल गए, तो दीपक को डेबिट कर देंगे। तो फिर क्रेडिट में क्या जाएगा सर? सस्पेंस अकाउंट।
और अब आते हैं अपने आखिरी ट्रांजैक्शन पे। Daman paid 6700 but her account was wrongly credited with 10700। दमन ने हमको कैश दिया है, कितने से? सर 6700 से। एंट्री बनाओ, cash account debited to Daman. तो दमन को क्रेडिट होना चाहिए था 6700 से, हमने क्रेडिट कर दिया 10700 से। कम से क्रेडिट किया कि ज्यादा से? ज्यादा से क्रेडिट किया है, ज्यादा से क्रेडिट किया है। तो रेक्टिफाई करने के लिए क्या कर देंगे सर? डेबिट कर देंगे। तो फिर क्रेडिट में क्या चला जाएगा सर? सस्पेंस अकाउंट। क्लियर? अब बच्चों मालूम क्या है कि हमारे पास ऑलरेडी एक सस्पेंस अकाउंट है। मतलब कहानी कुछ इस तरीके से है कि सर हमारा ट्रायल बैलेंस तो टैली नहीं हो रहा था, तो उसको टेम्पररी बेसिस पे टैली करने के लिए हमने एक पर्टिकुलर अमाउंट जो है वो सस्पेंस अकाउंट में डाल दिया था। और अगर हमने सारे एरर सही तरीके से रेक्टिफाई कर लिए हैं तो वो सस्पेंस का बैलेंस जीरो हो जाएगा। यहाँ देखिए आपका ट्रायल बैलेंस मैच नहीं कर रहा था, balance did not match, 14,930 being excess of credit, credit side ज़्यादा था तो इसलिए आपने उसको टेम्पररी बेसिस पे बैलेंस करने के लिए बैलेंस का लिख दिया होगा डेबिट साइड में। तो यहाँ लिखोगे to difference in trial balance. तो क्या है कि क्रेडिट ज़्यादा था इसलिए मैंने डेबिट में लिख दिया, और डेबिट ज़्यादा होता तो मैं क्रेडिट में लिख देता 14,930। तो यहाँ लिख दो 14,930। आगे चलते हैं, अब यहाँ देखेंगे, अब इसका कोई काम ही नहीं है, यहाँ जाइए। अब आप यहाँ देखिए, सबसे पहली एंट्री देखिए, कहीं पर भी सस्पेंस दिख रहा है क्या? नो सर, छोड़ दो। अब देखिए अगला transaction, return inward to suspense account, suspense credit हो रहा है कितने से? 1000 से। क्रेडिट साइड में जाइए और लिख दीजिए बाय रिटर्न इनवर्ड 1000 से। चलिए यहाँ देखेंगे फर्नीचर टू परचेज कोई सस्पेंस नहीं है, छोड़ दीजिए। फर्नीचर टू वेजेस कोई सस्पेंस नहीं है, छोड़ दीजिए। Suspense to creditor, suspense debit हो रहा है 70 से, चलो भाई सस्पेंस के डेबिट साइड में जाओ और लिखो टू क्रेडिटर 70 से। आगे, ओफो यहाँ क्यों आ रहा हूँ मैं बार बार, यहाँ आगे, इस वक्त ज़्यादा आगे चला गया अब। यस, यहाँ तक हो गया। सस्पेंस है नहीं सर, छोड़ दो। सस्पेंस है नहीं सर, छोड़ दो। सस्पेंस है, हाँ जी सर। सस्पेंस कहाँ है सर? क्रेडिट साइड में। क्रेडिट साइड में जाइए लिख दीजिए बाय दीपक। कुछ नहीं कर रहा हूँ भाई, पोस्टिंग कर रहा हूँ, same side with the different name. तो ये भी हो गया सर। अब यहाँ आ जाओ, सस्पेंस है ना सर, कहाँ? क्रेडिट साइड में जाइए, क्रेडिट साइड में, और लिख दीजिए यहाँ पे बाय दमन्स अकाउंट। वैसे तो आपको सब में अकाउंट लगा देना चाहिए। 4000। देखो आपका सस्पेंस अकाउंट बराबर हो गया, मतलब आपने सारे एरर्स सही तरीके से रेक्टिफाई कर लिए, इसलिए आपके सस्पेंस अकाउंट का बैलेंस जो है वो यहाँ पर क्या हो गया है सर, सस्पेंस अकाउंट में कोई बैलेंस बचा ही नहीं है। तो यहाँ बच्चों हम लोगों ने बहुत मेहनत करके, बहुत डेडिकेशन के साथ इस पूरे के पूरे चैप्टर को कंप्लीट कर लिया है। इसके अंदर बता दूं बच्चों, हमने 100% कवरेज है इसके अंदर, ऐसा कोई सा भी टॉपिक नहीं जो कि मिस हुआ हो। और जैसा कि हमारा हर बार आप लोगों से मैं बार बार कहते आ रहा हूँ कि इस बार की आपकी तैयारी है हमारी जिम्मेदारी, तो ऑब्वियसली बात है भाई कवरेज में तो किसी भी तरीके की कोई भी आपको शॉर्टकमिंग्स देखने को मिलेंगी नहीं। मिलते हैं बच्चों अगले चैप्टर में, और बहुत जल्द बच्चों हम लोग इसका एक पूरा का पूरा रिवीजन भी स्टार्ट करने वाले हैं। प्रैक्टिस पेपर्स हम लोग यहाँ पे जो है आप लोगों के लिए मैं लाइव सॉल्व करके दिखाऊंगा। मिलते हैं बच्चों अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद।